Hello students, myself Mohit Sihag, team zoology CLC Sikar से। तो आज हम हमारी यूनिक टेस्ट सीरीज Bio-Chem के 20 नंबर के पेपर का सॉल्यूशन कर रहे हैं। जूलॉजी में हमारा टॉपिक है human health disease strategies for enhancement in food production. ठीक, तो स्टार्ट करते हैं हमारे इस पेपर का सॉल्यूशन। फर्स्ट क्वेश्चन है, the most accurate definition of the health would be. स्वास्थ्य की सर्वाधिक उपयुक्त परिभाषा क्या है? फर्स्ट ऑप्शन है health is a state of body and mind in a balance condition, हम कह सकते हैं। Second, health is a reflection of smiling face, बिल्कुल नहीं। Health is a state of complete physical, mental, social wellbeingness, बिल्कुल सही है। स्वास्थ्य का अर्थ है शारीरिक, मानसिक, सामाजिक रूप से सही होना। तो हमारे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का आंसर आ जाएगा थर्ड, क्योंकि जो पर्सन कंप्लीटली फिजिकली, मेंटली और सोशली ठीक है, वेल बीइंगनेस के अंदर है, उपयुक्त अवस्था के अंदर है, हम उसे ही स्वस्थ व्यक्ति के रूप में कंसिडर करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का आंसर हमारे पास में थर्ड। नेक्स्ट पढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ। The organism which cause disease in plant and animals are called. कौन सा ऐसा ऑर्गेनिज्म है जो कि पादप और जंतु दोनों में रोग उत्पन्न करे, तो हम उसे कह सकते हैं पैथोजन, बिल्कुल सही है, रोग कारक। तो हमारे क्वेश्चन नंबर सेकंड का आंसर आ जाएगा सेकंड, रोग कारक पैथोजन वो लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो कि किसी भी जंतु और पादप के नॉर्मल फिजिकल, फिजियोलॉजिकल और आप कह सकते हैं साइकोलॉजिकल फंक्शंस को डिस्टर्ब करके उसकी नॉर्मल हेल्थ कंडीशन को अल्टर करता है या फिर चेंज कर देता है। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड का आंसर आएगा फर्स्ट, पैथोजन। नेक्स्ट आते हैं हम क्वेश्चन नंबर थर्ड पर। The clinical test that is used for the diagnosis of typhoid. Typhoid के लिए निदान परीक्षण क्या है? एलिसा, एलिसा एड्स के लिए होता है। ईएसआर ये भी नहीं है, ये हमारे टीबी के लिए है। पीसीआर पॉलीमर चेन रिएक्शन ये भी नहीं है। हम इसमें ले सकते हैं Widal. Total NCERT based question है कि टाइफाइड का डायग्नोसिस टेस्ट कौन सा होता है? Widal test. तो क्वेश्चन नंबर थर्ड का आंसर आएगा फोर्थ। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ पर। Disease are broadly grouped into infectious and non infectious disease. In the list given below identify the infectious disease. हमें इन्फेक्शियस डिजीज के बारे में यानी संक्रामक रोग के बारे में बताना है। दो ग्रुप में बांटा जा सकता है, ठीक। कैंसर हमारी नॉन इन्फेक्शियस डिजीज है, यानी इसे इन्फेक्शियस डिजीज में नहीं रखेंगे। इन्फ्लुएंजा बिल्कुल ये हमारी इन्फेक्शियस डिजीज है, संक्रामक रोग है। एलर्जी हम ऐसा सच नहीं कह सकते कि ये इन्फेक्शियस है पर्सन टू पर्सन, फैलती है या स्प्रेड आउट होती है। नेक्स्ट स्मॉल पॉक्स बिल्कुल हम ले सकते हैं। तो सेकंड और फोर्थ हमारे लिए सही है, इसका आंसर आ जाएगा फोर्थ। फोर्थ में सेकंड और फोर्थ, तो फोर्थ आंसर है हमारे पास में। तो क्वेश्चन नंबर फोर्थ का आंसर फोर, इन्फ्लुएंजा और स्मॉल पॉक्स। नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। The sporozoites are found in, sporozoites कहाँ पाए जाते हैं? तो स्पोरोजोइट्स हमें मिलते हैं salivary gland of the mosquito, liver of a person, हम उसे कह सकते हैं कि वो वहाँ पर बाइट करने के बाद पहुँचा है, लेकिन एज सच अगर वो कहाँ मिलते हैं या कहाँ स्टोर होते हैं, तो स्टोर के लिए हम इस, सिर्फ स्टोर के लिए हम इस क्वेश्चन का आंसर देंगे कि salivary gland of the mosquito, mosquito की लार ग्रंथि के अंदर वो हमें मिलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का आंसर आ जाएगा थर्ड, इस बेसिस पर कि वो कहाँ पर जाकर स्टोर हुए हैं या कहाँ पर फीमेल एनाफिलीज के अंदर पाए जाते हैं, तो उसके लिए हमारा आ जाएगा salivary gland of the mosquito. Liver में वो तभी पहुंचेगा जब वो उसको बाइट करेगा किसी भी हेल्दी पर्सन को फीमेल एनाफिलीज। गट के अंदर एज सच फॉर्मेशन होता है, लेकिन वो जाकर स्टोर हमें एग्जैक्ट लोकेशन जो उनकी मिलती है वो कौन सी मिलती है, salivary gland of the mosquito. Question number six, the disease dengue and chikungunya is transmitted by. Chikungunya और डेंगू के लिए वाहक के बारे में बात कर रहा है, जिसका वाहक होता है हमारा फीमेल एडीज मॉस्किटो, मादा एडीज मच्छर के थ्रू ये एक पर्सन से दूसरे पर्सन तक या कहें कि ये लगातार स्प्रेड आउट होता रहता है। तो इसके जो वाहक है, इसका जो वेक्टर है वो है फीमेल एडीज मॉस्किटो। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर आएगा हमारे पास सेकंड। नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। Which group of symptoms are indicative of pneumonia? Pneumonia के लिए कौन से लक्षण उपस्थित होते हैं? डिफिकल्टी इन रेस्पिरेशन बिल्कुल है, फीवर होता है, चिल है, कफ है, हेडेक है। चारों के चारों या पाँचों सिम्टम जो हमें दे रखे हैं वो सब निमोनिया के हैं। फर्स्ट वाला हम इसके साथ जा सकते हैं। नेक्स्ट सेकंड पढ़ते हैं। कॉन्स्टिपेशन निमोनिया का कैरेक्टर नहीं है। नेजल कंजेक्शन, डिस्चार्ज, कफ, फिर यहाँ कॉन्स्टिपेशन आया है तो कॉन्स्टिपेशन नहीं है। High fever, weakness, stomach pain, loss of appetite और कॉन्स्टिपेशन, ये एज सच निमोनिया का हम कह सकते हैं कि सिम्टम नहीं है, इसलिए इन फोर में से हम फर्स्ट ऑप्शन के साथ जाएँगे। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर है फर्स्ट।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट पर आते हैं। Cancer causing genes are called. Cancer हेतु उत्तरदायी जीन क्या कहलाता है? स्ट्रक्चरल जीन, एक्सप्रेसर जीन या सेलुलर ऑन्कोजीन? बिल्कुल थर्ड आंसर जो हमारा है बिल्कुल सही है, कोशिकीय अर्बुद जीन बोला जाता है जो कैंसर हेतु उत्तरदायी होता है। तो क्वेश्चन नंबर एट का आंसर आएगा थर्ड। नेक्स्ट हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। In malignant tumour the cell proliferate, grow rapidly and move other part of the body to form new tumour. This stage of disease is called. दुर्दुर अर्बुद के अंदर एक जगह से दूसरी जगह पर पहुंचती हैं कोशिकाएं और वहां जाके नए ट्यूमर का फॉर्मेशन करती हैं। हम इस कैरेक्टर को क्या बोल सकते हैं? इसको हम बोलते हैं मेटास्टेसिस। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर आ जाएगा हमारा सेकंड, मेटास्टेसिस। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ। When a apparently healthy person is diagnosed as unhealthy by the psychiatrist, यानी मनोवैज्ञानिक द्वारा किसी स्वस्थ दिखने वाले व्यक्ति को वो अपने परीक्षण में, अपने डायग्नोसिस में बताता है कि वो अस्वस्थ है, इसका मतलब वो मानसिक रूप से संतुलित नहीं है व्यक्ति। इसमें ले सकते हैं patient is not efficient at work. इसमें ज़रूरी नहीं है कि वो सिर्फ मेंटली रूप से सही ना हो, हो सकता है वो फिजिकली भी सही ना हो। The patient was not economically prosperous, यानी आर्थिक रूप से सही नहीं है, ऐसा भी नहीं है। The patient show behavioural and social maladjustment, बिल्कुल सही है। रोगी व्यक्ति व्यवहारात्मक और सामाजिक रूप से संयमित नहीं है, इसका मतलब उसकी मानसिक स्थिति सही नहीं है, इसलिए उसे मनोवैज्ञानिक या साइकेट्रिस्ट ने as a unhealthy person consider किया है। तो क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर आ जाएगा third. Next question number eleven की तरफ बढ़ते हैं। Which of the following are the reason for the rheumatoid arthritis? इसके रीजंस के बारे में पता करना है। रूमेटिड आर्थराइटिस रोग का सही कारण क्या है? The ability, पहले बता दें कि रूमेटिड आर्थराइटिस जो है वो हमारा ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है। हमारी बॉडी का ही इम्यून सिस्टम हमारी ही बॉडी के किसी पार्ट को अगर एंटीजन कंसिडर करके एंटीजन फॉर्मेशन करता है और उसे डिस्ट्रॉय करता है, इसका मतलब we are suffering from auto immune disease, स्व प्रतिरक्षा रोग से हम लोग क्या हैं, ग्रसित। और इसी का ही एक एग्जाम्पल है रूमेटिड आर्थराइटिस।
फर्स्ट ऑप्शन है the ability to differentiate pathogen and foreign molecule form, रोगकारक व विजातीय जीवों के बीच भेद करने की क्षमता पर आधारित। दूसरा है बॉडी अटैक सेल्फ सेल्स, बिल्कुल बॉडी हमारी खुद की ही सेल पर अटैक कर देती है। More antibody are produced in body, जरूरी नहीं है कि सिर्फ रूमेटिक अर्थराइटिस यानी ऑटो इम्यून में ही ऐसा हो। The ability of differentiate pathogen and foreign molecule from self cell is lost, मतलब अपनी कोशिका विजातीय जीव रोगकारों के बीच भेद करने की क्षमता की हानि, यानी हमारा इम्यून सिस्टम खुद की और पराई सेल्स के अंदर अंतर करने की क्षमता को खो चुका है, इसलिए वो हमारी ही सेल्स को एंटीजन मानकर उसके अगेंस्ट एंटीबॉडी का फॉर्मेशन कर रहा है। तो सेकंड और फोर्थ हमारे लिए Best आंसर है इसका। तो इस क्वेश्चन का आंसर आएगा सेकंड, दूसरा और ये, ये और ये ऑप्शन सही है हमारे लिए, तो आंसर आएगा हमारे पास सेकंड। तो इलेवेंथ नंबर क्वेश्चन का आंसर है सेकंड। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की तरफ। Which one is not a mode of transmission of H I V? H I V के लिए संक्रमण का तरीका नहीं पूछ रहा है, नहीं पूछ रहा है इसका मतलब कि किस वजह से एच आई वी नहीं फैलता है। ट्रांसमिशन ऑफ कंटामिनेटेड ब्लड, बिल्कुल इसकी वजह से एच आई वी फैलता है, यानी एड्स आगे की तरफ संक्रमित होता है। शेयरिंग द इन्फेक्टेड नीडल, बिल्कुल सही है ये भी। Shaking hand with infected person, ये आंसर हमारा जो है, जो थर्ड ऑप्शन है, ये एच आई वी के ट्रांसमिशन का मोड नहीं है। किसी रोगी व्यक्ति से हाथ मिलाने पर एड्स एक पर्सन से दूसरे पर्सन में नहीं फैलता। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का आंसर आ जाएगा third. Next question number thirteen की तरफ जाते हैं। Smack is a drug obtained from, smack नामक ड्रग किससे प्राप्त होती है? स्मैक हमारी जो है वो प्राप्त होती है पोपी प्लांट से, जिसे हम कह सकते हैं पेपेवर सेमनीफेरम, और ये उसके लेटेक्स से प्राप्त होती है। तो थर्टीन का हमारा जो फर्स्ट ऑप्शन है पेपेवर सेमनीफेरम के लेटेक्स से, वो बिल्कुल सही है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन के लिए हमारा आंसर आ जाएगा first. Leaves of cannabis sativa नहीं, इससे हमें कैनाबिनोइड्स मिलती है। धतूरा नहीं, इरेथ्रोजाइलम कोका, इससे कोकेन मिलती है, ये भी नहीं। तो थर्टीन का आंसर आ जाएगा फर्स्ट।
Next question number 14, the substance produced by cell in viral infection. ये बात कर रहा है कि कोई सेल वायरस से इन्फेक्टेड है, उस केस में इन्फेक्शन, कोई इन्फेक्टेड सेल है वो किसका सिक्रेशन करती है जो कि नॉर्मल सेल को फर्दर इन्फेक्शन से बचाता है। इसके लिए हमारे पास आंसर आ जाएगा इंटरफेरोन्स। सीरोटोनिन नहीं आ सकता, कोलेस्ट्रम नहीं आ सकता, हिस्टामिन नहीं आ सकता। सीरोटोनिन, हिस्टामिन हमारी मास्ट सेल सिक्रेट करती है during allergy condition. Colostrum first secreted milk होता है, इसलिए हमारे पास आंसर आएगा थर्ड। तो क्वेश्चन नंबर 14 का आंसर है थर्ड। विषाणु संक्रमित कोशिका किस पदार्थ का स्राव करती है जो असंक्रमित सामान्य कोशिकाओं को और आगे विषाणु संक्रमण से बचाती है। नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 15 की तरफ। Transplantation of tissue organ fails often due to non acceptance by a patient body, यानी ट्रांसप्लांटेशन फेल हुआ है, ठीक है। Which type of immune response is responsible for such rejection, इस टाइप के रिजेक्शन के लिए कौन रेस्पॉन्सिबल है? उत्तक अंगों के प्रतिरोपण, प्रतिरोपण अधिकतर रोगी व्यक्तियों के शरीर द्वारा अस्वीकृत के कारण असफल हो जाते हैं। इस अस्वीकृति हेतु कौन सी प्रतिरक्षा रेस्पॉन्सिबल है? इसके लिए सिंपल था हमारे पास में C M I, cell mediated immunity या सेल मेडिएटेड इम्यून रेस्पॉन्स। तो हमारा फोर्थ जो आंसर है वो बिल्कुल अप्रोप्रिएट है, कोशिका माध्यित प्रतिरक्षा अनुक्रिया सी एम आई। 15 का आंसर आ जाएगा फोर्थ। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 16 की तरफ। Which type of antibody are present in colostrum? Colostrum में कौन सी प्रतिरक्षी उपस्थित होती है? कोलेस्ट्रम अभी हमने डिस्कशन किया था, फर्स्ट सिक्रेटेड मिल्क, खीस जिसे हिंदी में बोलते हैं, उसमें मेनली बहुत सारी एंटीबॉडीज प्रेजेंट होती हैं, लेकिन सबसे प्रमुखता से सबसे मेनली जो मिलती है उसका नाम है आई जी ए। तो क्वेश्चन नंबर 16 का आंसर आ जाएगा हमारा फर्स्ट आई जी ए। नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 17 की तरफ। Tobacco consumption is known to stimulate secretion of adrenaline noradrenaline, बिल्कुल सही है। टोबैको सिक्रेशन करने पर जो कुछ टाइम के लिए पर्सन, अ, एनर्जेटिक फील करता है या कुछ खुद को, अ, अलग फील करता है, उसका रीज़न क्या है? हमारी एड्रिनल ग्लैंड्स द्वारा सिक्रेट एड्रेनलिन और नोर एड्रेनलिन है। The component cause this could be, तंबाकू के प्रयोग पर एड्रेनलिन और एड्रेनलिन हार्मोन का स्राव को उद्दीपित करता है। कौन सा रासायनिक पदार्थ इसलिए उत्तरदायी है? तो टोबैको के अंदर जो रासायनिक पदार्थ उपस्थित होता है उसका नाम है निकोटिन, और यही निकोटिन जो है ये एड्रेनलिन और नॉन एड्रेनलिन के सिक्रेशन को स्टिमुलेट करता है या उद्दीपित करता है। तो क्वेश्चन नंबर 17 में हमारा आंसर आ जाएगा first. Next question number 18, antivenom against snake poison contains. सांप के काटने पर उपयोग की जाने वाली प्रतिविष रखती है, एंटीजन नहीं, एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स नहीं, ये रखती है एंटीबॉडीज ताकि उस व्यक्ति के लाइफ को सेव किया जा सके और उसे बचाया जा सके। इम्यूनाइजेशन जिसे हम बोलते हैं, उसे उस डेडली कंडीशन से बाहर निकाला जा सके, उसे इसकी लाइफ को थ्रेट है और उसकी लाइफ को बचाया जा सके। तो एंटीबॉडीज प्रेजेंट होती हैं एनम एंटीवीनम इंजेक्शन के अंदर। तो क्वेश्चन नंबर 18 का आंसर आ जाएगा हमारे पास third. Next question number 19, which of the following is not a lymphoid tissue. निम्न में से कौन सा लसिका ऊतक नहीं है? स्प्लिन, टॉन्सिल, पेनक्रियाज, थाइमस। इनमें से स्प्लिन है, टॉन्सिल है, थाइमस भी है, पेनक्रियाज नहीं है। तो हमारे क्वेश्चन नंबर 19 में जो आंसर आएगा वो आंसर कौन सा है? थर्ड। अग्नाशय किसी भी तौर पर हमारा लसिका ऊतक या लिम्फोटिक टिश्यू या ऑर्गन नहीं होता। तो क्वेश्चन नंबर 19 का आंसर है थर्ड। नेक्स्ट बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर 20 की तरफ। Which of the following gland is large in size at birth but reduce in size with ageing. जन्म के समय इसका आकार अधिक था बट आयु वृद्धि के साथ में इसका आकार छोटा हो गया। ये हमारे लिए एजिंग का भी साइन होता है, आयु वृद्धि का भी, और एजिंग का साइन है हमारा थाइमस ग्लैंड का साइज में रिड्यूस होना। इसकी वजह से इम्यूनिटी जो है पर्सन की वो लगातार डिक्रीज होती रहती है। तो इसका आंसर आ जाएगा हमारा थर्ड, थाइमस। एड्रिनल नहीं हो सकता, पिट्यूटरी, थायराइड भी नहीं हो सकता। तो आंसर है third, thymus gland. Next question number 21, इसमें हीमोजोइन is a, haemozoin के बारे में पूछ रखा है। मॉलिक्यूल ऑफ हीमोग्लोबिन नहीं कह सकते, toxin release from streptococcus pneumoniae नहीं आएगा, toxin release from plasmodium infected cell बिल्कुल।
और वो भी मेनली कौन सी होती हैं आपकी आरबीसी। आरबीसी से ही जो है वो हीमोजोइन क्या होता है, रिलीज। तो क्वेश्चन नंबर 21 का आंसर आ जाएगा थर्ड। फोर्थ में देख लेते हैं, toxin release from Haemophilus infected cell, नहीं, हीमोफिलस संक्रमित कोशिका नहीं, प्लाज्मोडियम वाले बिल्कुल सही है, स्ट्रेप्टोकोकस वाले नहीं, हीमोग्लोबिन का अणु नहीं। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड का 21 का आंसर आ जाएगा थर्ड। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर 22 की तरफ। Which of the following is not a causative organism for ringworm? Ringworm यानी दांत खाज खुजली के लिए जो रोग कारक नहीं है उसके बारे में पूछ रहा है। माइकोस्पोरम है, ट्राइकोफाइटन है, एपिडर्मोफाइटन है, मैक्रोस्पोरम नहीं होता। तो हमारा क्वेश्चन नंबर 22 का आंसर आ जाएगा फोर्थ, मैक्रोस्पोरम। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 23 की तरफ। A person with sickle cell anaemia is, एक पर्सन है जिसको सिकल सेल एनीमिया है, it has more resistance to malaria. बिल्कुल फर्स्ट ऑप्शन ही हमारा सही है कि जिसमें भी सिकल सेल एनीमिया है उसको नेचुरली इम्यूनिटी मिलती है किसके अगेंस्ट, मलेरिया के अगेंस्ट, क्योंकि आरबीसी का शेप जो होता है वो सिकल शेप हो जाता है या कहें हाशियाकार हो जाता है, ठीक। तो उस पर्सन को सबसे मैलिग्नेंट टाइप का जो मलेरिया होता है उससे भी फैल्सीफेरम जिसे हम बोलते हैं, प्लाज्मोडियम फैल्सीफेरम से जो होता है उससे भी इम्यूनिटी मिलती है। तो क्वेश्चन नंबर 23 का आंसर आ जाएगा फर्स्ट। नेक्स्ट है question number 24, the clinical test for the AIDS, AIDS के लिए है enzyme linked immunosorbent assay, ELISA, first option सही है हमारा। सेकंड ईएसआर नहीं होगा, विडाल नहीं होगा, फोर्थ सेकंड एंड थर्ड दे रखा है नहीं होगा। तो क्वेश्चन नंबर 24 का आंसर है हमारा first. Question number 25, statement is false regarding health, गलत कथन का चुनाव करना है हमें। A state of body and mind where there was a balance of certain humour, NCERT का स्टेटमेंट है, बिल्कुल सही। Next, a person with black bile belong to hot personality, काले पीत वाले को गर्म व्यक्तित्व वाला माना जाता है, बिल्कुल सही NCERT statement. William Harvey disapprove good humour hypothesis, बिल्कुल उन्होंने इस परिकल्पना को गलत साबित किया था। Mind and mental state can not, ये can not जो दे रखा है इस वजह से नहीं, असर नहीं डालती। इस वजह से हमने फोर्थ स्टेटमेंट को क्या लिया है, wrong. Mind and mental state also affect our health. गलत क्यों किया? क्योंकि यहाँ कैनॉट था। ट्वेंटी फिफ्थ का आंसर आ जाएगा fourth. Next question number twenty six, what is the mean of cross breeding for animals, for animal breeding? संक्रमण, संकरण का पशु प्रजनन हेतु क्या अर्थ है? तो ये क्रॉस ब्रीडिंग की बात कर रहा है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स में mating of animal within the same breed गलत, superior male of one breed are mate with the superior female of the other breed. तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स का हमारा जो सेकंड ऑप्शन है, एक नस्ल के श्रेष्ठ नर को दूसरी नस्ल की श्रेष्ठ मादा के साथ प्रजनन करवाना, इसे ही क्या बोलते हैं, क्रॉस ब्रीडिंग। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स का आंसर आ जाएगा हमारा सेकंड। नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन की तरफ। What is the mean of animal husbandry? पशुपालन का क्या अर्थ है? It is a practice of animal breeding, सिर्फ ये नहीं कह सकते। It is a tissue culture technique, नहीं। फूड एनहांसमेंट एज सच नहीं कह सकते। It is agriculture practice of breeding and raising livestock, बिल्कुल एनसीईआरटी स्टेटमेंट। पशु प्रजनन पशुधन वृद्धि की एक कृषि विधि है या कृषि पद्धति है। तो एनिमल हस्बेंड्री के लिए हमारे सत्ताईस नंबर क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा फोर्थ। नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस की तरफ। What is adolescence period? Adolescence period यानी किशोर अवस्था की अवधि को कब माना जाएगा? इलेवन टू सेवनटीन नहीं, थर्टीन टू ट्वेंटी वन नहीं, ट्वेल्व टू एटीन बिल्कुल सही है। ट्वेल्व टू एटीन जो एज का पीरियड है या अवधि है उसे क्या माना जाता है? किशोरावस्था या एडोलेसेंस पीरियड। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट का आंसर आ जाएगा हमारे पास थर्ड। नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। कोका एल्कलॉइड और cocaine is obtain by which plant? Coca alkaloid और कोकीन किस पादप से प्राप्त होती है? Papaver somniferum plant, Erythroxylum coca plant. बिल्कुल क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन का आंसर आ जाएगा हमारे पास में सेकंड, एरिथ्रोजाइलम कोका प्लांट से ही प्राप्त होती है जो साउथ अमेरिकन प्लांट है। तो ट्वेंटी नाइन का आंसर आ जाएगा सेकंड।
क्वेश्चन नंबर थर्टी में आपको फ्लो चार्ट दे रखा है, एनसीईआरटी का हमारा डायग्राम है। इसमें आपको पूछा गया है ए, बी, सी और डी। ठीक है, चेक करते हैं। ए के लिए हमारे पास ऑप्शन ए में दे रखा है गैमेटोसाइट, बिल्कुल सही है गैमेटोसाइट। बी के लिए <coughs> सलाइवरी ग्लैंड्स बिल्कुल सही है। सी के लिए स्पोरोजाइट बिल्कुल सही है। D asexual reproduction parasite in RBC. Question number thirty में फर्स्ट ऑप्शन हमारा कंप्लीटली सही है। सेकंड में ए को स्पोरोजाइट बता रखा है जो कि गलत है। क्वेश्चन इसी में थर्ड ऑप्शन में ए को लार ग्रंथि बता रखा है, सलाइवरी ग्लैंड गलत है। फोर्थ में भी ए को लार ग्रंथि सलाइवरी ग्लैंड बता रखा है, इसलिए गलत है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी का आंसर आ जाएगा हमारा फर्स्ट। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी वन की तरफ। Which is not included in personal hygiene, व्यक्तिगत स्वच्छता में सम्मिलित नहीं है। कीपिंग बॉडी क्लीन, शरीर को साफ रखना बिल्कुल व्यक्तिगत स्वच्छता के अंदर आता है। कंजप्शन ऑफ क्लीन वाटर, बिल्कुल साफ पानी को पीना सही है, आता है व्यक्तिगत स्वच्छता में। Proper disposable of the wastage, ये नहीं आता, ये पब्लिक हाइजीन में आता है, ना कि पर्सनल हाइजीन में। फोर्थ है कंजप्शन ऑफ फ्रेश वेजिटेबल, बिल्कुल साफ ताज़ा सब्जियों का सेवन करना तो आपकी पर्सनल हाइजीन में आता है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी वन का आंसर आ जाएगा हमारे पास third. Next question number thirty two, which is not included in fresh water fish, कौन सी अलवणीय जल में नहीं पाई जाती? Not include, अच्छा which is स्वच्छ पानी में, अलवणीय जल यानी फ्रेश वाटर बिल्कुल में नहीं पाई जाती। कटला मिलती है, सही है आपकी कटला, फर्स्ट ऑप्शन थर्टी टू का। हिलसा नहीं मिलती, ये हमें मिलती है मरीन वाटर के अंदर, ठीक। रोहू मिलती है, कॉमन क्रैप या कॉमन कार्प ये भी मिलती है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी टू में हमारे पास आंसर आएगा सेकंड हिल्सा, जो कि फ्रेश वाटर में नहीं मिलती, ये हमें लवणीय जल में मिलती है, इसलिए थर्टी टू का आंसर आ जाएगा second.
नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 33 की तरफ। Hisardella is an example of, Hisardella किसका एग्जाम्पल है? Inter specific, inter specific hybridisation, अंतः विशिष्ट संकरण, आउटक्रॉस, इनब्रीडिंग, क्रॉस ब्रीडिंग। बिल्कुल संकरण का एग्जाम्पल है हिसारडेला। एनसीईआरटी का स्टेटमेंट है सिंपल। तो 33 में आंसर, 33 का आंसर आ जाएगा फोर्थ। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 34 की तरफ। What is the mean of syndrome? Syndrome का अर्थ क्या है? ए इन्फेक्शियस डिजीज, सिंपल एक डिजीज को नहीं कह सकते। ए नॉन इन्फेक्शियस डिजीज, एक ग्रुप ऑफ सिम्टम, बिल्कुल सही आंसर है इसका। एग्जैक्ट जो आंसर है सिंड्रोम का मतलब क्या है कि ये ग्रुप ऑफ सिंड्रोम है जो कि हमें बहुत सारे अलग-अलग जो लक्षण हैं वो एक साथ दिखाई देते हैं, उन्हें क्या बोला जाता है? सिंड्रोम। 34 का आंसर आ जाएगा थर्ड। नेक्स्ट हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 35 की तरफ। Vaccination is an example of, टीकाकरण किसका उदाहरण है? कोरोना के बाद में इससे हम सब लोग अच्छी तरह से वाकिफ हो गए, इससे पहले भी थे पोलियो वाले में या वगैरह वगैरह जो हमारे पास थी, लेकिन जो कोरोना है इससे हम और ज़्यादा वाकिफ हुए कि वैक्सीनेशन एग्जैक्टली है क्या। It's a natural active immunity और आर्टिफिशियल एक्टिव इम्यूनिटी। तो क्वेश्चन नंबर 35 के अंदर हमारा आंसर आ जाएगा सेकंड। ये कृत्रिम सक्रिय प्रतिरक्षा है, जानबूझकर एंटीजन को प्रवेश करवाया जाता है, चाहे वो डेड कंडीशन में हो या फिर वो कह सकते हैं कि, अ, कम संख्या के अंदर हो, और हो सकता है कि वो, अ, क्या कह सकते हैं कि हम, अ, बिना क्या एक्टिव कंडीशन के अंदर हो, उन्हें जानबूझकर प्रवेश करवाया जाता है, उसके किसी प्रोटीन को भी प्रवेश करवाया जाता है ताकि हमारे अंदर उसके अगेंस्ट एंटीबॉडी को जनरेट करवाया जा सके प्राइमरी रेस्पॉन्स करवाकर, जो कि हमारा स्लो होता है, टाइम कंज्यूमिंग होता है। तो पहले से ही हमने प्राइमरी रेस्पॉन्स करवा दिया ताकि जब नेक्स्ट टाइम वो अधिक संख्या में हमारी बॉडी में एंटर करें तो हमारी बॉडी प्राइमरी रेस्पॉन्स में टाइम खराब ना करे, या प्राइमरी रेस्पॉन्स वाला जो स्लो रेस्पॉन्स है उसको सीधा स्किप करके सीधा किस पर आए, सेकेंडरी रेस्पॉन्स के ऊपर। That's why we use vaccination. तो vaccination is example of artificial, जानबूझकर दी गई कृत्रिम सक्रिय प्रतिरक्षा है। 35 का आंसर सेकंड।
नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर 36 के ऊपर। Crossing of individual two different species produce a hybrid. अलग अलग स्पीसीज को हमने, अ, आपस में फर्टिलाइजेशन कराया, क्रॉस कराया ताकि हम एक हाइब्रिड को प्रोड्यूस कर सकें। इसे बोलते हैं इंटर स्पेसिफिक हाइब्रिडाइजेशन, अंतः विशेष संकरण। बिल्कुल फर्स्ट आंसर जो है वो आ जाएगा। दो विभिन्न जातियों के पशुओं के मध्य संक्रमण से संकरित संतति को उत्पन्न करना। क्लियर? तो क्वेश्चन नंबर 36 का आंसर है फर्स्ट। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर 37 पर। अमीबाइसिस is caused by, अमीबायता के लिए रोग कारक कौन है? एंट अमीबा हिस्टोलिका। बिल्कुल 37 में फर्स्ट आंसर सही है। ई कोलाई नहीं है, स्ट्रेप्टोकोकस निमोनी नहीं है, ट्राइकोफाइटन नहीं है। रिंगवॉर्म के लिए था, निमोनिया के लिए था, स्ट्रेप्टोकोकस निमोनी। तो इस क्वेश्चन का आंसर आएगा हमारे पास में फर्स्ट, एंट अमीबा हिस्टोलिका। नेक्स्ट बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर 38 की तरफ। In cytokinin barrier interferon proteins is secreted by which cell? Virus infected cell से ही इंटरफेरॉन का क्या होता है? सिक्रेशन। तो क्वेश्चन नंबर 38 का आंसर आ जाएगा fourth. Next 39, which statement is wrong for elephantiasis disease? हाथी पांव रोग के लिए क्या सत्य है? तो filaria worm cause fast developing नहीं, स्लो डेवलपिंग होना चाहिए था। पहला ही आंसर गलत है, यानी पहला ही जो है हमारे इसके लिए सत्य है हाथी पांव रोग के लिए। अगला पढ़ लेते हैं, the affect lymphoid, it affect lymphoid vessels of the lower limb, सही है। It also known as filariasis, filariasis भी कहते हैं, सही है। The genital organs are also affected, result the gross deformities. जननिक अंगों में अक्सर इस रोग के प्रभावित होने से इसकी वजह से भारी विरूपताएं आती हैं, बिल्कुल। सेकंड, थर्ड और फोर्थ सही मैच करता है हमारे एलिफेंटाइसिस के साथ में। फर्स्ट में इस वजह से हमने इसे गलत किया है, यहाँ स्लो आना चाहिए था जबकि यहाँ क्या है फर्स्ट। 39 का आंसर आ जाएगा हमारा फर्स्ट। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 40 की तरफ। Which of the following pair contain an infectious and a non infectious disease? पहले संक्रामक और फिर असंक्रामक रोग, नॉन इन्फेक्शियस डिजीज को हमें ढूंढना है। एड्स इन्फेक्शियस नहीं है, सॉरी इन्फेक्शियस है, और टाइफाइड भी क्या है, इन्फेक्शियस। दूसरी हमें नॉन इन्फेक्शियस चाहिए थी, नहीं आ सकता। टाइफाइड इन्फेक्शियस है, कैंसर नॉन इन्फेक्शियस है, बिल्कुल हमारे क्वेश्चन नंबर 40 का आंसर आ सकता है सेकंड। थर्ड पढ़ लेते हैं, कैंसर इन्फेक्शियस नहीं है, थर्ड नहीं आएगा। फोर्थ रिंगवॉर्म इन्फेक्शियस है लेकिन अमीबाइसिस नॉन इन्फेक्शियस नहीं है, तो क्वेश्चन नंबर 40 का आंसर आ जाएगा टाइफाइड व cancer. Question number 41, gambusia fish can be used for. Gambusia मछली का उपयोग किस हेतु किया जाता है? बायोलॉजिकल कंट्रोल ऑफ मलेरिया, बिल्कुल इसे पानी में छोड़ दिया जाए ताकि ये मलेरिया मच्छर के यानी फीमेल एनाफिलीज मच्छर के लार्वा को क्या करे, डाइजेस्ट कर जाए या उसको खा सके, उसे कंट्रोल कर सकते हैं हम मलेरिया को। बायोलॉजिकल कंट्रोल ऑफ एचआईवी नहीं आ सकता, स्मॉल पॉक्स नहीं, टाइफॉइड नहीं। तो हमारे क्वेश्चन नंबर 41 का आंसर क्या आएगा? First gambusia. Question number 42, which of the following correct for the benign tumour? Benign tumour के लिए सही कथन, करेक्ट स्टेटमेंट को पूछ रहा है। Remain confined conferred to original place, वास्तविक स्थान तक सीमित रहती है, बिल्कुल रहती है साहब बिनाइन ट्यूमर के अंदर। शो फास्ट ग्रोथ, इतनी फास्ट नहीं है जितनी कि हमारे मैलिग्नेंट के अंदर होती है। इट कॉज लिटिल डैमेज, बिल्कुल इसका डैमेज उतना नहीं है जितना कि मैलिग्नेंट के केस में होता है। It show cell show metastasis, बिल्कुल नहीं, मेटास्टेसिस नहीं रखती। तो ए और सी जो है ये हमारे क्वेश्चन नंबर 42 में थर्ड में दे रखा है, तो थर्ड जो आंसर है वो हमारा बिल्कुल अप्रोप्रिएट है। क्वेश्चन नंबर 43, हमें एक डायग्राम दे रखा है, एनसीईआरटी का एस एस डायग्राम है। ए पूछा है क्या है, ए ऑप्शन ए में दे रख, फर्स्ट में दे रखा है लिम्फ नोड, बिल्कुल। बी थाइमस के लिए बिल्कुल सही है, फर्स्ट में सही है। सेकंड ए थाइमस गलत है, थर्ड में ए थाइमस गलत, फोर्थ में ए लसिका ग्रंथि ठीक, बी लसिका वाहिनी ये गलत हो गया। तो हमारे क्वेश्चन नंबर 43 का आंसर आ जाएगा first.
Question number 44, the chemical carcinogen which are present in tobacco smoke is a major cause of, कौन सा ऐसा कैंसर है जो कि टोबैको के रासायनिक कार्सिनोजन की वजह से मुख्यतः होता है, मुख्य रूप से पूछ रहा है ये। आंसर आ जाएगा सीधा कौन सा, लंग कैंसर। थायराइड, त्वचा और यकृत कैंसर के चांसेस इतने ज्यादा नहीं हैं जितने ज्यादा चांसेस किसके हैं, लंग कैंसर के। कार्सिनोजन है, प्रोड्यूस कहीं भी कर सकता है, लेकिन मेनली जो है या मेजर कॉज किसके लिए बनता है ये, लंग कैंसर के लिए। तो 44 का आंसर आ जाएगा fourth. 45, in malaria symptom occur, malaria symptom आए, इसका प्रमुख कारण क्या है? Due to release of toxic substance from infected female anopheles, नहीं ऐसा तो कुछ खास नहीं था। Due to release of toxic substance hemozoin from rupture RBC, बिल्कुल इसी की वजह से चिल हाई फीवर, तेज सर्दी लगना और तेज बुखार आना, ये इसी की वजह से होता था। तो क्वेश्चन नंबर 45 में हमारे पास में सेकंड जो ऑप्शन है वो बिल्कुल सही है। नेक्स्ट अगला पढ़ लेते हैं। Due to release of hemozoin from rupture liver cell नहीं, due to release of toxic substance from the WBC नहीं। तो 45 में हम जाएंगे सेकंड के साथ में। Next question number 46, female Culex mosquito is a vector of, मादा क्यूलेक्स किसके लिए वेक्टर है? डेंगू के लिए नहीं, येलो फीवर नहीं, मलेरिया नहीं, बिल्कुल फिलराइसिस के लिए रेस्पॉन्सिबल कौन होती है? फीमेल क्यूलेक्स, ये उसकी वेक्टर है। तो हाथी पांव रोग 46 के अंदर क्यूलेक्स इसका वेक्टर है, तो 46 का आंसर आ जाएगा fourth. Question number 47, infection of Ascaris usually occur by, Ascaris का संक्रमण सामान्यतः किसके कारण होता है? मॉस्किटो बाइट नहीं, ड्रॉपलेट इन्फेक्शन नहीं, ईटिंग इम्प्रॉपर कुक्ड पोर्क, अपूर्ण रूप से पकाए गए सुअर के मांस से नहीं, तीनों नहीं आएंगे। फोर्थ है drinking with containing the eggs of Ascaris, बिल्कुल ऐसे पानी को पीने से जिसके अंदर एस्केरिस के एग पहले से मौजूद हों वो आपकी बॉडी में एंटर कर सकता है और एस्केरियस जो रोग है वो उत्पन्न कर सकता है। 47 का आंसर आ जाएगा fourth.
नेक्स्ट आते हैं 48 पर। आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन इन्वॉल्व, कृत्रिम वीर्यसेचन में क्या होता है? सुपर ओवुलेशन या सीमन कलेक्शन? सिंपल है, इसमें हम वीर्य का संग्रहण करते हैं ताकि उसे फ्यूचर में यूज किया जा सके, उसको हम फ्रोजन कर सकते हैं, उसको हम इमीडिएटली यूज कर सकते हैं। तो 48 के अंदर आंसर आ जाएगा सेकंड। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर 49 पर। The term apiculture refers to, apiculture से क्या तात्पर्य है? टिश्यू कल्चर नहीं, फिश कीपिंग नहीं, बिल्कुल मधुमक्खी पालन, बी कीपन, बी कीपिंग जो है वो एग्जैक्टली मीनिंग है किसका? एपीकल्चर का। तो क्वेश्चन नंबर 49 का आंसर आ जाएगा थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 50 की तरफ आते हैं। M O E T stands for, इसका तात्पर्य क्या है? Multiple ovulation embryo transfer technology, बिल्कुल सही है। मल्टीपल ओवुलेशन एग ट्रांसफर नहीं, मल्टीपल ओवेरी नहीं, मेथड ऑफ एग नहीं। तो एम ओ ई टी की फुल फॉर्म है multiple ovulation embryo transfer technology, बहु अंडोत्सर्ग भ्रूण स्थानांतरण तकनीक। ठीक, तो 50 में आंसर आ जाएगा हमारा first. Question number 51, which of the following pair correctly matches disease and pathogen causing it? सही पेयर को हमें चूज करना है जिसमें रोग और उसका रोग कारक का सही जोड़ा हो। टाइफाइड, साल्मोना टाइफी सही है। निमोनिया हीमोफिलस निमोनिया नहीं, हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा आना चाहिए था। मलेरिया एस्केरिस नहीं, रिंगवॉर्म एंटामीबा हिस्टोलिका नहीं। तो क्वेश्चन नंबर 51 का आंसर आ जाएगा फर्स्ट। टाइफाइड के लिए रोग कारक जो है उसका नाम है साल्मोना टाइफी, या उसका जो पॉजिटिव एजेंट है, पैथोजन है, उसका नाम है Salmonella typhi. Question number 52, read the given statement carefully. ठीक है, क्या पूछ रहा है इसमें? ये the statement is correct, correct statement को, सत्य कथन को हमें ढूंढना है। ठीक है, innate immunity is a specific type, नहीं, ये नॉन स्पेसिफिक होती है, पहला गलत। Malignant malaria is caused by Plasmodium falciparum, बिल्कुल सही है सेकंड वाला। Malaria could be confirmed by Widal, नहीं, थर्ड वाला गलत है। Saliva in mouth act as a physiological barrier for the pathogen, बिल्कुल सही है। तो सेकंड और फोर्थ जो है हमारा सही आंसर आ जाएगा फोर्थ। क्लियर। नेक्स्ट बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की तरफ।
53, the site where lymphocyte interact with antigen. Lymphocyte और एंटीजन का इंटरेक्शन कहां पर होता है? वो होता है सेकेंडरी लिम्फोइटिक ऑर्गन्स या टिश्यूज के अंदर। क्या है? स्प्लिन, लिम्फ नोड बिल्कुल हो सकता है। Bone marrow, spleen, bone marrow नहीं आएगा। टॉन्सिल आ सकता है, थाइमस नहीं आएगा। पेयर पैचेस आ सकता है, थाइमस नहीं आएगा। तो क्वेश्चन नंबर 53 में सेकेंडरी लिम्फोइटिक ऑर्गन या टिश्यूज जो है जहां हमारा इंटरेक्शन होता है एंटीजन एंटीबॉडी का, वो है स्प्लिन और लिम्फ नोड। फर्स्ट ऑप्शन आ जाएगा। Next 54, a term breed refers to, नस्ल सबसे क्या तात्पर्य है? एनसीईआरटी के अंदर इसकी एग्जैक्ट डेफिनेशन दे रखी है हमारे पास में। A group of animal not related, ये नहीं आएगा। A group of animal related by descent and similar in most character, बिल्कुल। पशुओं का वह समूह जो वंश एवं सामान्य लक्षणों में अधिकतर समानता रखता हो, बिल्कुल। इसमें जो 54 में आंसर आएगा वो सेकंड आएगा। थर्ड पढ़ लेते हैं। A group of animal related by descent but have almost different, गलत। A group of animal neither related by descent have similar character, नहीं। तो क्वेश्चन नंबर 54 का आंसर आएगा हमारा सेकंड। नेक्स्ट बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की तरफ। Question number 55, M A L T is, M A L T का फुल फॉर्म क्या है? Mucosal muscle, sorry muscle associated lymphoid tissue नहीं, म्यूकोसल एसोसिएटेड लिम्फोइटिक टिश्यू, बिल्कुल सेकंड वाला जो ऑप्शन है वो बिल्कुल सही है हमारा। थर्ड पढ़ लेते हैं, म्यूकोसल लिम्फोइड टिश्यू नहीं, मेमोरी नहीं। तो 55 का फुल फॉर्म यानी एम ए एल टी की फुल फॉर्म है mucosal associated lymphoid tissue. Next हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 56 की तरफ। Select an incorrect statement. Incorrect statement के बारे में पूछ रहा है, तो डायग्राम हमें दे रखा है। डायग्राम है हमारा रिंगवॉर्म का या दांत खाज खुजली का, ठीक है। Many fungi belong three genera are responsible for it, बिल्कुल तीन जेनरा के फंजाई के लिए रेस्पॉन्सिबल हैं।
It is most of the one of the most common infectious disease, बिल्कुल आम संक्रामक रोगों में से एक है। ठीक। Third, appearance of moist scaly lesions some part of the body such as skin, nail, scalpels are the secondary, no no no, secondary नहीं, प्राइमरी सिम्टम है इसका। द्वितीय लक्षण, द्वितीय लक्षण नहीं, प्राथमिक लक्षण आएगा इसके अंदर। तो क्वेश्चन नंबर 56 के अंदर जो थर्ड ऑप्शन है वो करेक्ट नहीं है स्टेटमेंट, इसलिए हमारे पास इनकरेक्ट ही पूछा है। 56 का आंसर क्या आ जाएगा? थर्ड। फोर्थ पढ़ लेते हैं। These lesions are accompanied by the intense itching, इन विक्षिप्तियों में तेज जलन होती है, बिल्कुल सही है। तो 56 का आंसर आ जाएगा third. 57, an autoimmune disease is, first है S C I D, severe child immunodeficiency disease, नहीं। रूमेटॉइड आर्थराइटिस है, मायस्थेनिया ग्रेविस है, आंसर क्या आ जाएगा? बोथ सेकंड एंड थर्ड। स्वयं प्रतिरक्षा रोग के बारे में पूछ रहा था। 54 का 7 का, 57 का आंसर है फोर्थ। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। 58, continue inbreeding exceptionally close inbreeding generally side effect is, सतत अंतःप्रजनन विशेषकर निकटस्थ अंतःप्रजनन का दुष्प्रभाव है। इनब्रीडिंग डिप्रेशन फर्स्ट ही आ जाएगा हमारा, अंतःप्रजनन अवसाद, जिसकी वजह से जो प्रोडक्टिविटी है वो डिक्रीज हो जाती है, और <clears throat> ये जो है ये मेन साइड इफेक्ट है इनब्रीडिंग जो लगातार कंटिन्यू करवाई जाती है उसका। तो 58 का आंसर आ जाएगा फर्स्ट। नेक्स्ट आते हैं 59 पर। Which of the following component does not participate in innate immunity? Innate immunity यानी सहज प्रतिरक्षा में भाग नहीं लेते। न्यूट्रोफिलस लेते हैं, cellular barrier, macrophages cellular barrier, natural killer cellular barrier, B lymphocytes नहीं लेती। तो हमारे क्वेश्चन नंबर 59 का जो आंसर आएगा वो कौन सा आएगा? थर्ड। ये इनेंट का नहीं, एक्वायर्ड इम्यूनिटी का पार्ट है।
नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 60 की तरफ। What method you should suggest if a person want to evolve a pure line? शुद्ध वंशक्रम विकसित करना चाहता है, कौन सी विधि के लिए आप उसे प्रिस्क्राइब करोगे? इसका मतलब होमोजाइगोसिटी को हमें इंक्रीज करना है। क्रॉस ब्रीडिंग नहीं, इन ब्रीडिंग बिल्कुल सही है, अंतः प्रजनन। तो 60 क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा हमारे पास में सेकंड। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं question number 61, an antibody consist of, antibody की संरचना में क्या होता है? टू लाइट पेप्टाइड या polypeptide chain, two heavy peptide chain सही है, टू लाइट वन हैवी गलत, वन लाइट गलत, वन लाइट गलत। तो आंसर आ जाएगा 61 का फर्स्ट। दो हल्की पेप्टाइड श्रृंखलाएं और दो भारी पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाएं क्या होती हैं इसमें उपस्थित। 61 में फर्स्ट। नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 62 की तरफ। एक्वाकल्चर जल कृषि is rearing and management of, किसका पालन एवं प्रबंधन है? Mollusc, crustacea, only fresh water fish, economical useful plant animal. बिल्कुल आर्थिक रूप से उपयोगी जो भी आपके पादप हैं, जलीय पादप और आपकी जो भी जलीय जंतु हैं जो आर्थिक रूप से हमारे लिए उपयोगी हैं, उनके पालन प्रबंधन, रेयरिंग और मैनेजमेंट को हम लोग क्या बोलते हैं? एक्वाकल्चर। 62 का आंसर आ जाएगा third. Next 63, correct statement regarding the character of acquired immunity के बारे में पूछ रहा है। CMI cell mediated immunity is responsible for the acquired immunity. Next, it produces a primary response of low intensity. Active passive immunity are the type of acquired immunity. Polymorph nuclear leukocytes, natural killer involved in the, ये as such involved नहीं होती, ये as such part नहीं है, ये as such part है हमारी इनेट इम्यूनिटी में सेलुलर बैरियर्स के अंदर। तो 63 के अंदर हम लोग फर्स्ट, सेकंड और थर्ड के साथ जाएंगे, यानी ऑप्शन आएगा फर्स्ट। ठीक है, अनुक्रिया उत्पन्न करती है, कम प्रतिया, ठीक, चलो नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर 64 की तरफ। Which of the following point are important for the successful bee keeping? मधुमक्खी पालन हेतु, मधुमक्खी पालन हेतु महत्वपूर्ण बिंदु क्या है? नॉलेज, नेचर, बिल्कुल स्वभाव प्रकृति का ज्ञान होना चाहिए बी की। सिलेक्शन सूटेबल लोकेशन, बिल्कुल मधुमक्खी के छत्ते को रखने के लिए उपयुक्त स्थान हमें ढूंढना चाहिए। Management behave during the different season, बिल्कुल विभिन्न मौसमों के दौरान मक्खियों के छत्तों का प्रबंधन करना चाहिए। क्रॉस हाइब्रिडाइजेशन, ये एज सच रोल, ये एज सच पार्ट नहीं है हमारे bee keeping, successful bee keeping का, ठीक है। एडिशनल में ले सकते हैं but it's a not a, क्या कह सकते हैं कि इम्पोर्टेंट पार्ट जो है कि हम इसी के लिए किए कर रहे हैं, तो इसलिए हमारे पास फर्स्ट सेकंड और थर्ड जो है वो बिल्कुल सही है। ऑप्शन आ जाएगा थर्ड आपके पास में। 65, humoral immunity is associated with, humoral के लिए रेस्पॉन्सिबल है बी लिम्फोसाइट्स या बी कोशिकाएं या बी सेल्स, क्योंकि टील से हमें मिलती है cell mediated immunity. Humoral immunity के लिए रेस्पॉन्सिबल सीधा आंसर है एनसीईआरटी का स्टेटमेंट बी लिम्फोसाइट्स या बी सेल्स। 65 का आंसर आ जाएगा second. 66, in livestock breeding experiments which of the following stage is transferred to the surrogate mother? पशु प्रजनन में कौन सी अवस्था में प्रतिनियुक्त मादा सरोगेट मदर में स्थानांतरित किया जाता है? अनफर्टिलाइज एग गलत, फर्टिलाइज एग गलत, बिल्कुल सही। एट टू थर्टीन टू सेल का जो भ्रूण होता है उसे ही स्थानांतरित किया जाता है सरोगेट मदर में। तो 66 का आंसर आ जाएगा थर्ड। नेक्स्ट 67 में आते हैं हम लोग। Primary response produce due to first time encounter with the pathogen is, पहली बार कोई एंटीजन हमारी बॉडी में एंटर कर रहा है उस टाइम पर हमारी बॉडी जो रेस्पॉन्स देती है which is known as a primary response, उसके बारे में पूछ रहा है। हाई इंटेंसिटी नहीं, लो इंटेंसिटी सही है, इंटरमीडिएट गलत, लो इंटेंसिटी गलत, तो इसका आंसर आ जाएगा हमारा सेकंड, निम्न तीव्रता, क्योंकि प्राइमरी रेस्पॉन्स लो इंटेंसिटी का होता है बट कंप्लीट होता है, it takes time, इसका जो टाइम पीरियड होता है वो लॉन्ग होता है। तो 67 में आंसर आ जाएगा सेकंड। नेक्स्ट आते हैं 68 पर। Keeping bee hives in crop field during flowering period increase, फूल आने के समय मधुमक्खी के छत्तों को फसलीय खेतों में रखना से क्या बढ़ता है? क्रॉप की यील्ड बढ़ती है, बिल्कुल। हनी की यील्ड बढ़ती है, बिल्कुल। वीड्स, खरपतवार का उत्पादन बढ़ता है, ऐसा जरूरी नहीं है। आंसर क्या आ जाएगा? Both first and second.
Next 69, injection of antitoxin in tetanus confirm with type of the immunization. It is example of passive, निष्क्रिय प्रतिरक्षा का क्या है एग्जाम्पल। तो 69 के अंदर हमारा आंसर आ जाएगा सेकंड, पैसिव इम्यूनाइजेशन। चलो नेक्स्ट बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन नंबर 70 की तरफ। The antigen binding site of an antibody is present. The constant region गलत, सी टर्मिनल गलत, वेरिएबल रीजन बिल्कुल सही आंसर आ जाएगा हमारा थर्ड, क्योंकि हमारा यहाँ ये जो रीजन था ये था हमारा वेरिएबल और यहाँ पर प्रेजेंट होती है एंटीजन बाइंडिंग साइट। तो क्वेश्चन नंबर 70 का आंसर आ जाएगा third, the between the present between the the variable region या एट वेरिएबल रीजन, ये है आपकी antigen binding site. Each of the following statement concern malaria is correct except, malaria के संबंध में सभी कथन सही है केवल एक को छोड़कर। Female Anopheles mosquito is vector सही है। In early infection sporozoite enter into hepatocyte, बिल्कुल यकृत की कोशिकाओं के अंदर जाते हैं, हेपेटोसाइट्स के अंदर लीवर में जाते हैं। Release hemozoin from rupture RBC call fever chill, बिल्कुल हीमोजोइन आएगा ब्लड में तभी इसके सिम्टम्स जो हैं वो प्रोड्यूस होंगे। सिम्टम्स क्या है? फीवर और chill. The principal site of gametocyte formation is human gastrointestinal tract, ये नहीं आएगा, वो है आरबीसी। तो फोर्थ जो वाला है वो हमारे इस क्वेश्चन का आंसर होगा। इनकरेक्ट इसने पूछा था, यानी एक्सेप्ट करेक्ट, करेक्ट के अलावा फोर्थ ऑप्शन। नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे। The term inbreeding depression is related to, अंतःप्रजनन अवसाद किससे संबंधित है? इंक्रीज फर्टिलिटी प्रोडक्टिविटी नहीं, इंक्रीज मिल्क प्रोडक्शन नहीं, रिड्यूस फर्टिलिटी एंड प्रोडक्टिविटी बिल्कुल। इनब्रीडिंग डिप्रेशन जो कि कंटिन्यूअस इनब्रीडिंग के कारण आता है, उसका सबसे बड़ा जो हम कह सकते हैं कि साइड इफेक्ट है वो क्या है कि reduce fertility and productivity. Question number 72 का आंसर आ जाएगा हमारा third. Question number 73, several gene code have the identified in normal cell <clears throat> which when activated will turn into and under certain condition would lead to cancerous transformation of the cell. Complete the about paragraph. ठीक है, जीन कोशिकाओं में पहचाने गए हैं जो क्रियाशील होने पर परिवर्तित हो जाते हैं, कुछ परिस्थितियों में अंतर्गत कैंसरग्रस्त कर सकते हैं, सही क्रम ठीक है। तो सबसे पहले उस जीन को ढूंढना है जो कि कार्सिनोजेनिक ट्रांसफॉर्मेशन कर सकता है, ऑन्कोजीन या सेलुलर ऑन्कोजीन, ठीक है, प्रोटोजीन, प्रोटोजीन और ऑन्कोजीन दोनों हो सकता है, लेकिन दूसरा जो है will turn into oncogenes, इसमें प्रोटो ऑन्कोजीन है, ये गलत है, इसलिए क्वेश्चन नंबर 73 का आंसर जो है हमारा वो आएगा थर्ड। फर्स्ट में several gene called proto-oncogenes identify in normal cell which when activated will turn into oncogenes and un-, under certain condition could lead cancerogenic carcinogenic transformation of the cell. Third option आएगा 73 का। 74, a person suffering from leukemia type of blood cancer, tumor in adipose नहीं, increase number of plasma नहीं, melanocyte नहीं, increase number of WBC। बिल्कुल WBC का नंबर क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। 75, hepatitis B vaccine is produced from, किससे उत्पादित की जाती है, इन्फेक्टेड वायरस या ईस्ट? ईस्ट। एनसीईआरटी का सीधा स्टेटमेंट है कि हेपेटाइटिस बी की वैक्सीन जो है वो जनरेट की गई थी या बनाई गई थी किससे, ईस्ट से। तो 75 में आंसर आ जाएगा second. 76, match column first, column second, select the correct answer from code given below. ठीक है, मैच करने हैं। एलर्जी के लिए हम ले सकते हैं आईजी, ठीक, helper T lymphocyte activate B lymphocyte, virus of AIDS single strand RNA, treatment of sorry x-ray carcinogen, treatment of cancer immune therapy से हो सकता है। ठीक, चलो चेक करते हैं। ए में फोर्थ, यहाँ ये भी है, बी में फर्स्ट, ठीक है, सी में फिफ्थ, ठीक है, डी में, डी में थर्ड, ठीक है, ई में सेकंड, सही है। तो हमारे 76 का जो आंसर है फर्स्ट बिल्कुल सही मैच करता है, तो 76 में आंसर आ जाएगा फर्स्ट।
77 is an CNS stimulant as it interferes with the transport of the neurotransmitter. एक सीएनएस प्रेरक है क्योंकि यह न्यूरोट्रांसमीटर के परिवहन को बाधित करता है। कौन है? कोकेन, ठीक है, लेकिन एसिटिकोलिन नहीं आएगा, बार्बिचुरेट नहीं है, कोकीन और डोपामिन, बिल्कुल। 77 एनसीईआरटी का स्टेटमेंट है, cocaine is a CNS stimulant as it interferes with the transport of neurotransmitter known as dopamine. प्रेरक के परिवहन को बाधित करेगा कोकीन और डोपामिन। 77 का आंसर आ जाएगा थर्ड। नेक्स्ट आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 78, 78 की तरफ। The most abundant antibody produce against allergen. Allergen के विरुद्ध सबसे ज्यादा कौन सी बनेगी? आईजीई। 78 का आंसर आ जाएगा first. 79 which one of the following statement is correct? Benign tumor show the property of metastasis. नहीं, करेक्ट स्टेटमेंट पूछा है हमें। हेरोइन एक्सेलरेट बॉडी फंक्शन नहीं, डिप्रेस्ड करती है। मैलिग्नेंट ट्यूमर एग्जिबिट मेटास्टेसिस, बिल्कुल सही है। Patient who have undergone surgery given cannabinoids, गलत, ओपियोइड्स आना चाहिए था। तो हमारे 79 क्वेश्चन का आंसर है थर्ड। नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 80 की तरफ। The term immunity refers to, प्रतिरक्षा सबसे तात्पर्य है mutualism between host and parasite, परपोषी व परजीवी के बीच में सह परोपकारिता नहीं। Ability of the host to fight the disease caused organism, ability to survive नहीं, फेटल डिजीज नहीं। हमारा आंसर आ जाएगा सेकंड। परपोषी के रोग उत्पन्न करने वाले की रोग उत्पन्न करने वाले जीवों के विरुद्ध लड़ने की क्षमता। हम उन रोग कारकों के विरुद्ध जो काम करते हैं, अगेंस्ट जो काम करते हैं, जो हमें ये एबिलिटी प्रोवाइड करती है, that is known as a immunity. तो इसका 80 क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा second. Next, cocaine is commonly called as a cocaine का सामान्य नाम क्या है? स्मैक नहीं, कोक, क्रैक बोल सकते हैं, हशिश नहीं, चरस नहीं। आंसर क्या आ जाएगा? कोक। तो क्वेश्चन नंबर 81 का आंसर है सेकंड, कोक।
नेक्स्ट 82 डायग्राम दे रखा है हमें एंटीबॉडी मॉलिक्यूल का। ए बी सी डी हमें पूछा है। ए है एंटीजन बाइंडिंग की साइट, कहाँ दे रखी है, इसमें दे रखी है। बी है लाइट चेन, इसी में दे रखी है। सी है हैवी चेन दे रखी है। डी है डाइसल्फाइड बॉन्ड दे रखा है। थर्ड जो ऑप्शन है बिल्कुल सही है। ए गलत क्यों है? क्योंकि ए फर्स्ट ऑप्शन में ए गलत है, सेकंड ऑप्शन में भी ए गलत है, थर्ड ऑप्शन में ए सही है लेकिन बी गलत है। तो हमारे पास 82 के अंदर जो आंसर आएगा वो कौन सा आएगा, थर्ड। नेक्स्ट 83 की तरफ बढ़ते हैं। Which of the following is an opioid narcotic? Opioid narcotic के बारे में पूछ रहा है हमें। बारबिचुरेट नहीं, मॉर्फिन है, एम्फेटामिन नहीं है, एलएसडी नहीं है। तो 83 के लिए हमारा आंसर आ जाएगा सेकंड, ओपियोइड नारकोटिक के अंदर morphine. Clear. Next question number 84 की तरफ बढ़ते हैं। प्लांट का डायग्राम दे रखा है, एनसीईआरटी का है सच डायग्राम है, ये डिनोट करता है कोक को नहीं, कैनाबिनोइड्स को, बिल्कुल सही। तो क्वेश्चन नंबर 82 में जो ड्रग हमें मिलेगी इस प्लांट से उसका नाम होगा कैनाबिनोइड्स। कैनाबिस सटाइवा प्लांट के बारे में बात कर रहा है ये। तो 84 का answer second. 85, cancer cell are more easily damaged by the radiation than the normal cell. They are starved of the mutation, क्योंकि इनमें कम उत्परिवर्तन होता है, ऐसा नहीं। नॉन डिवाइडिंग ये भी नहीं। ड्यू टू डिफरेंशिएटेड फॉर्म, विभेदित रूप के कारण नहीं। बहुत तेजी से अंडरगोइंग रैपिड डिवीजन, बिल्कुल that's why, क्योंकि ये बहुत जल्दी डिवाइड होती हैं और ट्यूमर का फॉर्मेशन करती है। जब रेडिएशन डाला जाता है तो उनमें मोस्ट ऑफ वही सेल होती हैं जो रैपिडली डिवाइड कर रही हैं। तो नॉर्मल सेल को बजाय ज़्यादा डैमेज किसको करता है ये, कैंसर सेल को। आंसर क्या आ जाएगा, फोर्थ, 85 का। Next 86, the cell called HIV factory, macrophages, बिल्कुल सीधा टिक करना है बस हमें, ओनली सिंपल क्वेश्चन था हमारा, मैक्रोफेजेस एनसीईआरटी बेस्ड कंप्लीटली।
नेक्स्ट आते हैं 87 के ऊपर। The drugs use to quickly reduce the symptom of allergy. Allergy के सिम्टम को रोकने के लिए क्या चाहिए? एंटी हिस्टामिन एड्रेनलिन सही है, हिस्टामिन थायरोक्सिन गलत है क्योंकि हिस्टामिन तो खुद बढ़ाएगा। एड्रेनलिन एंड अल्फा इंटरफेरोन नहीं आना चाहिए, ऑल ऑफ these गलत। आंसर क्या है 87 का? फर्स्ट। एंटी हिस्टामिन दो, हिस्टामिन को सप्रेस किया जा सके, एड्रेनलिन दो, मास्ट सेल को रोका जा सके ताकि एलर्जी के सिम्टम्स जो आते हैं उनको हम रिड्यूस कर सके, वो भी क्विकली रिड्यूस, शीघ्रतापूर्ण कम करने के लिए। 87 का आंसर आ जाएगा first. 88, which of the following set include bacterial disease? Bacterial disease के बारे में पूछा है। टिटनस, टीबी, मीजल्स नहीं, मीजल्स नहीं आएगा। डिप्थीरिया, लेप्रेसी, प्लेग, बिल्कुल 88 के अंदर जो सेकंड ऑप्शन है तीनों के तीनों बैक्टीरियल डिजीज है भैया। कोलेरा, टाइफाइड, मम्स नहीं, मलेरिया नहीं, तो हमारे पास ऑप्शन क्या आया? सेकंड। सारे के सारी कौन सी डिजीज हैं? बैक्टीरियल, डिप्थीरिया, लेप्रेसी और plague. Next 89, which drug is being excessively taken by some sports person nowadays? कौन सी अधिक मात्रा में ली जाती है आज के टाइम स्पोर्ट्स पर्सन के द्वारा? आंसर है कैनाबिनोइड्स। एनसीईआरटी का एग्जैक्ट स्टेटमेंट है। Nowadays sports person use cannabinoids as a drug abuse. तो 89 में आ जाएगा थर्ड। 90 कॉलम मैच करना है। स्पोरोजोइट्स इन्फेक्शियस फॉर्म है, <clears throat> फिलेराइसिस, वुचेरिया, टाइफाइड के लिए विडाल, डेंगू के लिए एडीज। ए में फर्स्ट, बी में थर्ड, सी में फोर्थ और डी में सेकंड। क्वेश्चन नंबर 90 का आंसर है फोर्थ। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 91 की तरफ जाते हैं हम लोग। Select the correct statement filling the blank. ठीक है, smoking produce and reduce the concentration of in blood, उत्पन्न करता है, रक्त में सांद्रता को कम करता है। ठीक है, इसके लिए हम चेक करें तो हमारे पास ऑप्शन क्या है? फर्स्ट के लिए अच्छा, इस फर्स्ट के लिए है सेडेटिव, नहीं ये नहीं आएगा। फर्स्ट के लिए है सीओ, ठीक है, ठीक है, ये आ जाएगा। कैनाबिनोइड्स ये आ सकता है ना, कार्बन मोनोऑक्साइड प्रोड्यूस करता है हेमी बाइंडेड ऑक्सीजन, क्योंकि कार्बन मोनोऑक्साइड उसके साथ परमानेंट बॉन्ड फॉर्मेशन कर लेती है, इसलिए फ्री हीमोग्लोबिन हमें नहीं मिल पाता जो कि ऑक्सीजन के साथ जुड़ सके। तो हीम बाउंडेड ऑक्सीजन वाली जो कंडीशन है वो हमारे पास नहीं होगी। <clears throat> और कंसंट्रेशन में जो ऑक्सी हीमोग्लोबिन है उसका लेवल डिक्रीज होता जाएगा। ठीक, cannabinoids receptor are present in CNS, second के लिए ब्रेन, ब्रेन में सही है, सही है, ठीक है। Morphine is very effective and morphine effective क्या है, थर्ड के लिए आना चाहिए सेडेटिव, नहीं पेन किलर, हाँ सेडेटिव है और पेन किलर है, ये भी सही है। ठीक, तो फर्स्ट में चेक करते हैं इस फर्स्ट ऑप्शन में क्वेश्चन थोड़ा सा कंफ्यूजन है, कंफ्यूज होने की बात नहीं है, हमें इसमें देखना है कि फर्स्ट ऑप्शन में पहले के लिए क्या है, सेकंड के लिए, थर्ड के लिए क्या है। पहले के लिए सेडेटिव पेन किलर गलत है, या सेडेटिव पेन किलर नहीं आ सकता। दूसरे में है फर्स्ट के लिए कार्बो, ठीक है, सीओ कार्बन मोनोऑक्साइड आ सकता है, हिम बाइंडेड ऑक्सीजन बिल्कुल ऑक्सी हीमोग्लोबिन आ सकता है। सेकंड में receptor cannabinoids receptor present in brain सही है। Morphine is very effective sedative and pain killer, बिल्कुल सेकंड ऑप्शन बिल्कुल सही है। थर्ड में जीआईटी दे रखा है इसलिए नहीं लेंगे, इसमें भी इसलिए नहीं लेंगे। तो 91 का आंसर जो है हमारे पास वो क्या आएगा, second. 92, the common cold is caused by rhinovirus, retrovirus, myxovirus, streptococcus pneumoniae. Rhinovirus most causative agent जो है किसका, आपके कॉमन कोल्ड का। 92 में आंसर आएगा first. 93, statement regarding spleen and select the correct option. Spleen is large bean shape organ which mainly contain lymphocyte and phagocytes, बिल्कुल सही है। ठीक, spleen is very large reservoir of erythrocyte, बिल्कुल भंडारण करता है। ठीक है, spleen is a primary lymphatic organ, primary नहीं है भैया, ये सेकेंडरी लिम्फेटिक ऑर्गन में आता है। Spleen act as a filter, बिल्कुल सही है। थर्ड गलत है, बाकी सारे क्या है सही। थर्ड को छोड़ दो, बाकी सारे सही हैं। तो आंसर क्या आ जाएगा हमारा फोर्थ। सही पूछा ना, बिल्कुल सही पूछा है हमें। तुम्हारे पास क्वेश्चन 93 का आंसर आएगा फोर्थ।
नेक्स्ट बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 94 की तरफ। सेलेक्ट द ऑप्शन, अच्छा ठीक है। A multiple ovulation transfer technology is for improvement, सुधार के लिए ठीक। Cow administrated to induce follicular, ठीक है। Instead of one egg cycle eggs produce, ठीक। द फर्टिलाइज्ड, ठीक है। Called refer to the surrogate mother, कोशिका अवस्था में, ठीक है। अब पढ़े इसके अंदर ऑप्शन फर्स्ट में ए के लिए दे रखा है, ए मतलब ये वाला, multiple ovulation zygote transfer is for pure line improvement. Second में the cow administrated estrogen induce the follicular maturation poly ovulation नहीं। ए में दे रखा है embryo, multiple ovulation embryo transfer technology is for herd नहीं। सी थर्ड में दे रखा है सी के अंदर instead of one egg cycle six to eight तो सही है, आर प्रोड्यूस, ठीक। डी में फर्स्ट दे रखा है the fertilised egg at four to eight नहीं। फोर्थ देखते हैं 94 के अंदर, फोर्थ में है बी के लिए फर्स्ट एफ एस एच बी के लिए एडमिनिस्ट्रेटेड एफ एस एच, अगर यहाँ एफ एस एच रखूं to induce follicular maturation super ovulation, बिल्कुल सही बैठ रहा है ये सुपर ओवुलेशन। सी के लिए फर्स्ट, सी कहाँ है, ये रहा सिक्स टू एट साइकिल सही है। तो कुल मिलाकर हमारा फोर्थ ऑप्शन जो है वो सही है, इसमें बी के लिए फर्स्ट और सेकंड सही बैठ रहा है, सी के लिए ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही बैठ रहा है। तो क्वेश्चन नंबर 94 का आंसर आएगा fourth. Question number 95, an acquired disease whose entry in the body occur through deep skin cut which are exposed to dormant, dormant pathogenic spores present in soil. रोग जो गहरी घाव के माध्यम से मिट्टी में मौजूद रोगजनक विषाणु के संपर्क में आने से होता है। टीबी ड्रॉपलेट इन्फेक्शन चाहिए भैया इसके लिए। नेक्स्ट है सिस्टोसोमिसिस नहीं हो सकता, टिटनस हो सकता है, चोट लगी मिट्टी में जहां आपको चोट लगी थी वहां अगर वो स्पोर्ट्स थे तो आपकी बॉडी में क्या कर जाएंगे, एंटर कर जाएंगे। 95 का आंसर आएगा थर्ड।
Next 96, filling the alveoli with excessive mucus fluid, reduce diffusion rate, bluish pigment under nails, नाखून के नीचे नीले विकसित हो जाते हैं, श्लेष्मा का भराव, गैसों का विसरण दर कम, संक्रमण किसकी वजह से होता है? साल्मोना टाइफी नहीं, हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा आ सकता है, हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा आएगा आपका इसके अंदर, निमोनिया की तो बात कर रहा है ये। स्ट्रेप्टोकोकस निमोनी आ सकता है, बहुत सेकंड एंड थर्ड निमोनिया की बात हो रही थी, फोर्थ ऑप्शन जो है हमारा बिल्कुल अप्रोप्रिएट है। हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा से भी निमोनिया हो सकता है, स्ट्रेप्टोकोकस निमोनी से भी निमोनिया हो सकता है। Next 97, complete the following analogy, complete पूरा करें इसे हम। Skin carcinoma, blood forming tissue, melanoma नहीं, लुकेमिया हो सकता है, लिपोनिमा नहीं, कार्सिनोजन, कार्सिनोजन नहीं है, सच नहीं हो सकता। 97 में हमारा जो आंसर आएगा वो सेकंड, ब्लड फॉर्मिंग टिश्यू, जहां ब्लड कैंसर की बात हो रही है तो क्या आएगा आपका लुकेमिया। नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 98 की तरफ। If a doctor find the symptom of the patient, क्या है? इंटरनल ब्लीडिंग है, म्यूकोसल पेन, ठीक है, फीवर है, एनीमिया है, ब्लॉकेज है इंटेस्टाइन में, सीधा मतलब है एस्केरेसिस है। डेंगू के नहीं है, कॉन्स्टिपेशन के नहीं है, मलेरिया के सिम्टम्स नहीं है। आंसर क्या आ जाएगा? एस्केरेसिस। तो 98 में आंसर आएगा second. 99, a certain patient is suspected to be suffering from acquired immunodeficiency syndrome, AIDS की बात कर रहा है। Which of the following technique will be recommended for its screening and the confirmation? दोनों बात कर रहा है ये, स्क्रीनिंग एंड कंफर्मेशन। उसको पहले स्क्रीनिंग यानी उसकी पहले पता लगाया जाए कि उसमें सिम्टम्स आए हैं तो क्या एचआईवी है, फिर उसकी कंप्लीट कंफर्मेशन की जाए। स्क्रीनिंग के लिए हम यूज़ करते हैं एलिसा को, और कंफर्मेशन के लिए विडाल ब्लोटिंग टेस्ट उसके आगे की तरफ हम उसको भेजते हैं कि वेस्टर्न ब्लोटिंग टेस्ट वो करवाए ताकि उसकी पुष्टि की जा सके, कंफर्मेशन किया जा सके। आंसर क्या आ जाएगा? सेकंड, विडाल नहीं होगा, एमआरआई नहीं होगा, वेस्टर्न ब्लोटिंग और पीसीआर रेस्पेक्टिवली। लेकिन पहले एलिसा करवाएंगे फिर हम वेस्टर्न ब्लोटिंग कराएंगे। पीसीआर को आजकल यूज करते हैं कॉमनली, लेकिन पहले वेस्टर्न ब्लोटिंग नहीं होगी, पहले एलिसा फिर वेस्टर्न ब्लोटिंग रेस्पेक्टिवली। एनसीईआरटी का स्टेटमेंट है एज सच। सॉरी, इसमें आएगा first, sorry second, ELISA and western blotting.
नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर हंड्रेड की तरफ। जो डायग्राम हमें दे रखा है वो डायग्राम है हमारे कैनेबिनोइड्स का। ठीक, तो हमारे क्वेश्चन नंबर हंड्रेड का आंसर है थर्ड, कैनेबिनोइड्स। आई होप आपका पेपर अच्छा हुआ है। कंप्लीट एनसीईआरटी बेस्ड हमने इस पेपर को डिजाइन किया था ताकि आप लोगों की कंप्लीट एनसीईआरटी प्रैक्टिस हो सके। ठीक है, Best ऑफ लक फॉर आपके नेक्स्ट एग्जाम के लिए। जय CLC.
Hello students, myself Chandrakant Saini, team chemistry CLC Sikar. आज अपन बात कर रहे हैं Bio-Chem DTS 20 और उसमें सब्जेक्ट अपना कौन सा है, केमिस्ट्री। उसके फर्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो आपको दे रखा है arrange the following order decreasing order of their boiling point. आपको करना क्या है कि जो आपको कंपाउंड दिए गए हैं उनको क्वथनांक के घटते क्रम में अरेंज करना है। ठीक है, आपको फर्स्ट क्या दिया बेटा, एन ब्यूटेन दिया है। एन ब्यूटेन क्या होता है आपका, C S three C S two C S two C S three. ठीक है, सेकंड आपको दिया है टू मिथाइल ब्यूटेन दिया है। टू मिथाइल ब्यूटेन क्या होता है, C S three C H C S three C S two C S three. Second third आपको दिया है एन पेंटेन दिया है, तो C S three C S two C S two C S two C S three. Fourth आपको दिया बेटा टू टू डाई मिथाइल प्रोपेन दिया है, तो टू टू डाई मिथाइल प्रोपेन ये होता है आपका। ओके, इसमें आपको क्या बताना है, क्वथनांक बताना है। तो सबसे फर्स्ट तो आप ये देख लीजिए कि मॉलिक्यूलर वेट कहीं पे इंक्रीज हो रहा है क्या। तो यहाँ अपन बात करें तो ये वाला कंपाउंड अगर बात करें तो चार कार्बन का है, बाकी ये सारे कंपाउंड आपके किस, कितने कार्बन के बेटा, five carbon, five carbon and five carbon. ठीक है, दूसरी बात अपन बात करें कि अगर यहाँ अपना मॉलिक्यूलर वेट समान है, है ना, सेम है, तो फिर अपन बाद में किसकी बात करते हैं, शाखित और अशाखित की बात करते हैं, ब्रांच और अनब्रांच की। तो अपन ये देखें यहाँ कोई ब्रांच नहीं है इसमें। ठीक है, यहाँ देखें अगर इसके सरफेस एरिया की बात करें तो ये यहाँ पे क्या है, एक ब्रांच आ जाएगी। ओके, और यहाँ सरफेस एरिया इसका ये हो जाएगी, तो यहाँ ब्रांच कितनी हो जाती है, दो। तो इसमें कोई ब्रांच नहीं है, यहाँ एक ब्रांच है और यहाँ पे क्या है, दो ब्रांच है। तो जैसे जैसे ब्रांच इंक्रीज होती है, ठीक है, तो उसका सरफेस एरिया क्या होता है, कम होता है, अट्रैक्शन फोर्स कम हो जाता है और बॉन्ड इजीली क्या होते हैं, टूट जाते हैं। तो बॉइलिंग पॉइंट क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो यहाँ सबसे ज्यादा जो होगा वो किसका होगा बेटा, सी का। ठीक है, फिर बाद में किसका होगा बेटा, अपने पास बी का। तो सबसे ज्यादा सी, फिर बी, फिर किसका होगा बेटा, डी। और डी से कम होगा क्योंकि इसका तो मॉलिक्यूलर वेट कम है, तो डी से कम होगा ए का। तो आंसर आएगा अपना C B D A. C B D A कौन सा है बेटा, फोर्थ आंसर है। ठीक है, ऑप्शन फोर्थ अपना क्या है, राइट है। ठीक है, नेक्स्ट चलें बेटा, नेक्स्ट की बात करें चले, आपको दिया है निम्नलिखित हाइड्रोजन हैलाइडों को उनकी प्रोपीन के साथ घटती क्रियाशीलता क्रम में व्यवस्थित कीजिए। प्रोपीन के साथ, ठीक है, हाइड्रोजन हैलाइड को दिया है और अपने को रिएक्शन बतानी है किसके साथ, प्रोपीन के साथ। ओके, और हाइड्रोजन हैलाइड ये अगर इसकी रिएक्शन करवाते हैं तो अपने क्या बनता है, आइसोप्रोपाइल हैलाइड बनता है। इस रिएक्शन में आपसे इसकी रिएक्टिविटी पूछी है, ध्यान रखना क्या पूछा है, रिएक्टिविटी। तो रिएक्टिविटी तो हाइड्रोजन वाला ये एच और एक्स का बॉन्ड जित इजी वे जितना ब्रेक होगा उसकी रिएक्टिविटी क्या होगी, ज्यादा होगी, ठीक है। तो एच और एक्स, तो यहाँ पे आपको क्या दिया है, आई दिया है एक, एक क्या दिया है, बी आर दिया है, और एक आपको क्या दिया है, सी एल दिया है, ठीक है। तो इसमें से कौन सा बॉन्ड इजी वे ब्रेक होगा, तो आपको पता है कि यहाँ इलेक्ट्रोनेगेटिव डिफरेंस क्या है, ज्यादा है, तो ये बॉन्ड क्या हो जाएगा, इजी, क्योंकि आई की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होती है बेटा, कम होती है compare to other halogen atom, bromine, chlorine. यहाँ इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्लोरीन की क्या है बेटा, ज्यादा है, तो बॉन्ड क्या है, स्ट्रॉन्ग है, तो ये इजी वे ब्रेक नहीं होगा, ये इजी वे ब्रेक होगा, और आई सबसे इजी वे ब्रेक होगा। तो रिएक्टिविटी किसकी ज्यादा हो जाएगी, एच आई फिर लेस, एच बी आर फिर लेस में क्या चाहेगा, एच सी एल, ठीक है। तो ऑप्शन आपका कौन सा राइट होगा, थर्ड राइट होगा। चले बेटा नेक्स्ट, चले नेक्स्ट दिया है संचालन के निम्न क्रम का अंतिम उत्पाद क्या है। आपको दिया what is the end product of following sequence. End product calcium carbide दिया है और कैल्शियम कार्बाइड की वाटर के साथ रिएक्शन करवा रहा है, ठीक है। आपको भी ध्यान है कैल्शियम कार्बाइड की वाटर के साथ रिएक्शन करवाते हैं तो इसके कितने मॉलिक्यूल बेटा काम आएंगे, दो। इसको ब्रेक करोगे ये पॉजिटिव ये नेगेटिव, ये पॉजिटिव ये नेगेटिव, ठीक है। ये बॉन्ड बनेगा कैल्शियम के साथ, ये बनाएगा, तो ये तो बन गया बेटा सी टू एस टू, मतलब जिसको अपन क्या बोलते हैं, एसिटिलीन, और प्लस साथ में क्या जाएगा, सी ए ओ एच का होल ट्वाइस, राइट, ठीक है। और फिर अपन क्या करवा रहे हैं, डाइल्यूट एच टू एस ओ फोर के साथ मरकरी आयन की प्रेजेंस में, और डाइल्यूट एच टू एस ओ फोर के साथ रिएक्शन करवा रहे हैं, यही है वही। आपको अटैक किसका करवाना है, वाटर का अटैक करवाना है, पाई बॉन्ड ब्रेक करोगे किसका, यहाँ एसिटिलीन का, तो यहाँ बॉन्ड ब्रेक करोगे तो एक पे पॉजिटिव एक पे नेगेटिव, ओके। यहाँ एच पॉजिटिव होता है, OH नेगेटिव होता है, अटैक करवा दीजिए, क्या बनेगा, एक पे तो H का अटैक हो जाएगा, ये तो बन जाएगा आपका क्या, सी एस टू, ठीक है, और एक पे किसका अटैक हो जाएगा, OH का अटैक हो जाएगा, तो यहाँ OH का अटैक करवा दीजिए।
ओके, ये आपका पॉजिटिव है तो इस पे नेगेटिव अटैक करा तो ये बनेगा C H two double bond C H और इस पे ओ एच का, राइट, ये बनेगा। फिर इसमें आप रीअरेंजमेंट करवा दीजिए, रीअरेंजमेंट, रीअरेंजमेंट कराओगे, ये बॉन्ड आप यहाँ दे देना, एच को ब्रेक करके यहाँ दे देना, यही होगा, ठीक है। तो क्या बनेगा बेटा, C S three C H O, acetaldehyde बनेगा। क्या बनेगा बेटा, एसेटल्डिहाइड बनेगा। तो आपका कंपाउंड होगा कौन सा, सेकंड आंसर सेकंड सही होगा बेटा, C S three C H O बनेगा। नेक्स्ट आपको दिया है which one of the following compound would have the highest heat of hydrogenation. Heat of hydrogenation पूछा है आपसे, एच ओ एच पूछा है, ये ध्यान रखना। हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन क्या होता है बेटा, हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन वो स्टेबिलिटी के, अल्कीन की stability of, stability of alkene, alkene के स्थायित्व के क्या होता है, व्युत्क्रमानुपाती होता है, ठीक है। और ये डायरेक्ट प्रोपोर्शनल होता है बेटा, स्टेबिलिटी डायरेक्ट प्रोपोर्शनल क्या होती है किसके, number of alpha hydrogen, number of alpha hydrogen. तो कहने का मतलब जिसमें अल्फा हाइड्रोजन ज्यादा है उसका स्थायित्व ज्यादा है, और जिसका स्थायित्व स्टेबिलिटी ज्यादा है उसकी हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन क्या होगी बेटा, कम होगी। तो अल्फा हाइड्रोजन काउंट कर लीजिए, अल्फा हाइड्रोजन काउंट करें तो बेटा देखो यहाँ इसको ओपन करके लिखें तो तीन और दो ये रहे तो कितने हो गए छह, यहाँ भी आपके मिथाइल दो रखे तो छह हाइड्रोजन यहाँ, टोटल कितने हो गए छह प्लस छह बारह, किसमें, फोर्थ नंबर में। थ्री नंबर में देखें तो तीन ये रहे बेटा और तीन इसमें ये रहे, कितने हो गए छह। यहाँ बात करें तो कितने हो गए बेटा, ये अल्फा हो गया तो दो अल्फा, और यहाँ बात करें तो जीरो अल्फा, ठीक है। फोर्थ ऑप्शन में कितने अल्फा, बारह, थर्ड में कितने सिक्स, यहाँ बात करें टू, यहाँ बात करें जीरो अल्फा, तो जीरो अल्फा किसमें है आपके एथीन में है, फर्स्ट ऑप्शन में। तो जहां अल्फा हाइड्रोजन कम है उसकी हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन भी क्या होगी बेटा, ज्यादा होगी, ठीक है। तो आंसर आपका क्या होगा, फर्स्ट आंसर होगा, ध्यान रखना आंसर कौन सा होगा, फर्स्ट आंसर होगा। नेक्स्ट चले बेटा, फिर आपको फिफ्थ क्वेश्चन दे रखा है, थ्री मेथिल टू पेंटीन पर एच ओ सी एल की रिएक्शन करवानी है, थ्री मेथिल टू पेंटीन, तो C S three C H double bond C C S three C S two C S three ये दिया है, और इस पे रिएक्शन किसकी करवानी है, H O C L, H O C L, H O C L का जब आयनाइजेशन करते हो तो सी एल प्लस होता है और ओ एच क्या होता है, माइनस होता है। ठीक है, आपको बॉन्ड ट्रांसफर करोगे तो इस पे प्लस इफेक्ट लगेगा, बॉन्ड किधर जाएगा बेटा, इस साइड जाएगा आपके, ये क्या बनेगा पॉजिटिव, ये क्या बनेगा कार्बन आपका नेगेटिव बनेगा, राइट। अब आपको अटैक करवाना है, क्या करवाना है, अटैक। तो सी एल बोलो कहाँ अटैक करेगा, सी एल प्लस किस पे अटैक करेगा, इस कार्बन पे। ओ एच कहाँ अटैक करेगा, आपके इस कार्बन पे। क्या बनेगा बेटा, C S three C H, यहाँ किसका अटैक होगा, माइनस है, माइनस पे सी एल पॉजिटिव का अटैक होगा, फिर सिंगल बॉन्ड सी, यहाँ किसका अटैक होगा, ओ एच का, पहले से क्या है सी एस थ्री है, सी एस टू और सी एस थ्री, ये आपका आंसर बनेगा। ठीक है, देखिए आंसर कौन सा है इसमें, फर्स्ट आंसर नहीं होगा, इसमें एक ही कार्बन पे ओ एच सी एल है, नहीं होगा। यहाँ पे देखो सी एच पे किसका अटैक हो रहा है, सी एल का, और यहाँ ओ एच का अटैक हो रहा है कार्बन पे, और ये सी एस थ्री। आपका आंसर क्या होगा, थर्ड राइट होगा। आंसर कौन सा राइट होगा बेटा, थर्ड राइट होगा। ठीक है, नेक्स्ट चले चले आपको दिया है कि एन ब्यूटेन का क्लोरीनीकरण करवाते हैं तो कितने मोनोक्लोरोब्यूटेन प्राप्त होते हैं। एन ब्यूटेन दिया है, एन ब्यूटेन आपका क्या होता है, ये लीजिए, ठीक है, क्लोरीन से रिएक्शन करवानी है, ओके, वही सनलाइट की प्रेजेंस में रिएक्शन होती है। तो जब क्लोरीन से रिएक्शन करवाओगे बेटा, तो क्लोरीन से रिएक्शन कराओगे तो कौन सी रिएक्शन होगी, सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होगी। तो जितने इसके हाइड्रोजन, डिफरेंट टाइप के हाइड्रोजन है, वो आप क्या कर दो, रिमूव कर दो। तो यहाँ से हाइड्रोजन कहाँ से रिप्लेस हो सकते हैं, आपका ये हाइड्रोजन रिप्लेस हो सकता है, ये हाइड्रोजन रिप्लेस हो सकता है, ये और ये दोनों क्या है, सेम है, ध्यान रखना। और ये और ये दोनों क्या है, सेम है। ये दोनों वन डिग्री हाइड्रोजन है, ये दोनों आपके टू डिग्री हाइड्रोजन है। ठीक है, तो दो कंपाउंड बनेंगे आपके, एक तो क्या बनेगा C S three C S two C S two C S two C L, first ये बनेगा। सेकंड क्या बनेगा, C S three C H two C H C L और ये सी एस थ्री। ठीक है, यहां से हटाओगे तो वन क्लोरोब्यूटेन बनेगा, यहां से हटाओगे तो टू क्लोरोब्यूटेन बनेगा, वापस यहां से हटाओगे टू क्लोरोब्यूटेन बनेगा, यहां से हटाओगे तो वन क्लोरोब्यूटेन बनेगा, राइट। तो उन दोनों का सेम बनेगा। तो कितने कंपाउंड बनते हैं, दो बनते हैं, बट आपको यहां दिया है त्रिविम समावयवी सहित, यानी आपको इसमें स्टीरियो आइसोमर भी देखने हैं। और स्टीरियो आइसोमर के लिए आप क्या करोगे, या तो डबल बॉन्ड देख लो या बाद में, क्योंकि स्टीरियो आइसोमर में दो ही मिलते हैं, या तो ज्योमेट्रिकल या ऑप्टिकल। तो उसके लिए डबल, ज्योमेट्रिकल के लिए डबल बॉन्ड देखिए है क्या, नहीं है। ऑप्टिकल के लिए देखो कायरल कार्बन है क्या, ऑप्टिकल के लिए कायरल कार्बन है क्या, तो इसमें कोई कायरल सेंटर नहीं है। ठीक है, इसमें आपका ये जो वाला सेंटर है ये कौन सा है, कायरल सेंटर है, ध्यान रखना कौन सा है, कायरल सेंटर, ये वाला।
ये सेंटर आपके कायरल सेंटर है, और कायरल सेंटर है तो इसके कितने बन जाएंगे बेटा, एक तो ये खुद ही है और एक इसकी मिरर इमेज बन जाएगी, एक इसकी क्या बन जाएगी, यहाँ मिरर इमेज बन जाएगी। तो कितने कंपाउंड बनेंगे, एक, दो और ये थर्ड, तीन। तो टोटल कितने बनेंगे, तीन बनेंगे। तो आंसर क्या होगा, थर्ड होगा बेटा, ध्यान। ओके नेक्स्ट चलें, चले नेक्स्ट दिया है कि जब टू मेथिल हेक्सेन को, टू मेथिल हेक्सेन कौन सा होता है, ये होता है बेटा C S three C S two C S two C S two C H, ये तो हेक्सेन हुआ, और हेक्सेन पे यहाँ पे क्या लगा दिया, टू पे मिथाइल लगा दिया, तो टू मिथाइल हेक्सेन हो गया। अब इसकी रिएक्शन करवा रहा है, एक बात ध्यान रखना, 500 डिग्री सेंटीग्रेड लिख दो या बाद में 776 केल्विन लिख दो, बात एक ही है, ठीक है। और इस पे किसके, C R two O three की प्रेजेंस में, M O two O three की प्रेजेंस में, ए आर टू ओ थ्री की प्रेजेंस में, इनकी प्रेजेंस में अगर रिएक्शन होती है, ठीक है, तो क्या बनेगा बेटा, पहले तो साइक्लाइजेशन होगा, यहाँ से हाइड्रोजन रिमूव कर दो, यहाँ से, तो इन दोनों के बीच में क्या बन जाएगा, बॉन्ड बन जाएगा, यहाँ बॉन्ड बन जाएगा। ओके, तो साइक्लाइजेशन होता है। तो कितने हाइड्रोजन रिमूव होते हैं बेटा, टू हाइड्रोजन रिमूव हुए। फिर बाद में सबका क्या होगा, एक एक हाइड्रोजन रिप्लेस होगा यहाँ से। ओके, तो जैसे इनके पास क्या आएगा, यहाँ सबके पास अनपेड इलेक्ट्रॉन आएगा। ओके, ये अनपेड इलेक्ट्रॉन इसके साथ बॉन्ड बना लेगा, ये इसके साथ बॉन्ड बनाएगा, ये इसके साथ बॉन्ड बनाएगा। तो अपनी स्ट्रक्चर क्या बनेगी, अपनी स्ट्रक्चर बनेगी सी एच सी एच, पहले तो साइक्लाइजेशन करवा देते हैं डबल बॉन्ड और साथ में एरोमेटिक, ये लीजिए। ओके, और ये स्ट्रक्चर किसकी आप देखिए, टोलुइन की। किसकी है बेटा, टोलुइन। तो टोलुइन बनती है, क्या बनती है, टोलुइन बनती है। अरे अगर एन हेक्सेन होती तो बेंजीन बनती, और टू मिथाइल हेक्सेन दिया है तो आपके क्या बन गया, ध्यान रखना टोलुइन का निर्माण होता है, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, परिवर्तन के लिए आवश्यक है, the reagent needed for converting, परिवर्तन के लिए आवश्यक अभिकर्मक है। क्या दिया आपको, आपको दिया है अल्काइन दी है, और उससे आपसे पूछा है कि कौन सी अल्काइन बन रही है, ट्रांस बन रही है। ध्यान रखना कौन सी अल्काइन है, एल्कीन है, ट्रांस अल्कीन है। एल्काइन का रिडक्शन हो रहा है और ट्रांस अल्कीन बन रही है। अब आपसे ये पूछा है कि इसके लिए रिएजेंट पूछा है कि कौन सा रिएजेंट, तो अगर आप उत्प्रेरकीय हाइड्रोजनीकरण करवाते हो, ये ध्यान रखना आंसर नहीं है अभी ये, अगर आप उत्प्रेरकीय हाइड्रोजनीकरण करवाते हो, ओके, तो उत्प्रेरकीय हाइड्रोजनीकरण करवाने पर सिस और ट्रांस नहीं बनते, रिडक्शन हो जाएगा बट सिस और ट्रांस नहीं बनते, तो ये नहीं होगा। ओके, आपको एच टू और लिंडलार दिया है, एच टू और लिंडलार, लिंडलार होता है आपका पैलेडियम पीडी के साथ बी एस ओ फोर होता है। ओके, इसकी प्रेजेंस में करवाते हो तो सिस बनती है, आपको ध्यान हो कौन सी बनती है, सिस बनती है। आपके सोडियम और अमोनिया की प्रेजेंस में करवाते हैं तो कौन सी बनती है, आपको याद है, ट्रांस बनती है। और लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड से रिडक्शन होकर अल्केन बन जाएगी, है ना, इससे सिस और ट्रांस नहीं बनती। तो सिस तो बनती है आपके, ये दो तो होंगे नहीं। अब इस वाले से क्या बनती है, सिस बनती है। आपको देखनी कौन सी है, ट्रांस दी है, तो ट्रांस आपके बनेगी सोडियम और अमोनिया से। सोडियम और लिक्विड अमोनिया आपका आंसर होगा। आंसर क्या होगा, थर्ड। आंसर क्या होगा बेटा, थर्ड होगा। ठीक है, चले नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है आपके, प्रोपाइन के जलयोजन के परिणाम स्वरूप मुख्य उत्पाद का निर्माण होता है। The hydration of propyne result in formation of major product. तो प्रोपाइन का करवाना है, प्रोपाइन आपका क्या है, C S three C triple bond C, और अपने को क्या करवाना है, हाइड्रेशन करवाना है। वही मरकरी आयन की प्रेजेंस में होता है, आपको पता है। बॉन्ड ट्रांसफर करोगे, नेगेटिव पॉजिटिव, यहाँ प्लस और ओ एच, ये होगा। तो H का टेक कार्बन पे, OH का टेक सी एच, सी पे, तो बन जाएगा सी एस थ्री सी, यहाँ क्या होगा बेटा, ओ एच, ये डबल बॉन्ड, और ये क्या हो जाएगा सी एस टू। ठीक है, बॉन्ड इधर ट्रांसफर कर दो, एच को इधर ले आओ, क्या बन जाएगा C S three C double bond O C S three, क्या बनेगा, एसीटोन बनेगा। ध्यान रखना, इसका नाम क्या होता है, एसीटोन। क्या नाम होता है, एसीटोन। तो क्या बनेगा बेटा, एसीटोन बनेगा। ठीक है, आंसर क्या होगा, एसीटोन। प्रोपेनॉल नहीं बनता, प्रोपेन नहीं बनता, प्रोपीन नहीं बनता, इससे एल्डिहाइड और कीटोन बनते हैं। ठीक है, कार्बोनिल कंपाउंड बनते हैं। ओके, आपको नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, बेंजीन पे दिया C S two C H double bond C S two दिया है और एच सी एल के साथ रिएक्शन दिया और आपसे पूछा है मेजर प्रोडक्ट, क्या पूछा है, मेजर प्रोडक्ट पूछा है। तो आप एक काम करो, बॉन्ड ट्रांसफर करो, ये लीजिए, ये पॉजिटिव और ये नेगेटिव, ठीक है। बट ये कार्बोकैटायन बना, ये कार्बोकैटायन क्या है, लेस स्टेबल है कंपेयर टू, अगर यहाँ से हाइड्रोजन शिफ्टिंग कर दे, ये हाइड्रोजन इस पे ले आओ, ले आओगे तो आपका ये वाला क्या बन जाएगा, कार्बोकैटायन बन जाएगा। और ये जो कार्बोकैटायन बना ये इसके साथ क्या कर लेगा, रेजोनेंस कर लेगा। क्या करेगा, रेजोनेंस। तो यहाँ दो कार्बोकैटायन बनते हैं भाई, इधर हाइड्रोजन शिफ्टिंग करोगे तो ये बन जाएगा, वरना ये बनता है, ठीक है। ये लेस स्टेबल होता है इसलिए अपन हाइड्रोजन शिफ्टिंग करवाते हैं और ये कार्बोकैटायन बनाते हैं। तो अपने वाला जो कार्बोकैटायन स्टेबल होगा वो आपका ये हो जाएगा सी एच, ये हो गया सी एच टू, और इस पे आपका ये जो नेगेटिव है इस पे किसका अटैक हो जाएगा बेटा, एच का अटैक हो जाएगा। इसको ब्रेक करोगे एच प्लस और सी एल, तो ये हो जाएगा आपका सी एच थ्री, ये बनता है। और अब सी एल का अटैक किस पे होगा, इस कार्बोकैटायन पे, तो इस कार्बोकैटायन पे होगा तो प्रोडक्ट आपका जो बनेगा, नहीं ये नहीं बनेगा, ये भी नहीं बनेगा। कहाँ, सी एच पे किसका अटैक होना चाहिए, सी एल का, तो ये आपका प्रोडक्ट राइट है, तो ये भी नहीं बनेगा। तो ऑप्शन आपका कौन सा हो जाएगा, थर्ड आंसर आपका क्या होगा, सही होगा, ठीक है। ध्यान रखना बेंजीन से जुड़ने वाला कार्बन कार्बोकैटायन में चेंज होता है, किस लिए, स्टेबिलिटी के लिए, ठीक है, वो ज्यादा स्टेबल होगा कंपेयर टू, क्योंकि उसमें रेजोनेंस हो रहा है, उसमें रेजोनेंस नहीं होगा, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा बेटा, थर्ड राइट होगा। चले नेक्स्ट, ओके, आपको एक कंपाउंड दिया है, कंपाउंड में कह रहा है identify the position where electrophilic aromatic substitution. ये कह रहा है कि आपको एक कंपाउंड दिया, वहां पे इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन कहाँ होनी चाहिए, कहाँ होगी, पॉसिबिलिटी कहाँ है जहां सर्वाधिक होती है। तो आपको जो कंपाउंड दिया है ऊपर वाला, इसमें जब आप रेजोनेंस करवाओगे तो रेजोनेंस करवाते हो तो ये इलेक्ट्रॉन देगा बेंजीन को, और बेंजीन को देगा तो ऑर्थो और पैरा पोजीशन पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी क्या हो जाती है, ज्यादा हो जाती है। आपको पता हो ये ग्रुप कौन सा हो जाता है, ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग है, ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग है। तो ऑर्थो और पैरा पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा हो जाएगी, बट ऑर्थो पे पहले से आपको यहाँ एक ग्रुप दे रखा है तो ऑर्थो पे अटैक होगा नहीं, तो इसके कहाँ पैरा पे अटैक होगा, और पैरा पोजीशन कौन सी होती है, ये वाली। तो पॉसिबिलिटी कहाँ है, बी पे। और वैसे भी आपसे ए में और सी, ए बी सी में पूछा है, तो ए पे क्योंकि मेटा पोजीशन पे नहीं होगा, सी भी आपका मेटा पोजीशन पे नहीं होगा, तो पॉसिबिलिटी ज्यादा क्या हाँ बेटा बी पे, ठीक है। तो आपका आंसर क्या होगा, बी राइट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट चलें, नेक्स्ट आ जाए आगे का आपको कि the function of anhydrous AlCl3 in the Friedel Craft reaction. कह रहा है कि फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया में AlCl3 का काम क्या होता है, ठीक है। आपकी फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन ये होती है, जैसे मान लीजिए बेंजीन दिया और बेंजीन की रिएक्शन आपने CH3Cl के साथ करवाई, presence of the AlCl3 anhydrous, Presence of the anhydrous AlCl3। अब इसका एनहाइड्रस AlCl3 पहले किसके साथ रिएक्शन करेगा भाई? एज ए किसका काम करता है? लेविस एसिड का। किसका काम करता है बेटा? लेविस एसिड का। तो ये Cl यहां से ये बॉन्ड आप इसको दोगे तो ये क्या बन जाता है बेटा? इसकी बात करें, इन दोनों की बात करें, पहले इन दो की रिएक्शन करवा रहे हैं, तो इन दो की रिएक्शन से ये बॉन्ड आपने ट्रांसफर किया किसको? AlCl3 को, तो आपका बन गया CH3, ये बन जाएगा CH3 positive plus क्या बनेगा बेटा? AlCl4 negative बनेगा। और अब इलेक्ट्रोफाइल का अटैक होगा जाके कहां पे? बेंजीन पे, ठीक है। तो ये देखो ये क्या बनाता है बेटा? इलेक्ट्रोफाइल बनाता है। तो आप कहोगे सर जल का अवशोषण, एब्जॉर्ब वाटर नहीं, एब्जॉर्ब HCl नहीं, टू प्रोड्यूस इलेक्ट्रोफाइल, इलेक्ट्रॉन स्नेही का उत्पादन होता है जी, यही आपका राइट आंसर है। टू प्रोड्यूस न्यूक्लियोफाइल नहीं, ये न्यूक्लियोफाइल को प्रोड्यूस नहीं करता, किसको प्रोड्यूस कर रहा है? सी एस थ्री प्लस, आपके इलेक्ट्रॉन स्नेही का उत्पादन कर रहा है। तो AlCl3 का काम, ठीक है। चले नेक्स्ट, अच्छा क्वेश्चन है, आपसे पूछा है एल्किनों की HX के प्रति क्रियाशीलता का घटता क्रम क्या है? HX के प्रति एल्किन दिया है। अब एक चीज ध्यान रखना, आपके यहाँ पे देखो एक एल्किन ये स्टाइरिन दे रखी है, ठीक है, इस पे यहाँ पे क्या दे रखा है आपको? आइसोप्रोपिल दे रखा है, यहाँ पे इथाइल दे रखा है, यहाँ पे आपको टर्सीब्यूटाइल दे रखा है और यहाँ आपको मिथाइल दे रखा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर इसमें सॉरी इसी में चलते हैं, ऑप्शन चारों हो गए क्या? चलो ठीक है, चारों इसमें कोई दिक्कत नहीं। आपको चार चीजें दे रखी है। अब यहां ध्यान रखना, आप बॉन्ड ट्रांसफर करोगे, ये लीजिए, ये बॉन्ड ट्रांसफर किया, ये नेगेटिव आया, इस कार्बन पे क्या आया? पॉजिटिव आया, ठीक है। ये पॉजिटिव जितना ज्यादा स्टेबल होगा, पॉजिटिव जितना ज्यादा स्टेबल होगा, ठीक है, उसकी रिएक्टिविटी उतनी ज्यादा होगी। और स्टेबिलिटी कौन देगा इसको? रेजोनेंस। और इसमें साथ में क्या है, आपको ग्रुप दे रखे हैं, तो इन ग्रुप में आपको देखना है, क्यों? क्योंकि आपके सी एस थ्री दे रखा है, तो यहाँ अल्फा हाइड्रोजन है और अल्फा हाइड्रोजन है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? हाइपर कॉन्जुगेशन हो जाएगा साथ में, क्या हो जाएगा बेटा? Hyper conjugation. Okay, तो आप ये देखिए किसके पास अल्फा हाइड्रोजन ज्यादा है, जिसके पास अल्फा हाइड्रोजन ज्यादा है उसमें हाइपर कॉन्जुगेशन, रेजोनेंस ज्यादा होगा, अति संयुग्मी संरचनाएं ज्यादा बनेगी और स्टेबिलिटी भी क्या होगी? ज्यादा होगी, क्योंकि अल्फा हाइड्रोजन जितने ज्यादा है संरचनाएं, रेजोनेंस स्ट्रक्चर उतनी ही क्या होगी? अधिक होगी, और स्टेबिलिटी भी ज्यादा होगी, तो कंपाउंड की रिएक्टिविटी क्या हो जाएगी? ज्यादा होगी, जो कार्बोकैटायन को क्या करे? स्टेबल करे। तो फर्स्ट इसकी बात करें अपन, तो यहां आपको दे रखा है, ये आपको दे रखा है सी एस थ्री, ये सी एच और ये सी एस थ्री, तो यहाँ अल्फा हाइड्रोजन कितने?
कलर चेंज कर लेते हैं। ये सी एच है बेटा, तो यहाँ अल्फा हाइड्रोजन कितना है बोलो, एक अल्फा हाइड्रोजन है, ठीक है। यहाँ अल्फा हाइड्रोजन कितने हैं, दो अल्फा हाइड्रोजन है। यहाँ अल्फा हाइड्रोजन कितने हैं, जीरो अल्फा हाइड्रोजन है, जीरो जीरो। यहाँ अल्फा हाइड्रोजन कितने हैं, तीन अल्फा हाइड्रोजन है। तो रेजोनेंस स्ट्रक्चर ज्यादा कहाँ बनेगी, तीन अल्फा हाइड्रोजन पे, ठीक है। तो आपका ये वाला जो होगा ये तो फर्स्ट नंबर पे होगा, ये बाद में सेकंड नंबर पे होगा, ये थर्ड नंबर पे होगा और ये फोर्थ नंबर पे होगा, ध्यान रखना। तो इसमें देखो सी एच थ्री, तीन अल्फा हाइड्रोजन, दो alpha hydrogen, zero alpha hydrogen, one, गलत हो गया। इसमें देखो तीन अल्फा हाइड्रोजन, दो अल्फा हाइड्रोजन, एक अल्फा हाइड्रोजन और जीरो अल्फा हाइड्रोजन, ये तीन दो एक जीरो, ये सही हो गया। ऑप्शन नंबर थ्री क्या हो गया, सही हो गया। यहां देख लीजिए एक दो जीरो तीन, गलत हो गया, ठीक है। आपको घटता ऑर्डर दे रखा है, ध्यान रखना, डिक्रीजिंग ऑर्डर है। यहाँ जीरो है, यहाँ एक है, यहाँ दो है, यहाँ तीन है, ठीक है, ये भी गलत हो गया। ओके, तो तीनों गलत होते हैं आपका, यह भी गलत है, ये भी गलत है, ये भी गलत है। आपका राइट कौन सा है, ये वाला ऑप्शन क्या होगा, थर्ड राइट होगा, ध्यान रखना। यहाँ रेजोनेंस ज्यादा होगा, यहाँ कम होगा, यहाँ कम होगा, यहाँ और भी कम होगा। चलें नेक्स्ट। ओके, ये क्वेश्चन हो गया अपना। नेक्स्ट की बात करें, नेक्स्ट आपको दिया है कि gammexane is obtained from benzene. Gammexane प्राप्त करना अपने को बेंजीन से, ठीक है। तो ये बेंजीन और इसकी रिएक्शन करवानी है अपने को Cl2 के साथ सनलाइट की प्रेजेंस में। ओके, सनलाइट की प्रेजेंस में क्या होता है, इसके पाई बॉन्ड ब्रेक होते हैं बेटा। ये क्या होते हैं, पाई बॉन्ड ब्रेक होते हैं, केवल पाई बॉन्ड, ठीक है, ध्यान रखना, केवल पाई बॉन्ड ब्रेक हो गया। ये ब्रेक होगा, ये ब्रेक होगा, ये ब्रेक होगा, ठीक है। इसके पास इलेक्ट्रॉन आएगा, तो टोटल कितने, छह Cl काम आते हैं। और इन पे यहाँ Cl का अटैक होगा, Cl bond बनाएगा, Cl bond बनाएगा, Cl free, free radical mechanism. Okay, ठीक है, ये बनता आपका गेमेक्सन, इसी का नाम होता है, ये बन जाएगी स्ट्रक्चर। पाई बॉन्ड की ब्रेकिंग होती है, एडिशन रिएक्शन है, ये ध्यान रखना, कौन सी रिएक्शन है, एडिशन रिएक्शन है। फॉर्मूला आपका C six H six C L six, इसी को अपन गेमेक्सन बोलते हैं।
छह कार्बन छह हाइड्रोजन छह क्लोरीन है, तो इसको छह सौ छियासठ भी बोलते हैं, इसे लिंडेन भी बोलते हैं, आपको याद हो तो। और ये सब क्या है, कीटनाशक ही है, ये सभी एक ही कंपाउंड के नाम है और ये कीटनाशक का काम करता है, कीटनाशी है, ध्यान रखना। कौन, गेमेक्सन आपका, ठीक है। तो आंसर क्या होगा, आपने क्या करवाया, सनलाइट की प्रेजेंस में, और किससे रिएक्शन कराई, सी एल टू से। तो Fe की उपस्थिति में बी are to नहीं होगा, तीव्र प्रकाश में C L two, C L two in intensive light, तीव्र प्रकाश में सी एल टू राइट होगा। निर्जल A L C L three की उपस्थिति में ये नहीं होगा, ये भी नहीं होगा। ओके चले, तो ऑप्शन सेकंड आपका क्या होगा, राइट होगा। चले फिफ्टीन नंबर का आपका क्वेश्चन है बेटा, नाइट्रिक अम्ल व सल्फ्यूरिक अम्ल द्वारा बेंजीन का नाइट्रीकरण है। ये कह रहा है nitration of benzene by nitric acid and sulphuric acid, ठीक है। तो बेंजीन का नाइट्रीकरण करवाते हैं H N O three plus H two S O four से करवाते हैं, और जब इनकी रिएक्शन करवाते हैं तो बेटा ये ब्रेकिंग होती है किसमें, एन ओ टू और O H, N O two plus होता है, ओ एच माइनस होता है। एच टू एस ओ फोर की करते हैं तो एच और H S O four, H plus और H S O four minus होता है, तो इसमें बनता आपका ध्यान रखना एन ओ टू प्लस बनता है, ठीक है, एच टू ओ बन जाता है और एच एस ओ फोर बनता है। ये जो इलेक्ट्रोफाइल बनता है, इस इलेक्ट्रोफाइल का अटैक होता है बेंजीन पे, और बेंजीन से यहाँ से क्या ब्रेक होता है, एच प्लस, ठीक है। तो एच प्लस ब्रेक होगा तो यहाँ क्या बनेगा, एनायन बनेगा, और इसका अटैक होता है यहाँ, ठीक है, तो क्या बनता है आपका, नाइट्रोबेंजीन बनता है। अभी रिएक्शन पूछा, देखो यहाँ से क्या गया, एच गया, और किसका अटैक हुआ, एनओ टू का, ठीक है, और एनओ टू आपका क्या है, इलेक्ट्रोफाइल। तो कह रहा है इलेक्ट्रॉन्स नहीं प्रतिस्थापन है, बिल्कुल सही बात है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स नहीं से इलेक्ट्रॉन्स नहीं का क्या हो रहा है, प्रतिस्थापन हो रहा है। तो आपका फर्स्ट आंसर क्या है, सही। ये कह रहा है इलेक्ट्रॉन्स नहीं का योगात्मक नहीं, एच जा रहा है और एनओ टू का अटैक हो रहा है, नाभिक नहीं, नहीं, मुक्त मूलक प्रतिस्थापन नहीं, आपका फर्स्ट आंसर क्या होगा, राइट होगा, ठीक है। नेक्स्ट आपसे आपको क्वेश्चन दिया है hydrocarbon C N H two N plus two के पूर्ण दहन के लिए आपको एल्केन दिए, ध्यान रखना यहाँ पे जो दिया है ये हाइड्रोकार्बन दिया है, यहाँ जो हाइड्रोकार्बन दिया है C N H two N plus two दिया है, ठीक है, तो ले लेते हैं C N H two N plus two, और इसका क्या करना है बेटा, कॉम्बिनेशन दिया, कॉम्बिनेशन मतलब ऑक्सीजन की प्रेजेंस में जलाना, ये लीजिए ऑक्सीजन की प्रेजेंस में क्या होता है, जलाना। ऑक्सीजन की प्रेजेंस में जलाते हो कॉम्बिनेशन बोलते हो, ऑक्सीजन की एब्सेंस में जलाते हो, ठीक है, क्रैकिंग बोलते हो, भंजन बोलते हो, ठीक है। तो आपके ये दिया मैंने C N H two N को आप क्या कर रहे हो, हाइड्रोकार्बन को ऑक्सीजन की प्रेजेंस में दहन करवा रहे हैं, और दहन करवाते हैं तो आपको पता है इसमें दो ही प्रकार के एलिमेंट्स है, एक कार्बन है और एक हाइड्रोजन है। तो कार्बन ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करके क्या बनाएगा, सी ओ टू बनाएगा।
हाइड्रोजन की ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन होगी बेटा, क्या बनेगा, H two O बनेगा। अब बैलेंस करिए, यहाँ पे देखो कितने हैं कार्बन, कितने एन, तो यहाँ आप एन लगा दो, राइट, ओके। यहाँ हाइड्रोजन कितने, टू एन प्लस टू, यहाँ हाइड्रोजन कितने बेटा देखो टू, टू है, और एन प्लस वन को अगर टू से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आ जाएगा, टू एन प्लस टू आ जाएगा। तो हाइड्रोजन की संख्या यही तो आपके, देखो टू एन प्लस टू, तो टू तो यहाँ पे हाइड्रोजन है साथ में एच टू में, तो यहाँ आ जाएगा आपका, ये थोड़ा सा आगे लिख देता हूं, तो ये आ जाएगा आपका एन प्लस वन, ये आपका आ जाएगा एन, राइट। अब कार्बन बैलेंस हो गए, हाइड्रोजन बैलेंस हो गए, ऑक्सीजन बैलेंस करते हैं। ऑक्सीजन बैलेंस करते हैं तो देखो इधर ऑक्सीजन कितने आ रहे हैं बेटा, टू, एन से मल्टीप्लाई करोगे तो ये क्या हो जाएगा, टू एन। इधर ऑक्सीजन कितने आ रहे हैं बेटा, देखो यहाँ पे एन प्लस वन से ये भी तो मल्टीप्लाई होगा, तो एन प्लस वन, मेरी बात समझ रहे हो। इधर एन है, टोटल कितने टू, तो टू एन हो जाएगा। इधर ऑक्सीजन सिंगल ही है, वन से मल्टीप्लाई करोगे एन प्लस वन, और इन दोनों को जोड़ दो, इन दोनों को जोड़ोगे तो ये क्या आ जाएगा, थ्री एन प्लस वन, ठीक है, ये आपका आ गया थ्री एन प्लस वन। तो यहां आप लिखोगे, यहां पे लिख देता हूं, तो यहां लिखोगे थ्री एन प्लस वन। अब ऑक्सीजन देखो यहाँ कितने हैं, टू, तो डिवाइडेड कर दो टू से। आपसे पूछा क्या है, और टू अणुओं की संख्या पूछी है, ठीक है। तो टोटल कितने आ रहे हैं, इधर कितने आ रहे हैं, थ्री एन प्लस वन, तो थ्री एन प्लस वन। यहाँ ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल कितने हैं, एटम कितने हैं, टू, तो डिवाइडेड कर दो टू से, तो three N one plus one upon two हो जाएगा। आंसर आपका राइट ये होगा, ठीक है। ये इस तरह बैलेंस करना आपको आना चाहिए। चलो वो मिट गया, कोई दिक्कत नहीं, बट आपका आंसर राइट कौन सा होगा, थ्री एन प्लस वन। दोबारा लिख देता हूँ, C N S two N plus two, तो यहाँ जो ऑक्सीजन आ रहे थे आपके three N plus one upon two आ रहे थे, ये ध्यान रखना, और आपसे इन्हीं की संख्या पूछिए, ठीक है। चलें अपन नेक्स्ट, नेक्स्ट आपको दे रखा है which of the following gives only one brominated compound, निम्नलिखित में से कौन केवल एक ब्रोमीनीकृत यौगिक देता है, ठीक है। सबसे फर्स्ट आपको दिया है पेंटेन, पेंटेन आपकी ये होती है C S three C S two C S two C S two C S three. Reaction किससे करवाना है, ब्रोमीन से करवानी है। जैसे थोड़ी देर पहले किससे करवाई थी, सी एल टू से करवाई थी। होगा क्या, आपको हाइड्रोजन हटाने और ब्रोमीन ऐड करना है, तो हाइड्रोजन यहां से हट सकता है, यहां से हट सकता है, यहां से हट सकता है। कितने बन रहे हैं बेटा, तीन बन रहे हैं। कितने कंपाउंड बन रहे हैं, थ्री। आपसे पूछा क्या है, एक। फिर अगला क्या दिया है, टू टू डाई मेथिल प्रोपेन, सबसे करवा के देख लीजिए, पता लग जाएगा।
ओके, अगर इससे ब्रोमीन की रिएक्शन करवाओगे तो आपको पता है ये हाइड्रोजन सेम है, ये भी सेम है, ये भी सेम है, ये भी सेम है, ये भी वन डिग्री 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 है, तो सारे हाइड्रोजन इक्वल है, इक्वल है तो कहीं से भी एक हाइड्रोजन को आप रिप्लेस कर दो बन जाएगा। तो किससे कितना बनेगा, एक ही कंपाउंड बनेगा। और कौन सा कंपाउंड बनेगा, ये बन जाएगा C S three C C S three C S three C S two B R. ठीक है, एक ही कंपाउंड बनेगा, चाहे यहां से हाइड्रोजन रिप्लेस करो, चाहे यहां से करो, चाहे यहां से करो। ठीक है, थर्ड आपको दिया ब्यूटेन। ब्यूटेन आपका फॉर्मूला होता है, यहां लिख देता हूं ब्यूटेन का C S three C S two C S two C S three. ठीक है, तो इसमें भी कहां से बेटा, यहां से हट सकता है और यहां से हट सकता है, तो टोटल कितने बनते हैं, दो। फिर आपको दिया आइसोऑक्टेन। आइसोऑक्टेन में तो खूब सारे बन जाएंगे, तीन, एक कम है। ये लीजिए आइसोऑक्टेन दिया है, ये आपका आइसोऑक्टेन one two three four five six seven eight, तो इसमें तो काफी सारे बन जाएंगे, यहाँ से निकलेगा, यहाँ से निकलेगा, सारी जगह से काफी सारे कंपाउंड बन जाएंगे। तो आपसे तो यहाँ केवल क्या पूछा है, वन ब्रोमिनेटेड कंपाउंड पूछा है, और वन यहाँ थ्री बन रहे हैं, यहाँ टू बन रहे हैं, यहाँ काफी सारे बनेंगे, जितने भी छह सात जो भी बनेगा। अपने तो आंसर यही आ रहा है क्या कि यहाँ एक बनेगा, और एक ही आपसे पूछा है, तो अपना आंसर क्या होगा, two two dimethyl propane. Answer क्या होगा बेटा, two two dimethyl propane. Okay, next चले। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि एथिलीन के ओजोनी अपघटन से प्राप्त यौगिक है, किसका है, एथिलीन का, ओजोनोलाइसिस ऑफ एथिलीन। और एथिलीन आपका ये होता है C S two double bond C S two, और इसकी ओजोन से रिएक्शन करवानी है, दोनों बॉन्ड ब्रेक होंगे तो इसमें क्या बनता है बेटा, ओजोनाइड बनता है, और आपका ओजोनाइड क्या बनेगा, ये बन जाएगा। कब करवाते हो, किससे करवाते हो, ओजोन से। फिर आपको पता है इसमें ओजोनी अपघटन दिया मैंने, ठीक है, तो जिंक और एच टू ओ से करवाते हो, जिंक और एच टू ओ से कराओगे तो बॉन्ड ब्रेकिंग करोगे तो ये बॉन्ड इसके साथ जाएगा, ये बॉन्ड इसके साथ आ जाएगा, क्या बनेगा, सी एस टू के साथ कौन आ रहा है, ऑक्सीजन, तो ये बन जाएगा C S two double bond O. दूसरा भी क्या रहा है, सी एस टू ओ, तो कितने मॉलिक्यूल, दो मॉलिक्यूल आपके क्या बनता है, सी एस टू ओ। तो इसमें कौन सा है, सी एस टू ओ को अपन किस तरह लिख सकते हैं, H C S O H C H O. ठीक है, तो आंसर फर्स्ट आपका राइट होगा। अल्कोहल तो बनेगा ही नहीं, ये भी अल्कोहल है नहीं बनेगा, और ये जो बनता है, ठीक है, एसिटल्डिहाइड, वो आपका बनता है किससे, ये यहाँ नहीं बनेगा बट ये बनता है C S three C H double bond C H bond C S three, इस एल्कीन से बनेगा। ओके, तो ये भी आपका आंसर नहीं होगा। आंसर आपका कौन सा हो जाएगा बेटा, फर्स्ट राइट होगा।
फर्स्ट क्या होगा? राइट होगा। चलें आगे। तो इसमें अपने से पूछा है बेंजीन के सल्फोनीकरण में आक्रमणकारी स्पीसीज कौन सी है? आक्रमणकारी मतलब इलेक्ट्रॉन्स नहीं, उसका क्या है? तो बेंजीन का सल्फोनेशन करवाना है, और बेंजीन का सल्फोनेशन होता है आपको पता है किसके साथ? H two S O four के साथ। सल्फोनीकरण के लिए अपन क्या लेते हैं? H two S O four. तो पहले H two S O four की रिएक्शन होती है। H two S O four के दो मॉलिक्यूल रिएक्शन करके अपने बनाते हैं, एस ओ थ्री बनाते हैं, साथ में क्या बनाते हैं? हाइड्रोनियम आयन बनाते हैं, प्लस साथ में एच एस ओ फोर बनता है। ओके, तो इसमें जो आपका इलेक्ट्रॉन, जैसे आपने एच एन ओ थ्री और एच टू एस ओ फोर का करवाया था, ठीक है, तो इसमें जो आपका इलेक्ट्रोफाइल बनता है वो क्या बनता है? एस ओ थ्री बनता है। ये आपका इलेक्ट्रॉन्स नहीं है, ध्यान रखना यहाँ पे। और फिर इलेक्ट्रॉन्स नहीं का अटैक होता है कहाँ? बेंजीन पे। अब ये अटैक करेगा कहाँ करेगा? बेंजीन पे अटैक करेगा। तो आपसे यही पूछा है कि बेंजीन पर आक्रमण कौन करता है, ठीक है, अटैकिंग इलेक्ट्रोफाइल पूछा है। तो अटैकिंग इलेक्ट्रोफाइल जो आपका होगा वो क्या होगा? एस ओ थ्री होगा। ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, एच टू एस ओ फोर भी नहीं होगा। तो आंसर यहाँ आपका क्या आएगा? सेकंड आएगा, एस ओ थ्री बनेगा, ध्यान रखना। कौन बनेगा? S O three. चले नेक्स्ट चले। फिर दिया आपको फिनोल दी है, और फिनोल का आपको किसके साथ करवाया है? जिंक डस्ट के साथ करवाया है। तो phenol C six H five O H, ठीक है, और इसके जिंक के साथ करवाते हैं, तो ध्यान रखना कौन सा जिंक के साथ अगर इस हीट कर रहे हो, यसदरज पाउडर जो बोलते हैं इसका, ठीक है, जिंक पाउडर को बोलते हैं, वो यहाँ क्या करेगा, इसका रिडक्शन करेगा, ध्यान रखना, बेंजीन का, बेंजीन का रिडक्शन करेगा, तो ऑक्सीजन यहाँ से बाहर निकलेगा, किसके साथ? जिंक के साथ, तो क्या बना लेगा? जेड एन ओ प्लस फिर क्या रहता है आपका जो एच बचता है उस किसके साथ ऐड होगा? सी सिक्स एच फाइव के साथ, क्या बन जाएगा? सी सिक्स एच सिक्स, और सी सिक्स एच सिक्स किसका फॉर्मूला बेटा? बेंजीन का। तो टोलुइन नहीं बनेगा, ये नहीं बनेगा और दोनों नहीं, ठीक है, ओनली क्या बनेगा? बेंजीन बनेगा, ठीक है। चलिए बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, आपको दिया which among the following is the strongest ortho para directing group towards electrophilic addition reaction, है ना, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होता है बेटा, ध्यान रखना, एरोमेटिक है, ध्यान रखना, इलेक्ट्रोफिलिक पूरा नाम है इसका, इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक, ई एस का मतलब होता है substitution reaction, electrophilic aromatic substitution reaction, okay. तो आपको क्या बेंजीन पे, अगर बेंजीन पे अपन OH लगाएं तो ये भी क्या आता है, ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग आता है, ध्यान है आपको, लोन पेयर देगा अपना, ओके। तो ये आपका ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग, आपसे ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग ही दिया है, ये भी ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग है, ये भी ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग है, और ये भी आपका ऑर्थो पैरा, ठीक है। इसके दोनों होते हैं, माइनस आई भी होता है, प्लस आई भी होता है, दोनों होते हैं इसके, ध्यान रखना।
अपन बात करें, आपसे ये पूछा है कि इनमें प्रबलतम कौन सा है, प्रबलतम ऑर्थोपेरा पूछा है, ठीक है। F C L B R I ये जो होते हैं इनमें एक बीमारी है, अगर मान लीजिए ये बेंजीन पे जुड़े हुए हैं तो लोन पेयर तो इसके पास भी है, लोन पेयर तो ये भी दे रहा है, ठीक है, लोन पेयर ये भी दे रहा है। इस प्रभाव को अपन बोलते हैं प्लस एम, ये भी क्या है, प्लस एम इफेक्ट हो गया। बट यहाँ पे कार्बन और क्लोरीन, कार्बन और क्लोरीन में इलेक्ट्रोनेगेटिव डिफरेंस क्या है, क्लोरीन की ज्यादा है ना, तो क्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या है बेटा, ज्यादा है, और क्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है तो यहाँ इफेक्ट पड़ेगा माइनस आई, यहाँ इफेक्ट क्या पड़ेगा, माइनस आई पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ माइनस आई इफेक्ट है वो स्ट्रोंग है कंपेयर टू किसके, प्लस एम के है, तो ये भी ऑर्थोपेरा डायरेक्टिंग है, बट यहाँ माइनस आई ज्यादा लग रहा है और यहाँ माइनस आई क्या है, कम है। यहाँ स्ट्रोंग कौन सा आपका, प्लस एम स्ट्रोंग है किसके, माइनस आई के, ठीक है। तो आपसे प्रबलतम पूछा है तो आपका क्लोरीन भी नहीं होगा, ब्रोमीन भी नहीं होगा और आपका फेनिल भी। आंसर क्या हो जाएगा, OH, क्योंकि OH का प्लस एम, क्योंकि प्लस एम स्ट्रोंग होगा तभी तो वो क्या होगा, ऑर्थोपेरा होगा, ठीक है। माइनस आई से तो वैसे भी क्या होती है, बेंजीन वाले क्या होती है, डीएक्टिवेट हो जाती है। तो प्लस एम अगर स्ट्रोंग होगा तो ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग भी क्या होगा, ज्यादा होगा। तो ये आपका क्या है, प्रबलतम। तो कौन, OH आपका क्या है, प्रबलतम है, ठीक है। चलिए बात करें, आंसर आपका क्या होगा बेटा, फर्स्ट होगा। नेक्स्ट आपको दिया है मेलोनिक अम्ल को सोडा लाइम के साथ गर्म करें तो क्या, मेलोनिक अम्ल को, मेलोनिक अम्ल आपका होता है C S two C double O H C double O H, malonic अम्ल दिया है, इसको अपने को हीट करना है सोडा लाइम के साथ। सोडा लाइम का फॉर्मूला होता है बेटा N A O H plus C A O, ये होता है ना। हीट करोगे, आपको पता है ये इसके साथ हीट करने पे क्या होता है, वी कार्बोक्सिलीकरण होता है, वी कार्बोक्सिलीकरण, डी कार्बोक्सिलेशन होता है बेटा, डी कार्बोक्सिलेशन होता है। डी कार्बोक्सिलेशन में क्या होता है, CO2 बाहर निकलती है, तो यहां से आपकी क्या है, CO2 बाहर निकलेगी, CO2 बाहर निकलेगी तो H का अटैक इस पे, H इसके साथ अटैक करेगा तो बोलो क्या बन जाएगा, CH4 बन जाएगा। क्या बनेगा बेटा, CH4। और अब आंसर देख लीजिए, तो मीथेन आपका राइट आंसर होगा, एथेन नहीं बनेगा, प्रोपेन नहीं बनेगा, ये भी नहीं होगा। तो फर्स्ट आंसर आपका राइट आंसर कौन सा होगा, मीथेन आपका राइट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट चलें, अगर आपको पॉइंट्स याद है तो 23 नंबर का क्वेश्चन आपके एनसीईआरटी को अगर आपने सही ढंग से पढ़ा है, एनसीईआरटी को अगर आपने सही ढंग से पढ़ा है, एक एक लाइन की भी स्टडी की है, तो ट्वेंटी थर्ड नंबर का जो क्वेश्चन है वो वैसे तो है तो टोटली एनसीईआरटी बेस्ड है, सारे क्वेश्चन आपके एनसीईआरटी पे बुक्स में है, ठीक है, बट अगर किसी ने लाइन वाइज पढ़ा है तो ट्वेंटी थर्ड नंबर के क्वेश्चन का आंसर इजी वे कर सकता है। आपको दिया है कि बेंजीन के बारे में आपको सही कथन का चयन करना है, बेंजीन के बारे में करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा वो देखना है। फर्स्ट दिया है because of unsaturation benzene always undergoes addition reaction. ये कह रहा है कि बेंजीन हमेशा आपके योगात्मक अभिक्रिया देती है। योगात्मक कौन सी बेटा? जिसमें पाई बॉन्ड टूटता है और दो सिग्मा बन जाते हैं, बेंजीन में पाई बॉन्ड होते हैं। बट आपको ध्यान हो कि बेंजीन के पाई बॉन्ड रेजोनेंस करते हैं, इसलिए आसानी से टूटेंगे नहीं, ठीक है। तो इसमें योगात्मक बड़ी मुश्किल से होती है, बट यहाँ से हाइड्रोजन का रिप्लेसमेंट इजी वे होता है, तो इसमें प्रतिस्थापन अभिक्रिया जो होती है वो इजी वे होती है, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट आपके क्या हो गया, गलत हो गया। और फिर भी आपने क्या कहा है, सदैव कहा है, सदैव तो वैसे भी नहीं हो सकता, ऑलवेज बोला है। बेंजीन अणु में दो प्रकार के सीसी बंध होते हैं, नहीं होते भैया। आप ये मत सोचना कि सी डबल बॉन्ड सी भी होता है और सी सिंगल बॉन्ड सी भी होता है, नहीं। बेंजीन में रेजोनेंस होता है, ये स्ट्रक्चर तो एग्जिस्ट ही नहीं करती, ये दूसरे वाली भी। ये तो आपने एक जो हाइपोथेटिकल स्ट्रक्चर बना रखी है, जो बना रखी है, ये तो कागज पे या बोर्ड पे बनाने वाली स्ट्रक्चर हाइपोथेटिकल है, इनमें तो रेजोनेंस होता है। ये यहाँ, ये यहाँ, ये यहाँ, ये स्ट्रक्चर बन जाएगी। तो सर फिर ये बेंजीन की रेजोनेंस स्ट्रक्चर है, इसका हाइब्रिड जो होता है इसकी रियल स्ट्रक्चर होती है, और हाइब्रिड कौन सा होता है आपका, ये होता है, ये इसका क्या होता है, हाइब्रिड होता है, ठीक है। तो सर बॉन्ड लेंथ, तो देखो आपको पता है सी डबल बॉन्ड सी की बॉन्ड लेंथ क्या होती है 134, ये क्या होते हैं 154, 1.54। और यहाँ जो बॉन्ड, क्योंकि हाइब्रिड में तो क्या होता है सी सिंगल बॉन्ड सी, ये स्ट्रक्चर होती है, ठीक है ना। तो वो सिंगल बॉन्ड के ना होता है ना वो डबल बॉन्ड होता है, उसके बीच की होती है। तो यहाँ बॉन्ड लेंथ जो होती है वो आपके 1.39 आर्मस्ट्रांग होती है, ओके। और कितने बॉन्ड होते हैं, टोटल छह होते हैं। तो छहों आपके एक ही प्रकार के होते हैं, ध्यान रखना, छह के छह जो होते हैं वो क्या होते हैं, एक ही प्रकार के होते हैं। तो ये आपका गलत है। फिर कहा बेंजीन में पाई इलेक्ट्रॉन का एक चक्रीय विस्थानीकरण होता है, बिल्कुल सही है। आपने लिखा ना there is a cyclic delocalization, pi electron delocalize हो रहे, घूम रहे हैं, तो ये पॉइंट आपका क्या है, सही है। अरे भैया रेजोनेंस को क्या बोलते हैं, delocalization of pi electron. Pi इलेक्ट्रॉनों का क्या होता है, डीलोकलाइजेशन होता है। फिर आपने कहा mono substitution of benzene group give three isomeric. ये कह रहा है कि बेंजीन की अगर रिएक्शन किसी से करवाते हैं अपन तो उसके तीन आइसोमेरिक बनते हैं। जब बेंजीन की रिएक्शन आप किसके साथ, C L two B R two के साथ कराओगे, ठीक है, या कोई भी कंपाउंड आपका है जैसे H N O two electrophile वगैरह कोई की, तो वहां एक ही आइसोमेरिक मिलता है, तीन नहीं मिलते। ये गलत है। कितने मिलते हैं, एक बनता है। तो ये भी आपका क्या हो गया, गलत हो गया। तो आंसर थर्ड आपका क्या होगा, राइट होगा, ठीक है। चले नेक्स्ट है intermediate involved in the chlorination of ethane in presence of light. ये कह रहा है प्रकाश की उपस्थिति में एथेन के क्लोरीनीकरण में शामिल मध्यवर्ती है। एथेन का क्लोरीनीकरण करवाना है। एथेन आपका C S three C S three किसकी उपस्थिति में? प्रकाश की उपस्थिति में। एच न्यू किसके साथ करवाना है? क्लोरीन के साथ करवाना है। सबसे पहले क्या होता है, अगर मैकेनिज्म देखें इसकी, C L bond C L break होता है, एक इलेक्ट्रॉन इसके साइड होमोक्लीवेज होगा, होमोक्लीवेज होगा प्रकाश की उपस्थिति में, तो आपके क्या बनते हैं बेटा? फ्री रेडिकल बनेगा। क्या बनेगा? Free radical. अब सी एस थ्री, तो सी एस थ्री में कौन सा बॉन्ड टूटता है? एच वाला, और सी एल रेडिकल इस पे क्या करता है? रिएक्शन करता है, तो ये बॉन्ड ब्रेक होगा, राइट। तो ये रेडिकल बनेगा और ये भी रेडिकल बनेगा, ये इसके साथ रिएक्शन कर लेगा तो आपका ये रेडिकल बन जाएगा C S three C S two radical बनेगा, प्लस क्या निकल जाएगा बेटा? एच सी एल। तो आप यहाँ देखो कौन सा रेडिकल बन रहा है, कार्बन पे रेडिकल आ रहा है ना, तो आपका कार्बन रेडिकल बन रहा है। तो ध्यान रखना आपका आंसर क्या होगा, कार्बन फ्री रेडिकल बनेगा, कार्बन नहीं बनेगा, कार्बोकैटायन नहीं बनेगा, कार्बेनाइन नहीं बनेगा, कार्बन मुक्त मूलक बनेगा। सेकंड आंसर आपका क्या होगा, राइट होगा। चलिए नेक्स्ट, हाँ 25 नंबर का क्वेश्चन है। आपको बेंजीन दिया है, ठीक है, ओके, बेंजीन दिया है और बेंजीन की रिएक्शन करवाई है, वो नाइट्रीकरण करवाया है। बेंजीन की रिएक्शन आपके एच एन ओ थ्री और एच टू एस ओ फोर, कुछ देर पहले आपको इन दोनों की रिएक्शन बताई थी मैंने, एच एन ओ थ्री और एच टू एस ओ फोर के साथ। जब इन दोनों की रिएक्शन करवाते हैं तो एक इलेक्ट्रोफाइल बनता है कौन, एन ओ टू प्लस, और एन ओ टू प्लस का अटैक किस पे होता है, बेंजीन पे, तो ये नाइट्रोबेंजीन बन जाती है, ओके। और नाइट्रोबेंजीन की फिर आगे आप फर्दर रिएक्शन करवा रहे हो किसके, सी एल टू के साथ कराते हो F E C L three की प्रेजेंस में। यहां से सी एल का अटैक होता है, F E C L three एक लुईस एसिड है, F E C L four minus बनता है, तो सी एल प्लस का अटैक होगा। तो आपको नाइट्रो का इफेक्ट देखना होगा बेंजीन पे, और बेंजीन पे नाइट्रो का इफेक्ट होता है कौन सा, आपको पता है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग वाला। तो ये मेटा डायरेक्टिंग होता है, कौन सा होता है, मेटा डायरेक्टिंग होता है। तो मेटा पे किसका अटैक हो जाएगा बेटा, सी एल का, तो ये एन ओ टू और मेटा पे क्लोरिनेशन हो जाएगा आपका, ये बनेगा, ये प्रोडक्ट बनेगा। अब इस प्रोडक्ट का आपको क्या है, नाम बताना है, ओके। क्या दिया है, अबू सीक्वेंस, ये उत्प्रेरक नहीं है बेटा, आपसे पूछा है देखो यहाँ, यहाँ ध्यान देना, in the above sequence Y is, है ना, कि उपरोक्त प्रक्रम में, ये गलत लिखा हुआ है, इसको सही कर लेना, ये है उपरोक्त प्रक्रम में वाई है, उपरोक्त प्रक्रम में वाई, आपसे वाई पूछा है, आपको ये बताना है, वाई बताना है कि वाई क्या है। वाई आपका ये बनता है, वाई आपका ये बनता है, ठीक है। और इसका नाम क्या है, तो ये हो गया बेटा वन टू थ्री, वन पे तो क्या हो गया क्लोरो, और थ्री पे क्या हो गया नाइट्रो, तो one chloro three nitro benzene. Third number का आंसर क्या होगा, सही होगा, थर्ड नंबर आंसर सही होगा, one chloro three nitro benzene होगा। चलें आगे, नेक्स्ट दिया है कोल्बे इलेक्ट्रोलाइसिस दिया है, किसका, पोटेशियम प्रोपेनोइड तथा पोटेशियम थ्री मेथिल ब्यूटोनेट दिया है। एक तो पोटेशियम प्रोपेनोइड दिया है, ये तो आपका होता है बेटा पोटेशियम प्रोपेनोइड। चले पहले इसकी बात कर लेते हैं। कोल्बे इलेक्ट्रोलाइसिस कराओगे तो यहाँ इलेक्ट्रिक करंट पास करोगे, और इलेक्ट्रिक करंट पास करोगे तो ये आयनों में टूट जाएगा, ये माइनस और ये प्लस, आपका ये बन गया C S three C S two C O O minus, ये बनेगा। फिर बाद में ये क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन यहाँ से निकालोगे तो ये किस में चेंज हो जाएगा, रेडिकल में, तो C S three C S two C O O जो आयन है वो आपके रेडिकल में चेंज हो जाएगा। और फिर ये आप बॉन्ड ब्रेकिंग करोगे आप, तो बॉन्ड ब्रेकिंग करोगे तो ये रेडिकल और ये रेडिकल बन जाएगा, ठीक है। तो ये आपका बन जाएगा C S three C S two radical बन जाएगा, यही बनेगा। इससे तो आपका ये रेडिकल बनता है। दूसरा आपको दिया है पोटेशियम थ्री मेथिल ब्यूटेनोइड, ये वाला दिया है, थ्री पे तो मेथिल दिया है, तो यहाँ मिथाइल लगा दो, यहाँ सी एस टू और यहाँ सी ओ के, इसका करवाएं तो इसका करवाओ तो बेटा ये बाहर निकाल दो, ये रेडिकल बन जाएगा। तो एक तो रेडिकल आपका ये बन गया, एक तो रेडिकल ये बन गया, एक रेडिकल बेटा आपका ये बन गया, दो रेडिकल बन रहे हैं किसमें, सॉल्यूशन में। अब रेडिकल रेडिकल दोनों आपस में रिएक्शन करेंगे, तो जब एक बात ध्यान रखना, ये रेडिकल आपस में रिएक्शन करेगा तो आपका प्रोडक्ट क्या बनेगा, C S three C S two C S two C S three. दो रेडिकल आपस में रिएक्शन करेंगे इसके तो ये बनेगा। इसके अगर दो रेडिकल रिएक्शन करेंगे तो क्या बनेगा, C S three C H C S three C S two C S two C H C S three C S three, ये बनेगा, ठीक है। और दोनों आपस में भी तो रिएक्शन कर सकते हैं, और दोनों आपस में रिएक्शन करेंगे तो क्या बनेगा, C S three C H C S three C S two C S two C S three, ये बनेंगे। तो टोटल कितने प्रोडक्ट बनते हैं, एक दो तीन, ये तीन प्रोडक्ट आपके बनते हैं। देख लीजिए, आपसे पूछा है अधिकतम संभावित उत्पाद पूछा है, तो तीन बनेंगे। वैसे देखें तो ब्यूटेन बन रहा है, टू फाइव डाईमेथिल भी बन रहा है, ये बन रहा है, बट ये इसमें दो, दो ही है, इसमें भी दो है, इसमें दो है, इसमें कितने, तीनों है। ये तो ब्यूटेन हो गया आपका, कौन सा, ये वाला। दूसरा आपको दिया टू फाइव डाईमेथिल हेक्सेन, ये वाला हो गया। One two three four five six, two पे और फाइव पे डाईमेथिल है, तो ये वाला हो गया। आइसोहेक्सेन, ये वाला आइसोहेक्सेन हो गया, तीनों बन रहे हैं, तो ब्यूटेन भी बनेगा, टू फाइव डाईमेथिल हेक्सेन भी बनेगा, और आपके क्या बनेगा, आइसोहेक्सेन भी बनेगा। ठीक है, तो आंसर आपका फोर्थ राइट होगा। चले नेक्स्ट, फिर आपको दिया है कि जब फेनिल मैग्नीशियम ब्रोमाइड की अभिक्रिया किसकी करवाई जाती है, फेनिल मैग्नीशियम ब्रोमाइड की रिएक्शन एथेनॉल के साथ करवाते हो। एथेनॉल आपका होता है C two H five O H. आप जब यहां से इसको ब्रेक करोगे तो एम जी प्लस बनेगा और ये आपका क्या बनेगा, कार्बन माइनस बनेगा। ठीक है, अब ये आपकी इसकी एसिडिक रिएक्शन है, तो आप किसका अटैक करवाओगे, H minus बनेगा, सॉरी H plus बनेगा और O minus बनेगा, H plus और O minus. ठीक है, इधर कार्बन बनने का क्यों, क्योंकि मैग्नीशियम आपकी मेटल है और मैग्नीशियम मेटल है तो ये आपका क्या बनेगा, कार्बन बनेगा, राइट। अब इस पे किसका अटैक हो जाएगा, H का, तो इस पे H का अटैक होगा, बोलो क्या बन गया बेटा, सी सिक्स एच सिक्स बनेगा, प्लस दूसरा बाहर क्या गया, M G B R O C two H five बाहर हो जाएगा। एम जी बी आर के साथ क्या आ जाएगा, O C two H five आ जाएगा। तो बेंजीन बनती है, ध्यान रखना, क्या बनती है, बेंजीन। आंसर क्या हो जाएगा आपका, सेकेंड राइट होगा। ठीक है, नेक्स्ट चले। नेक्स्ट आपको दिया है कि निम्न अभिक्रिया के लिए सही कथन है। ठीक है, आपको बताना है। C S two double bond C S two दिया है और उसकी बी are to और सी सी एल फोर के साथ है, तो C S two double bond C S two और इसकी अगर बी are to के साथ करवाते हो किसकी प्रेजेंस में, सी सी एल फोर की प्रेजेंस में। ओके, तो आपके B R bond B R यही तो होता है, ये बॉन्ड आप इसको दोगे क्या बन जाएगा बेटा, C S two bond C S two. ठीक है, इस पे किसका अटैक हो जाएगा, बी आर का। ठीक है, ये आ, वो स्ट्रक्चर बनती है, इस, ये बनता है इंटरमीडिएट बी आर. ठीक है, और साथ में बी आर. ओके, ये बनता है। फिर आप बॉन्ड ट्रांसफर करोगे, क्या करोगे, बॉन्ड ट्रांसफर करोगे, तो बॉन्ड ट्रांसफर करोगे तो आपका ये बन जाएगा, ये लीजिए, ये इसकी साइड और ये इसकी साइड, तो ये बनेगा C S two C S two B R out, और ये बी आर आपका क्या हो जाएगा बाहर, तो ये इस पे क्या बनेगा कार्बोकेटाइन, और फिर इस पे दोबारा बी आर का अटैक कराओ तो बी आर नेगेटिव का एंटी अटैक होगा, तो एंटी एडिशन हो गया, यहाँ पे क्या बनता है बी आर, एंटी एडिशन होता है, ध्यान रखना। तो ये जो आपका डाई हैलाइड बनता है ये कौन सा होता है विसिनल, तो ये जेम है नहीं बनेगा, ये जेम है नहीं बनेगा, ए विसिनल डाइब्रोमाइड बनाता है, ये विसिनल हो गया, ध्यान रखना। पास पास एक ही कार्बन पे अगर दोनों ब्रोमाइड होते हैं तो जैम होता, पास पास वाले पे है तो आपका कौन सा हो गया विसिनल हो गया, तो ये आपका विसिनल है। फिर आपसे पूछा है कोल्ड के एमएनओ के साथ, अगर इसकी कोल्ड के एमएनओ के साथ करवाते हैं एमएनओ फोर माइनस, ये होता है, ठीक है, तो ये स्ट्रक्चर बनेगी इसकी, क्या बन जाएगा C S two C S two O, ये बनेगा। और फिर इसका हाइड्रोलाइसिस होता है, बॉन्ड ब्रेकिंग होती है, तो यहाँ क्या आता है एच आता है, यहाँ एच आता है, यहाँ ओ एच आता है, यहाँ ओ एच आता है, तो ग्लाइकोल बन जाता है, ध्यान रखना। क्या बना आपका C S two O H, C S two O H, आपको याद हो, ये सिन एडिशन होता है, ध्यान रखना। यहाँ भी विसिनल ही बन रहा है, यहाँ भी क्या बन रहा है विसिनल ही, तो आपका बी विसिनल डाइओल, ये विसिनल है बट यहाँ जेम है तो ये तो गलत है, ये तो ये सही है बट ये गलत हो गया ना, इसमें दोनों ही जेम है तो ये भी गलत हो गया, ये भी गलत हो गया। यहाँ विसिनल डाइब्रोमाइड और विसिनल डाइओल है तो ये सही हो गया। ए तथा बी दोनों विपरीत योग द्वारा बनते हैं, नहीं ए जो बन रहा है वो तो एंटी एडिशन से बन रहा है विपरीत से, बट बी जो बन रहा है इसमें सिन एडिशन, देखो क्या है इसमें सिन एडिशन है, ठीक है, तो बी आपका बनेगा सिन एडिशन से। एक बात ध्यान रखना, ए तो बनता है, यहां लिख देता हूं देखो, ए तो बनता है एंटी एडिशन से, बी बनता है आपका सिन एडिशन, तो ये पॉइंट भी क्या हो गया गलत हो गया, तो आपका आंसर क्या होगा थर्ड राइट होगा। आंसर कौन सा राइट होगा बेटा, थर्ड राइट होगा, ठीक है। चले नेक्स्ट, चले अगला नेक्स्ट दिया है to distinguish distinguish between propene and propyne the reagent would be. Propene तथा प्रोपाइन के मध्य विभेद करने के लिए अभिकर्मक पूछा है, ठीक है। प्रोपीन तथा प्रोपाइन, एक तो प्रोपीन दिया आपको, ये तो प्रोपीन होता है, एक प्रोपाइन दिया आपको, ये कह रहा है इन दोनों में विभेद कैसे कर सकते हैं, इन दोनों में विभेद।
ये तो प्रोपीन, ठीक है। क्षारीय KMnO4 के साथ अगर रिएक्शन करवाएँ तो दोनों करेंगे बेटा, ये भी करेगा और ये भी करेगा, ठीक है। क्षारीय KMnO4 के साथ कराएँ तो ये भी डाइओल बनाता है और इसकी भी रिएक्शन होती है तो ये भी क्या बना लेता है बेटा, पायरुविक एसिड बना लेता है। ब्रोमिन, ये पायरुविक एसिड बनाता है, ध्यान रखना, मैं वापस बोल रहा हूँ। ये तो क्या बनाता है, क्षारीय KMnO4 के साथ डाइओल बनाता है। डाइओल अभी तो देखा था, यहाँ पे OH का अटैक आ गया, यहाँ OH का अटैक हुआ था, अभी तो दिया था आपने, ठीक है। इससे क्या बनता है, पायरुविक एसिड बनता है, ये बन जाता है आपका C S three C O C double H, और फिर वो कन्वर्ट होता है सी ओ टू और एस टू। ब्रोमीन से रिएक्शन करवाते हो तो पाई बॉन्ड ब्रेक होगा, यहाँ भी बी आर का अटैक होगा, यहाँ भी बी आर का, इसमें भी पाई बॉन्ड ब्रेक होगा, यहाँ भी बी आर का अटैक होगा, यहाँ भी बी आर का, तो इससे भी नहीं कर सकते भाई, यहाँ भी दोनों रिएक्शन कर रहे हैं, यहाँ भी, तो ये भी नहीं कर सकते, ये भी नहीं कर सकते। ओजोन से करवाते हैं तो ये भी ओजोनाइड बनाता है, ये भी ओजोनाइड, दोनों ओजोनाइड बनाते हैं, ये भी ओजोनाइड बनाता है और ये भी ओजोनाइड बनाता है, ठीक है। जैसे मान लीजिए ये दिया C S two C S two, आपने ओजोनाइड बनाया था, याद करो। इसी तरह एल्काइन में बनता है, एल्काइन में ये ओजोनाइड बनता है, ट्रिपल बॉन्ड। अमोनीकृत सिल्वर नाइट्रेट, यही ऑप्शन आपका राइट होगा, क्योंकि रीजन क्या है, रीजन ये है बेटा, प्रोपाइन की बात करें, मैं प्रोपाइन की बात करें C S three C triple bond C H, इसमें जो ये हाइड्रोजन होता है, ये आपको पता है ये कार्बन क्या है, एसपी हाइब्रिडाइज्ड है, एसपी संकरित कार्बन है, तो इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है, जबकि यहाँ C S three C H double bond में ये एस पी टू है, ये भी एस पी टू है, तो इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है, तो यहाँ ध्रुवण भी ज्यादा होगा, पोलराइजेशन ज्यादा होगा, पोलराइजेशन क्या होगा, ज्यादा होगा कंपेयर टू इसके। तो यहाँ से एच आयन इजी वे निकल जाता है किसके, प्लस के रूप में, और एच आयन इजी वे निकलेगा तो फिर सिल्वर नाइट्रेट से रिएक्शन होगी, सिल्वर नाइट्रेट AgNO3, ये भी ब्रेकिंग होगी तो Ag plus और Ag का अटैक हो जाएगा कार्बन पे, क्या बनेगा, C S three C triple bond C negative Ag, but यहाँ AgNO3 के साथ रिएक्शन नहीं होगी। ओके ठीक है, तो आपका ये आपके क्या करता है, डिफरेंशिएट करता है किसको, प्रोपाइन को और प्रोपीन को। तो आंसर आपका क्या होगा, फोर्थ राइट होगा। चले नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, 29 था ना वो क्वेश्चन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया आपको 30, आपको कहा है Ethylene bromide is treated with zinc, यानी एथिलीन ब्रोमाइड की रिएक्शन अपन जिंक के साथ करवाते हैं। एथिलीन ब्रोमाइड क्या होता है, C S two, C S two, यहाँ बी आर है बेटा, यहाँ बी आर है, और इसकी जिंक के साथ रिएक्शन करवा रहे हैं, तो आपको पता है जिंक के साथ दोनों बी आर बाहर हो जाते हैं, जेड एन बी are to बनता है और यहाँ अल्किन बन जाती है। तो ये बनेगा डबल बॉन्ड बन जाएगा ना, दोनों के इलेक्ट्रॉन होंगे, रिएक्शन का क्या है, डबल बॉन्ड बना लेंगे, सिंगल बॉन्ड तो पहले से है, दोनों के इलेक्ट्रॉन आएंगे, बॉन्ड का फॉर्मेशन कर लेंगे। तो यहाँ क्या बन, जेड एन बी are to, तो बोलो क्या बन रही है, अल्कीन बन रही है। तो आंसर सेकंड होगा, अल्केन नहीं बनती, अल्काइन नहीं बनती, सभी नहीं बनते। आंसर क्या होगा बेटा, सेकंड होगा। ठीक है, चले इजी सा क्वेश्चन था ये तो, कोई इजी भी मिलना चाहिए, है ना। फिर आपको दिया है कि पेरोक्साइड की उपस्थिति में प्रोपीन में HCl जोड़ने के दौरान मध्यवर्ती है। ठीक है, intermediate during the addition of HCl to propene in the presence of peroxide. Peroxide की प्रेजेंस आपको दिया है, प्रोपीन दिया है ना, तो ये प्रोपीन साथ में रिएक्शन क्या दिया बेटा, HCl, क्या पेरोक्साइड की प्रेजेंस में दिया। ओके, तो एक चीज ध्यान रखना, यहां पेरोक्साइड का कोई इफेक्ट नहीं होगा। पेरोक्साइड का इफेक्ट कहाँ, HBr के साथ होता है, ध्यान रखना, किसके साथ होता है, HBr का। ओके, यहाँ तो क्या है, आयनाइजेशन होगा तो H plus बनेगा और Cl क्या बनेगा, माइनस बनेगा। तो आपका ये इस पे बॉन्ड ट्रांसफर होगा, तो किसका, तो ये आपका फर्स्ट बनेगा सी एस थ्री, भैया इस पे किसका अटैक हो जाएगा, H का, तो ये तो बन जाएगा सी एस थ्री, और कार्बन पे क्या आ जाएगा, पॉजिटिव। तो इंटरमीडिएट पूछा आपसे, क्या पूछा, देखो इंटरमीडिएट पूछा है, तो यहाँ जो इंटरमीडिएट बनेगा वो आपको कार्बोकैटायन बनेगा। कहीं पेरोक्साइड को देख के आप फ्री रेडिकल मत बना लेना, ठीक है, पेरोक्साइड को देख के क्या नहीं बनाओगे, फ्री रेडिकल। तो ये तो वैसे भी नहीं बनेगा, ये भी नहीं बनेगा, ये भी नहीं बनेगा। ओके, क्या बनेगा, ये वाला बनेगा। आंसर क्या होगा आपका, फोर्थ राइट होगा, ये ध्यान रखना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चले, आपको दिया बंध लंबाई के लिए बॉन्ड लेंथ बतानी है, ध्यान रखना क्या बतानी है, बॉन्ड लेंथ। और बॉन्ड लेंथ आपको ध्यान होती है, क्या होगी बोलो बॉन्ड लेंथ। बॉन्ड लेंथ की अगर बात करें तो C single C, single bond C, C double bond C, C triple bond C. Okay, इसकी बॉन्ड लेंथ तो कितनी होती है, 1.54 आर्मस्ट्रॉन्ग। इसकी बॉन्ड लेंथ कितनी होती है, 1.34 आर्मस्ट्रॉन्ग, और इसकी होती है शायद 1.27 आर्मस्ट्रॉन्ग होती है, कुछ ऐसे अप्रोक्स।
ओके, ठीक है, तो बॉन्ड लेंथ आपको बतानी है, ठीक है बेटा। तो आपको इसमें क्या बॉन्ड लेंथ बतानी है, तो सी सिंगल बॉन्ड सी की क्या होती है 1.54, ठीक है, सी डबल बॉन्ड सी की क्या होती है 1.34, और ये होती है आपकी 1.20, ध्यान रखना 1.20। तो आपसे सही पूछा है, तो सबसे ज्यादा किसकी है, सिंगल बॉन्ड की, फिर डबल बॉन्ड की, फिर ट्रिपल बॉन्ड की। तो ऑर्डर आ जाएगा यहाँ triple bond, double bond, single bond, first order सही होगा। यहाँ सिंगल बॉन्ड की कम कर दी गलत होगा, यहाँ डबल बॉन्ड की कम गलत होगा, यहाँ सिंगल बॉन्ड की कम गलत होगा। भाई ट्रिपल बॉन्ड की कम होगी, डबल बॉन्ड की ज्यादा होगी, और सिंगल बॉन्ड की बॉन्ड लेंथ वैसे भी क्या होती है, सबसे ज्यादा होती है, ठीक है। तो ऑर्डर ये रहेगा। ओके, तो फर्स्ट आंसर आपका क्या होगा, राइट होगा। चलें आगे, नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया आपको, एक एल्किन दी है और उसकी रिएक्शन आपने करवाई है किससे, बी एस थ्री से, टी एच एफ। तो अगर बी एस थ्री से रिएक्शन कराते हैं तो किसके कितने मॉलिक्यूल बेटा रिएक्ट होते हैं, थ्री, और थ्री मॉलिक्यूल जब रिएक्ट होते हैं तो आंसर क्या है, सॉरी रिएक्शन क्या होगी बी एस थ्री के साथ, बी एस थ्री के साथ रिएक्शन होगी, ये बनेगा आपका C S three, C S two, C H, इस पे तो एच का अटैक होगा, ध्यान रखना, इस पे किसका अटैक होगा, एच का, और यहाँ इस पे किसका अटैक होता है, होल थ्राइज बी, यही बनेगा, ट्राईब्यूटिल बोरोन बनता है। फिर बाद में आप रिएक्शन करवाते हो, यहाँ आपको दिया क्या, ध्यान रखना, अगर एच टू ओ टू देता तो आप क्या बनाते, क्या बनाते, अल्कोहल बनाते, बट एसिड दिया है C S three C double bond H, तो यहाँ बॉन्ड टूटेगा एच प्लस और ओ माइनस, तो बोरोन प्लस है और ये आपका माइनस है, ठीक है। तो किसका अटैक हो जाएगा यहाँ पे, एच का अटैक हो जाएगा, और एच का अटैक होगा तो ये बन जाएगा आपका C S three C S two C S two C S three, butane बनेगी, रिडक्शन होगा, ध्यान रखना, क्या बनेगी, ब्यूटेन बनेगी। ये नहीं, ये भी नहीं, सेकंड आंसर सही होगा, अल्कोहल नहीं बनेगा, ठीक है। तो सेकंड आंसर आपका क्या होगा, सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया आपको, क्या दिया है, टू ब्यूटेनॉल के निर्जलीकरण द्वारा प्रमुख उत्पाद के रूप में टू ब्यूटीन का निर्माण के अनुसार होता है। आपको टू ब्यूटेनॉल दिया है, ये दिया है, और इसका डिहाइड्रेशन करवा रहा है, dehydration concentrate H two S O four की प्रेजेंस में होगा, हीट करोगे तो इसमें से क्या बेटा OH जाएगा, ठीक है, OH जहां जुड़ा हुआ आपका अल्फा कार्बन है, उसके पास वाले का बीटे का बीटा का क्या जाएगा, H जाएगा, तो H इधर से भी निकलेगा और इधर से भी निकलेगा। अगर लेफ्ट साइड वाले कार्बन का H निकालते हो तो बनेगा C S two double bond C H bond C S two bond C S three, और अगर राइट साइड का निकालते हो तो क्या बनता है, C S three C H double bond C H bond C S three, ठीक है। तो इसमें से मोर स्टेबल पूछा है, इसने कहा है प्रमुख उत्पाद के रूप में टू ब्यूटेन बनता है, ये बनता है, ये माइनर होता है, ये मेजर है आपका। तो इसमें क्या, ये मेजर क्यों है? क्योंकि आप अल्कीन को छोड़ो तो आपके ये दोनों क्या बच गए बेटा, प्रतिस्थापी सब्स्टिट्यूएंट बच गए। और अगर इसमें से ये निकाले तो यहाँ पे क्या बचा, एक ही सब्स्टिट्यूएंट। तो सेटजेफ का नियम क्या कहता है, सेटजेफ रूल कहता है अगर किसी अल्कीन पर नंबर ऑफ सब्स्टिट्यूएंट ज्यादा है तो वो अल्कीन ज्यादा स्टेबल होगी, ठीक है। नंबर ऑफ सब्स्टिट्यूएंट यानी प्रतिस्थापी की संख्या क्या होगी, ज्यादा होगी, तो उसका स्थायित्व भी क्या होगा, ज्यादा होगा, ठीक है। अकॉर्डिंग टू किसके नियम के अनुसार, सेटजेफ नियम। मार्कोनिकॉफ ही नहीं होता, आपको ध्यान है, पेरोक्साइड भी नहीं होता, एंटी मार्कोनिकॉफ भी नहीं होता, ठीक है। तो आपका आंसर क्या होगा, सेटजेफ रूल होगा, ठीक है। चले नेक्स्ट दिया है thermal decomposition of alkene alkanes, कोई बात नहीं, वापस आ जाएगा, अब नहीं जाएगा। आपको दिया thermal decomposition of alkanes in the absence of air. मैं थोड़ी देर पहले आपको बता के गया था, in the absence of air, in the presence of air, वायु की उपस्थिति में और वायु की अनुपस्थिति में। तो in the presence of air अगर आप इसको जला रहे हो तो कॉम्बिशन होता है, ध्यान रखना, दहन होता है in presence of air. But आपसे पूछा है इन एब्सेंस ऑफ एयर, तो बेटा उसको क्रैकिंग बोलते हैं, भंजन बोलते हैं। दहन नहीं होगा, ऑक्सीकरण नहीं होगा, जलयोजन नहीं होगा, जल के लिए तो वाटर मॉलिक्यूल चाहिए, तो ये नहीं होगा, ठीक है। उसको क्या बोलते हैं, भंजन बोलते हैं बेटा, क्रैकिंग आपका आंसर सही होगा। नेक्स्ट चलें, फिर है the only ortho para directing group which is deactivating in nature. ये कह रहा है इनमें से कौन सा ग्रुप है जो डीएक्टिवेटिंग है नेचर में। ऑर्थो पैरा निर्देशी भी है बट we सक्रियणकारी है। ये सारे ही आपके ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग है, ये भी ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग है, ये भी ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग है, ये भी ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग है, बट ये भी ऑर्थो पैरा, तो सारे ऑर्थो पैरा है। बट आपको वी सक्रियणकारी पूछा है, मतलब बेंजीन को, बेंजीन पे दो तरह के, ये भी थोड़ी देर अपने पेपर में आया था। यहाँ OH है, यहाँ Cl है, ठीक है, OH है, तो ये भी आपका प्लस एम तो ये भी दे रहा है और प्लस एम आपको ये भी दे रहा है। तो मैंने इस जगह आपको बताया था कि यहाँ प्लस एम ग्रेटर है किससे, माइनस आई से, बट यहाँ माइनस आई ग्रेटर है किससे, प्लस एम से। तो ये इलेक्ट्रॉन दे रहा है, बट ये इलेक्ट्रॉन तो दे रहा है, प्लस एम तो है, बट उससे ज्यादा ये खींच भी रहा है, उससे ज्यादा इलेक्ट्रॉन क्या कर रहा है, खींच रहा है। एक बात ध्यान रखना, ठीक है। तो खींचेगा तो बेंजीन वलय क्या हो जाएगी आपकी, निष्क्रिय हो जाएगी, क्योंकि बेंजीन वलय पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो आंसर आएगा इसमें कौन सा, हेलोजन। ये सारे आपके और क्या है, सक्रियणकारी है, डी सॉरी एक्टिवेटिंग है, है ना, सक्रियणकारी। बट हेलोजन एक ऐसा है आपका जो बेंजीन वलय को क्या करता है, डीएक्टिवेट करता है। क्या करता है, डीएक्टिवेट, ठीक है। नेक्स्ट चलें, फिर है आपको एल्कोहलिक केओएच दिया है, क्या दिया है, एल्कोहलिक केओएच और NaNH2 दिया है, बी बनेगा Cu red hot करवाओगे और आपका ये बन जाएगा सिमेट्रिक ट्राईमिथाइल बेंजीन बनेगी। ओके, तो ये आपको सबसे फर्स्ट दिया प्रोपाइलिन क्लोराइड। प्रोपाइलिन क्लोराइड बेटा ये होता है, आपको याद हो तो नहीं, हाँ प्रोपाइलिन क्लोराइड यही होगा, ठीक है। वो प्रोपाइलिडीन होता है, अगर एक कार्बन पे होता तो प्रोपाइलिडीन होता, ये प्रोपाइलिन क्लोराइड है। और अगर इसकी रिएक्शन आप एल्कोहलिक केओएच, एल्कोहलिक केओएच के साथ करवाते हो, वो भी आपको क्या दिया, 1 मोल दिया है, ठीक है। तो एलिमिनेशन रिएक्शन होगी, कौन सी होगी, एलिमिनेशन, विलोपन अभिक्रिया, ठीक है। एक का Cl चला जाएगा, एक का H चला जाएगा, HCl बाहर हो जाएगा। फिर दोबारा अगेन आपको क्या दिया है, NaNH2, इसके लिए दोबारा आपको स्ट्रॉन्ग बेस की आवश्यकता होती है, प्रबल क्षार, तो ये भी आपका प्रबल क्षार है। दोबारा क्या करोगे, Cl जाएगा, H जाएगा, तो यहाँ प्रोपाइन बनती है, ये बनती है, क्या बनेगी, प्रोपाइन। तो ये तो आपका क्या होगा, B होगा। और फिर बाद में B की रिएक्शन करवाई तो आपका ये बन जाएगा ट्राईमेथिल। साइक्लाइजेशन होगा वही क्रोमियम ऑक्साइड के साथ 500 डिग्री सेंटीग्रेड पे मोलिब्डेनम ऑक्साइड के साथ साइक्लाइजेशन करवाते हो तो आपका बेटा ये बनेगा C S three, C S three, C S three, mesitylene बोलते हैं इसे। बट आपसे प्रोडक्ट नहीं पूछा, आपसे ए पूछा है, ठीक है, और ए आपका प्रोपाइलिडीन। सही आ रहा आंसर अपना, यही आ रहा। बाकी इसमें देखो एथिलीडिन है, 2 कार्बन है, नहीं होगा। यहाँ भी एथिलीन है, 2 कार्बन है, नहीं होगा। यहाँ मेथिलीन है, यहाँ एक ही कार्बन है, नहीं होगा। आपको कौन सा चाहिए, 3 कार्बन वाला चाहिए, ठीक है, क्योंकि आप यहाँ देखो स्ट्रक्चर में कितने कार्बन, एक ये राउंड लगता है, ये देखे 1 2 3, कितने कार्बन है, 3 कार्बन, ठीक है। तो वैसे भी आप आइडेंटिफाई कर सकते हो। तो फर्स्ट आंसर आपका क्या होगा, राइट होगा। नेक्स्ट चलें, फिर मैंने दिया है क्वेश्चन आपके है, सोडियम एसीटेट को किसके द्वारा एथेन में परिवर्तित किया जा सकता है। सोडियम एसीटेट को, सोडियम एसीटेट का फॉर्मूला क्या है, C S three C O N A, ठीक है। फर्स्ट ऑप्शन दिया है एथेन बनानी है, C S three bond C S three, ये बनाना है। फर्स्ट ऑप्शन दिया है लिथियम एल्यूमिनियम के साथ गर्म करके, अगर लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड के साथ गर्म करोगे तो अल्कोहल बन जाएगा, नहीं बनेगा ये तो, तो ये आंसर गलत हो गया, ये गलत है, ध्यान रखना। इसके जलीय विलयन का विद्युत अपघटन, सही बात है, ये जलीय विलयन का विद्युत अपघटन करवाओगे तो विद्युत अपघटन कराओगे तो बेटा ये रेडिकल बनेगा, और फिर ये अपने ही दूसरे रेडिकल के साथ रिएक्शन करके क्या बना लेगा, दो रेडिकल काम आ जाएंगे।
सॉल्यूशन में तो खूब सारे रेडिकल बनते हैं, तो क्या बना लेगा, एथेन बना लेगा। फिर दिया सोडा लाइम के साथ गर्म करोगे, अगर बेटा इसको सोडा लाइम के साथ गर्म करोगे, NaOH और CO के साथ गर्म करते हो तो ये यहाँ से निकल जाएगा, ओके, H रहेगा और H का टैग इस पे होगा तो क्या बनेगा, CH4 बनेगा। क्या बनेगा, CH4, तो ये भी नहीं होगा। कैल्शियम एसिटेट के साथ एल्डिहाइड कीटोन बनता है, ये भी नहीं होगा। तो आंसर कौन सा होगा बेटा, सेकंड आंसर आपका राइट होगा, electrolysing its aqueous solution. Okay, ठीक है, सेकंड ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन में चले। फिर आपसे पूछा है एल्काइनों की अम्लीय प्रकृति का सही क्रम है। अम्लीय प्रकृति एल्काइन दी आपको, कौन सी दी है, तीन कार्बन, सॉरी चार कार्बन, तीन कार्बन और दो कार्बन। देखो अपन लिखते हैं C H triple bond C H, एक अपन ने प्रोपाइन दिया तीन कार्बन का दिया है, एक अपन ने दिया है चार कार्बन का। ये भी थोड़ी देर पहले इस पे डिस्कस किया था कि जो इजीवे एच आयन दे, तो ये एच आयन कितने दे सकता है बेटा, दो हाइड्रोजन यहाँ बाहर होंगे, एसिडिटी क्या होगी, ज्यादा होगी। यहाँ एक हाइड्रोजन बाहर हो सकता है क्योंकि इसके पास तो हाइड्रोजन नहीं है, तो यहाँ वन हाइड्रोजन रिप्लेस होगा। और यहाँ दोनों के पास देखो हाइड्रोजन ही नहीं है, तो जीरो हाइड्रोजन, तो इसकी तो कोई एसिडिटी नहीं, कम। तो सबसे ज्यादा एसिडिक कौन सा होगा, एथाइन आपकी एसिडिक होगी, मोर एसिडिक होगी कंपेयर टू प्रोपाइन के और कंपेयर टू टू प्रोपाइन के। तो ये ऑर्डर देखिए ये कहाँ पे है, ये थर्ड नंबर का देखो ये रहा, तो थर्ड नंबर का ऑप्शन आपका क्या होगा, राइट होगा। ठीक है, थर्ड नंबर में दे रखा है ना, यहाँ इसको ज्यादा दे रखा है गलत हो गया, यहाँ इसको दे रखा प्रोपाइन को गलत हो गया, यहाँ एथाइन को है बट यहाँ देखिए ये टू ब्यूटाइन और ये वन, तो ये गलत हो गया। आपका थर्ड नंबर का ऑप्शन क्या होगा, राइट होगा। किसमें, थर्टी नाइन में, थर्ड नंबर का ऑप्शन राइट। नेक्स्ट चले, हाँ बेटा, आयरन हैलाइड FeBr3 की उपस्थिति में क्लोरीन के साथ बेंजीन की अभिक्रिया, the reaction of benzene with chlorine in the presence of iron halide. तो बेंजीन और क्लोरीन के साथ, ठीक है, क्लोरीन के साथ, ये वैसे FeCl3 कर FeBr3 FeCl3 उसी का ले लिया करो, ठीक है, इसको चेंज करवा दें, FeBr3 है, FeCl3 लिख देते हैं। ओके, तो FeCl3 की प्रेजेंस में, किसकी प्रेजेंस में रिएक्शन बेटा, FeCl3 की प्रेजेंस में। और FeCl3 की प्रेजेंस में रिएक्शन कराओगे तो पहले बेटा Cl Cl की रिएक्शन होगी FeCl3 के साथ, ये इसको इलेक्ट्रॉन देगा, ठीक है, तो Cl plus बनेगा और FeCl4 minus बन जाएगा।
और फिर ये अटैक करेगा किस पे, बेंजीन पे, और बेंजीन पे अटैक होगा तो क्लोरोबेंजीन बन जाएगा। क्या बन जाएगा बेटा, क्लोरोबेंजीन। ठीक है, तो ये आपका आंसर क्या होगा, राइट होगा। कौन सा, क्लोरोबेंजीन। कहाँ है, ये नहीं है, क्लोरोबेंजीन है। तीनों आंसर क्या होंगे, गलत हो गया। तो ऑप्शन आपका क्या होगा बेटा, सेकंड राइट होगा। ठीक है बेटा, अब नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं। हाँ बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन अपना 41 आपको दे रखा है सोडियम बेंजोइट और सोडा लाइम। क्वेश्चन दिया है सोडियम बेंजोइट और सोडा लाइम के मिश्रण को गर्म करने पर निम्नलिखित प्राप्त होता है। On heating a mixture of sodium benzoate and soda lime. तो सोडियम बेंजोइट का फॉर्मूला क्या होता है बेटा, C six H five C O O N A, और हीट कर रहे हैं सोडा लाइम के साथ, तो सोडा लाइम आपका क्या है, एन ए ओ एच, और एन ए ओ एच के साथ अपन क्या डालते हैं बेटा, सी ए ओ। ठीक है, होगा क्या इसमें सी डबल ओ एन ए, और यहाँ से क्या जाता है बेटा, O N A, N A two C O three बाहर जाता है, और एच, एच किस पे जुड़ता है, सी सिक्स एच फाइव पे, तो क्या बनेगा, C six H six plus N A two C O three बाहर निकलता है। तो आपसे पूछा है कि प्रोडक्ट कौन सा बनेगा, ठीक है, तो प्रोडक्ट आपके बनते हैं यहाँ पे क्या बनते हैं, सी सिक्स एच सिक्स बनती है, यानी बेंजीन बनती है। तो प्रोडक्ट आपका कौन सा होगा बेटा, थर्ड आंसर, थर्ड। टोलुइन नहीं होगा, फिनॉल नहीं होगा, बेंजोइक अम्ल नहीं होगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें बेटा, चले, Which process convert olefins into paraffin. Olefin को पैराफिन में कन्वर्ट करना है, तो पहली बात तो आपको ये पता होना चाहिए कि ओलिफिन क्या होते हैं और पैराफिन क्या होते हैं। ओलिफिन वो होते हैं बेटा जिनमें डबल बॉन्ड होते हैं, ठीक है, सी डबल बॉन्ड सी वाले कंपाउंड्स को अपने नाम दिया, यानी एल्किन्स को नाम दिया है ओलिफिन्स। क्यों बोलते हैं, क्योंकि इनका जो फर्स्ट कंपाउंड होता है C S two double bond C S two, halogen के साथ रिएक्शन करके और क्या बनाता है, ऑयली कंपाउंड बनाता है। पैराफिन्स किसको बोलते हैं, सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन जैसे एल्केन्स को बोलते हैं। एल्केन को क्यों बोला, पैराफिन्स, पैरम प्लस एफिनिस क्या होता है बेटा, जिसकी रिएक्टिविटी कम होती है, कम क्रियाशीलता होती है, ठीक है। तो कहने का मतलब ये तो आपके क्या हो गया, एल्केन, ठीक है, ये आपके क्या हो गए, एल्केन। और एल्कीन, कोई भी एल्कीन जैसे मैंने दिया C S two double bond C S two, और इसको आपको एल्केन में चेंज करना है C S three bond C S three, ये क्या आपकी ओलिफिन्स, ठीक है, ये क्या आपके पैराफिन्स। ओके, तो इस प्रोसेस पूछा है, ये कह रहा है कि कौन सी प्रक्रिया है ना, तो फर्स्ट आपको दिया कौन सा दिया हेलोजनीकरण, तो सी एल टू से रिएक्शन कराओगे तो बेटा एक यहाँ सी एल आ जाएगा, यहाँ सी एल आ जाएगा, हैलाइड बनेगा, डाई हैलाइड बनेगा, तो ये तो नहीं हो सकता। निर्जलीकरण कराओगे तो निर्जलीकरण तो बेटा निर्जलीकरण तो उसका होगा जिसमें OH ग्रुप प्रेजेंट होगा, यहाँ OH ग्रुप प्रेजेंट नहीं है सो निर्जलीकरण भी नहीं होगा, डिहाइड्रेशन नहीं होगा, ठीक है, तो ये भी नहीं होगा। नेक्स्ट दिया आपको हाइड्रोजनेशन दिया है, हाइड्रोजनीकरण यानी इसकी रिएक्शन हाइड्रोजन से करवाई जाए, तो हाइड्रोजन से कराओगे बॉन्ड ब्रेक होगा, दोनों पे एक एक हाइड्रोजन क्या होगा, ऐड होगा। ये रिएक्शन होती है अपने <clears throat> किसी कैटलिस्ट की प्रेजेंस में होती है, निकल प्लेटिनम, प्लेटिनम है, पैलेडियम है, जिसको अपन बोलते हैं कैटालिटिक हाइड्रोजनेशन बोलते हैं, उत्प्रेरकीय हाइड्रोजनीकरण, ठीक है। तो अगर इससे कराओगे दोनों पे हाइड्रोजन पाई बॉन्ड ब्रेक होगा, दोनों पे हाइड्रोजन ऐड होगा, क्या बनेगा बेटा, C S three bond C S three बन जाएगा। प्रोसेस सही है आपका, आंसर यही आएगा। दूसरा आपको दिया है जल अपघटन, हाइड्रोलाइसिस। हाइड्रोलाइसिस उसी का होता है जब उसमें <clears throat> hydrolysis आपको करवाना है तो उसके साथ आपको वाटर मॉलिक्यूल, एल्कीन की रिएक्शन वाटर मॉलिक्यूल के साथ करवानी होगी, तो वो उससे अगर कराओगे तो अल्कोहल बनेगा, क्या बनेगा, अल्कोहल बनेगा, ठीक है, तो आपके अल्केन नहीं बनेगा। तो आपका जो आंसर होगा वो हाइड्रोजनीकरण होगा, हाइड्रोजनेशन, थर्ड ऑप्शन राइट होगा। नेक्स्ट चलिए बेटा, 43 नंबर का क्वेश्चन है, आपको दिया है <clears throat> एक कंपाउंड दिया है, ये दीजिए, ये मान लो या ये मान लो, बात एक ही है, का ओजोनोलाइसिस करवाना है, ओजोनोलाइसिस करवाना है और पूछा है ओजोनोलाइसिस करवाने पर क्या देगा, तो इसका ओजोनोलाइसिस करवाओगे, ओजोनोलाइसिस आपके पहले भी आ चुका, मैंने कहा जब ओजोनोलाइसिस कराते हो तो सीधा सा है कि डबल बॉन्ड को ब्रेक करो, डबल बॉन्ड ब्रेक करोगे, यहाँ ऑक्सीजन ऐड कर दो और यहाँ ऑक्सीजन ऐड कर दो, कंपाउंड बन जाएगा, ऑक्सीडेशन ही तो होता है, ठीक है। पहले ओजोनाइड बनाओ, फिर बाद में जिंक और एस टू से रिएक्शन करवाओ। एक डायरेक्ट अपन सोचे तो ऑक्सीडेशन होता है पाई बॉन्ड ब्रेक करना, इसका ऑक्सीजन ऐड करना और यहाँ ऑक्सीजन ऐड करना, एक एक ऑक्सीजन ऐड, तो यहाँ ऑक्सीजन ऐड करोगे तो क्या बन जाएगा बेटा, ये डबल बॉन्ड हो, ठीक है, साइक्लिक कीटोन बन जाएगी, प्लस यहाँ ऑक्सीजन ऐड करोगे तो क्या बन जाएगा बेटा, सी एस टू, ओके। ये दो प्रोडक्ट आपके बनते हैं, कौन से, फर्स्ट नंबर का आंसर सही होगा। <clears throat> सी एच ओ नहीं बनेगा, सी ओ सी एस थ्री नहीं बनेगा, नन ऑफ these नहीं होगा। <clears throat> कौन सा आंसर सही होगा बेटा, फर्स्ट आंसर आपका क्या होगा, सही होगा, ठीक है। चले बेटा नेक्स्ट चले, क्वेश्चन दिया है आपसे, पूछा major product of the following reaction, कि आपके जो आपको जो रिएक्शन दिया उसमें मेजर प्रोडक्ट क्या होगा, ठीक है। आपको दिया क्या है, आपको दिया है कि C S three, C S two, C S three का आपको के एम एन ओ फोर, ठीक है, और के एम एन ओ फोर के साथ एसिडिक मीडियम दिया है, एसिडिक मीडियम दिया तो क्या करवाना है, ऑक्सीडेशन करवाना है एसिडिक मीडियम में, ओके। तो ध्यान रखना बेंजीन से कोई ग्रुप जुड़ा है और K M N O four acidic medium में ले रहे, तो जैसे मान लीजिए सी एस थ्री जुड़ा है, ओके, तो सी एस थ्री आपका कन्वर्ट हो जाएगा सी डबल ओ एच में, सी एच थ्री किसमें कन्वर्ट हो जाएगा बेटा? सी डब्ल्यू एच में। पहले एल्डिहाइड बनेगा, फिर बाद में कार्बोक्सिलिक एसिड बनाता है, तो आपके सी एच थ्री कन्वर्ट होता है सी डब्ल्यू एच में। और अगर बेंजीन पे C S two C S three जुड़ा है तो एक चीज ध्यान रखना कि लास्ट वाले कार्बन का सी डब्ल्यू एच नहीं बनता बेटा, इसका नहीं बनेगा, ये नहीं बनेगा। बेंजीन से जो कार्बन अटैच होता है उसका क्या बनता है? सी डब्ल्यू एच बनता है, बाकी के क्या बन जाते हैं? सी ओ टू और एच टू ओ बनते हैं। ठीक है, तो आपसे कितना भी बड़ा ग्रुप जुड़ा हो, एक बात ध्यान रखना, मान लीजिए यहाँ पे ये जुड़ा है तो बेंजीन से अटैच कार्बन का क्या बनाओगे? सी डब्ल्यू एच बनाओगे, यानी बेंजोइक एसिड बनाना है। क्या बनाना है? बेंजोइक एसिड बनाना है। ठीक है, आपको यहाँ दिया क्या है? आपको यहाँ सी एच थ्री दिया है तो ये भी किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? सी डब्ल्यू एच में। आपको यहाँ C S two C S three दिया है, ये भी किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? सी डब्ल्यू एच में। ओके, तो दोनों कन्वर्ट हो जाएंगे, आपका मिथाइल ग्रुप और इथाइल ग्रुप दोनों कन्वर्ट होंगे सी डब्ल्यू एच में। तो पैरा पोजीशन पे, आमने सामने की पोजीशन पे क्या आ जाएगा बेटा? सी डब्ल्यू एच आ जाएगा। तो यहाँ देखो आपका जो प्रोडक्ट दे रखा है, इस प्रोडक्ट में यहाँ सी डब्ल्यू एच है बट यहाँ नहीं है, तो ये नहीं होगा। ठीक है, इसमें आपका ये सी डब्ल्यू एच में बन गया बट सी एच थ्री नहीं है, तो ये भी नहीं होगा। थर्ड प्रोडक्ट में देखें देखो आपका ये भी सी डब्ल्यू एच बन चुका है और ये भी किस में कन्वर्ट हो रहा है? सी डब्ल्यू एच में, तो थर्ड ऑप्शन आपका राइट है। और यहाँ देखें तो ये कन्वर्ट इसमें लास्ट में, तो ये भी नहीं होगा। तो आंसर क्या होगा बेटा? थर्ड आंसर राइट होगा। दोनों ही आपके सी एच थ्री और इथाइल ग्रुप दोनों किसमें कन्वर्ट हो जाएंगे? कार्बोक्सिलिक एसिड समूह में, ग्रुप में कन्वर्ट हो जाएंगे। ठीक है, तो आंसर थर्ड राइट होगा। ठीक है, मेजर प्रोडक्ट आपका ही होगा। आपसे मेजर प्रोडक्ट पूछा है, ठीक है, पहले तो एक एक कन्वर्ट होंगे तो माइनर पूछता तो हो सकता, बट मेजर पूछा है, यहाँ ध्यान रखना मेजर प्रोडक्ट पूछा है तो मेजर प्रोडक्ट जो सबसे अंतिम यानी लास्ट वाला एंड प्रोडक्ट जो होता है, और एंड प्रोडक्ट आपका यही होगा। ठीक है, चले 45 आपको दिया है एक रिएक्शन दिए, उसमें आइडेंटिफाई करना है ए को। ठीक है, रिएक्शन में आइडेंटिफाई करना है ए को। आपको जिंक के साथ रिएक्शन और हीट करना है। किसके साथ रिएक्शन दी है? जिंक के साथ दी है और हीट करना है। तो जिंक के साथ रिएक्शन कराओगे तो यहाँ से बेटा क्या चीज बाहर निकल जाएगी? बी आर, चारों बी आर बाहर निकलेंगे। तो ये भी किसमें चेंज होगा? फ्री रेडिकल में। ये भी फ्री रेडिकल में, ये भी आपका फ्री रेडिकल बनाएगा और ये भी आपका क्या बनाएगा? Free radical. तो ये दोनों फ्री रेडिकल आपस में रिएक्शन कर लेंगे, ये दोनों फ्री रेडिकल आपस में रिएक्शन कर लेंगे, तो कंपाउंड आपका क्या बन जाएगा? इससे ध्यान रखना, आपने दिया C S two C C S two, ठीक है, ये सी एस टू और यहाँ पे भी क्या सी एस टू, तो ये फ्री रेडिकल इसके साथ बॉन्ड बनाएगा, ये फ्री रेडिकल इसके साथ बॉन्ड बनाएगा, ये आपका प्रोडक्ट होगा। देख लीजिए करना क्या है, टू जेड एन मॉलिक्यूल काम आएंगे, जेड एन बी are to बाहर हो जाएगा, ठीक है, और बने क्या फ्री रेडिकल, और फ्री रेडिकल दोनों कार्बन आपस में क्या करेंगे, और तो किसके साथ अटैच होगा, है ना, तो पास पास वाले दोनों कार्बन आपस में क्या करेंगे, बॉन्डिंग करेंगे, तो यहाँ बॉन्ड बनेगा और यहाँ बॉन्ड बनेगा, तो क्या बन सकता है आपका, इधर देखें तो ये बनेगा नहीं, सेकंड नंबर का ऑप्शन, सेकंड साइक्लिक स्ट्रक्चर बन जाएगी ना, ये देखो ये, ये दोनों क्या बन रहे, ये देखिए ये वाली यही तो स्ट्रक्चर है, तो सेकंड नंबर का प्रोडक्ट है, थर्ड बनेगा नो, और फोर्थ भी नहीं बनेगा, तो आंसर क्या होगा आपका, सेकंड आंसर होगा। ठीक है, इजी सा क्वेश्चन है आपके जिंक ब्रोमाइड। चलो ठीक है, नेक्स्ट दिया है which is the following is not formed by the reductive ozonolysis of orthoxylene. Orthoxylene दिया है और ये कह रहा है ऑर्थोजाइलिन का अपन ओजोनोलाइसिस करवाएं यानी ओजोनीकरण करवाएं, तो इनमें से कौन सा नहीं बनता, ये ध्यान रखना। आपको ऑर्थोजाइलिन दिया, यही दिया, ठीक है, और इसकी ओजोन से रिएक्शन करवानी है, ये तो इसका रेजोनेंस हाइब्रिड है, ध्यान रखना, रेजोनेंस क्या है, हाइब्रिड है। अगर इसकी रेजोनेंस स्ट्रक्चर बनाए तो दो होती है आपके, एक तो ये बनती है यहाँ सी एस थ्री, यहाँ सी एस थ्री, और एक दूसरा हाइब्रिड की बात, स्ट्रक्चर की बात कर रहा हूं, तो ये बॉन्ड यहाँ है, अब की बार यहाँ होगा, ये बॉन्ड यहाँ आ जाएगा, ये रोटेट कर दो और ये वाला ये आ जाएगा, बॉन्डिंग चेंज है भैया अंदर के दोनों, ध्यान रखना, ठीक है। यहाँ पे सी एस थ्री आ जाएगा और यहाँ पे सी एस थ्री आ जाएगा, ठीक है। बात कर रहा ऑर्थोजाइलिन, ऑर्थोजाइलिन का मतलब ये, क्योंकि यही तो स्ट्रक्चर एग्जिस्ट करती है, ये तो रेजोनेंस स्ट्रक्चर है जो एक दूसरे में कन्वर्ट होती रहती है, एग्जिस्ट नहीं करती है। जो रियल स्ट्रक्चर है वो आपकी ये है। आपसे ऑर्थोजाइलिन ये पूछा है, तो इसमें दोनों का होगा, ध्यान रखना, इसका भी होगा और इसका भी होगा, दोनों स्ट्रक्चर का क्या होता है, ओजोनोलाइसिस होता है। तो जब बेटा इसका करवाते हो तो ध्यान रखना, इसका करवाओ, ये बॉन्ड ब्रेक होगा, ये बॉन्ड ब्रेक होगा, ये बॉन्ड ब्रेक होगा, हाँ या ना। तो एक तो कंपाउंड आपका ये बन जाएगा, दूसरा कंपाउंड आपका ये बन जाएगा, तीसरा कंपाउंड आपका ये बनेगा। ओके, यहाँ पे मैंने वो अभी थोड़ी देर पहले भी बताया था आपको कि ओजोनोलाइसिस में जहां से बॉन्ड ब्रेकिंग करवाते हो डबल बॉन्ड की, वहां पे ऑक्सीजन ऐड कर दो, तो यहाँ ऑक्सीजन होगा, यहाँ ऑक्सीजन, इस जगह ऑक्सीजन आएगा, ऑक्सीजन ऑक्सीजन ऑक्सीजन। तो देखो ये वाला जो बनता है, ये कार्बन क्या है, सी एच है ना, ये कार्बन सी एच, ये कार्बन सी एच, तो ये C H O double bond C H O, तो एक तो बना इसमें C H double bond O bond C H double bond O.
ओजोनाइड ही तो बनेगा दोनों से। एक यहां से बनाओगे तो देखो C H three C double bond O C H O, तो दूसरा बनेगा आपका C H three C double bond O C H O, methyl glyoxal बनेगा। ये भी क्या बना बेटा देखो C H three C double bond O C H O, यानी दो मॉलिक्यूल आपके ये बने, राइट। इसका करवाते हैं तो इसका करवाओगे बेटा एक तो आपका ये बन जाएगा, ठीक है, दूसरा आपका ये बनेगा और तीसरा आपका ये बनेगा, ठीक है। इस कार्बन पे ऑक्सीजन, यहाँ ऑक्सीजन, यहाँ ऑक्सीजन, यहाँ ऑक्सीजन, ये ऑक्सीजन और ये आपका ये ऑक्सीजन, यही बनेगा। इसकी बात करें देखो ये क्या बना, C H O bond C H O, तो C H double bond O C H double bond O. इसकी बात करें तो ये भी क्या बना, C H double bond O C H double bond O, तो दो मॉलिक्यूल किसके बने, C H double bond O के। प्लस इसकी बात करें तो इसकी बात करें बेटा C H three C O C H three C O bond है, तो C H three C double bond O C double bond O C H three, okay. तो तीन तीन टाइप के प्रोडक्ट बन रहे हैं, तीन टाइप के कौन से हो गए बेटा ध्यान रखना। एक प्रोडक्ट तो ये आपका ये हो गया, एक प्रोडक्ट तो आपका ये हुआ, दूसरा प्रोडक्ट आपका ये हुआ और तीसरा प्रोडक्ट आपका ये हुआ। इसका नाम क्या हो गया, ग्लाइऑक्सिल, ठीक है। इसका नाम क्या हुआ बेटा, मेथिल ग्लाइऑक्सिल। देखो मिथाइल आ रहा है ना, मिथाइल ग्रुप आ रहा है, तो मिथाइल ग्लाइऑक्सिल, मिथाइल ग्लाइऑक्सिल। इसका नाम क्या हुआ, ये तो ग्लाइऑक्सिल ही हो गया ना, सेम है वो और ये सेम है, ये तो ग्लाइऑक्सिल ही आपका, ये तो सेम है। और इसमें कितने मिथाइल आ गए, दो, तो इसको अपन लिखते हैं डाई मिथाइल ग्लाइऑक्सिल। तो तीन टाइप के प्रोडक्ट मिलते हैं। तो आपसे पूछा क्या कौन सा नहीं नहीं बनेगा, ठीक है, यही पूछा आपसे, नहीं बनेगा। तो ग्लाइऑक्सिल मिल रहा है, मिल रहा है, ये रहा, ठीक है। एथिल ग्लाइऑक्सिल नहीं मिल रहा, ये मिथाइल है और वो डाई मिथाइल है, तो ये नहीं मिल रहा, तो यही आंसर होगा। डाई मिथाइल मिल रहा है, मिल रहा है, और मेथिल ग्लाइऑक्सिल मिल रहा है, ये ये तीनों मिलते हैं, ये भी मिलता है, ये भी मिलता है और ये भी मिलता है, बट ये नहीं मिलता। कौन सा नहीं मिलता, तो आपका आंसर क्या होगा बेटा, इथाइल ग्लाइऑक्सिल नहीं बनता। ओके, तो ध्यान रखना ऑर्थोजाइलिन का जब भी करवाते हो तो उससे इथाइल ग्लाइऑक्सिल नहीं बनता। नेक्स्ट चलें, आंसर क्या होगा इसमें, सेकंड होगा, ध्यान रखना। 47 ये कह रहा है the following reaction is one example of, ठीक है, कि आपको एक अभिक्रिया दी है, रिएक्शन दी है, और वो कौन से टाइप का, कौन से टाइप की रिएक्शन को रिप्रेजेंट कर रही है, यानी उसमें कौन से टाइप की रिएक्शन प्रेजेंट है, ठीक है। आपको दिया है, देखो रिएक्शन को देखें तो सी थ्री एच एट की रिएक्शन हो रही है सी एल टू से, C three H eight, आपको कोई अल्केन दी है, ये देखो C S three C S two C S three, यही है, ओके। और वो सी एल टू से रिएक्शन करवा रहा है, सी एल टू से रिएक्शन करवा के बना रहा है C S three C H C L C H C L, ये बना रहा है, ठीक है, ये बना रहा है या जेमडाई हेलाइड जो भी बना रहा है, यहाँ स्पेसिफाई नहीं कर रखा किसको बना रहा है। तो वो कह रहा है साथ में तो हाइड्रोजन को रिप्लेस करोगे, किसको रिप्लेस करना है यहाँ से, हाइड्रोजन को। तो एक हाइड्रोजन रिप्लेस होगा Cl के साथ, दूसरा हाइड्रोजन रिप्लेस होगा Cl के साथ, तो आपका टू एच सी एल बन रहा है। रिएक्शन को देख के पता लग रहा है कि यहाँ से हाइड्रोजन जा रहा है और यहाँ पे Cl आ रहा है, ठीक है, इसका मतलब सब्स्टिट्यूशन हो रहा है, एडिशन नहीं हो रहा, सब्स्टिट्यूशन हो रहा है। एडिशन होता तो एडिशन में पाई बॉन्ड ब्रेक होता और दो सिग्मा फॉर्म हो जाते हैं, ठीक है, बट यहाँ हाइड्रोजन का रिप्लेस हो रहा है किससे, Cl से। तो ये इसने कहा है एडिशन रिएक्शन नहीं, एडिशन रिएक्शन नहीं है, क्योंकि एडिशन रिएक्शन में बेटा पाई बॉन्ड ब्रेक होता है और सिग्मा बॉन्ड का फॉर्मेशन होता है, ठीक है, उसमें कोई बाहर नहीं जाता। अगला कहा इसने सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, जी बिल्कुल यही आंसर आपका, प्रतिस्थापन अभिक्रिया, ध्यान रखना, हाइड्रोजन जा रहा है और Cl का अटैक हो रहा है वहां पे, तो प्रतिस्थापन है। एलिमिनेशन रिएक्शन नहीं, एलिमिनेशन रिएक्शन में क्या होता है, कोई आपके पास एक बड़ा मॉलिक्यूल होता है, उसके अंदर से एक छोटे मॉलिक्यूल का क्या होता है, निष्कासन होता है, यानी बाहर हो जाता है, ठीक है, और नन ऑफ this, तो इनमें से ये भी नहीं है, ये भी नहीं है और ये भी नहीं। कौन सा आंसर आपका, सेकंड आंसर आपका क्या होगा, राइट होगा, ठीक है। अड़तालीस, 48 में आपसे दिया है कि कौन सी अल्काइन ठंडा तनु क्षारीय KMnO4 के साथ ऑक्सीकरण करवाने पर पायरुविक अम्ल देती है। The alkyne which give pyruvic acid C H three C O C W होता है फॉर्मूला, ठीक है, on oxidation with cold dilute alcoholic KMnO4। आपको दिया है C S three C double bond O C double O H, ये दिया ना, ये कह रहा है ये किसका, इनमें से कौन सी अल्काइन का ऑक्सीडेशन करवाए अपने को मिल जाए। पहली बात तो देखो बेटा यहाँ कार्बन कितने हैं, one two three, one two three, तो रिएक्टेंट में तीन कार्बन होने चाहिए, तो आइडेंटिफाई करें तो देखो बेटा इसमें कितने हैं, दो, ये नहीं हो सकता, इसमें कितने हैं फोर, ये भी नहीं हो सकता, इसमें कितने हैं फोर, ये भी नहीं हो सकता, ये हो सकता, ठीक है भाई। इजी वे तरीका, आप इजी वे प्रोसेस देखना चाहो, आसान सा तरीका देखना चाहो तो बता रहा हूं मैं कि यहाँ प्रोडक्ट में तीन कार्बन है, ठीक है, और तीन कार्बन वाला रिएक्टेंट होना चाहिए, तो ये नहीं हो सकता, चार कार्बन है इसमें भी, इसमें भी चार कार्बन नहीं होगा, इसमें दो कार्बन नहीं होगा, और ये आपका आंसर हो जाएगा नंबर एक। दूसरा, अगर बात देखें अपन, अगर ऑक्सीडेशन करवाएं तो C H triple bond C H का ऑक्सीडेशन करवाएं तो दोनों पाई बॉन्ड ब्रेक होंगे, आपका बन जाएगा बेटा C H single bond C H double bond O double bond O, glyoxal बन जाएगा, ठीक है। तो ग्लाइऑक्सिल नहीं चाहिए अपने को, तो ये चाहिए।
सेकंड करवाएं C S three C triple bond C H, okay. तो इसका क्या करवाओगे, के एम फोर के साथ ऑक्सीडेशन करवाओगे, ठीक है। तो दोनों पे क्या बेटा आ, आपके दोनों पाई बॉन्ड ब्रेक होंगे, तो दोनों पाई बॉन्ड ब्रेक होंगे तो ये बनेगा सी एस थ्री। इसके पास दो इलेक्ट्रॉन आए तो ऑक्सीडेशन होगा तो क्या बन जाएगा सी ओ, और इसके पास भी दो इलेक्ट्रॉन आए ऑक्सीडेशन होगा तो ये भी बन जाएगा सी एच ओ, ठीक है। और सी एच ओ का फर्दर ऑक्सीडेशन होगा, फर्दर ऑक्सीडेशन होगा तो इसका नाम होता है पायरुविक एल्डिहाइड, पायरुविक एल्डिहाइड नाम होता है, ठीक है। बट आपको तो दिया है पायरुविक एसिड नाम दिया है, ठीक है। तो फर्दर सी एच ओ का फर्दर ऑक्सीडेशन होगा और फर्दर ऑक्सीडेशन होगा तो सी एच ओ किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, सी डबल एच में, तो आपका ये प्रोडक्ट बन जाएगा, ठीक है। इनसे भी नहीं बनेगा, इससे डाइकीटोन बन जाएगा और इससे भी जो बनेगा आपका कंपाउंड उसमें बट चार कार्बन का बनेगा, ये ध्यान रखना। हाँ बन तो जाएगा सी डबल बॉन्ड और ये सी डबल एच में कन्वर्ट होगा, बट चार कार्बन होंगे, आपको चाहिए कितने, तीन कार्बन का, पायरुविक चाहिए, पायरुविक नहीं बनेगा इससे, इतना याद रखना, ठीक है। तो ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, ये नहीं होगा। सेकंड नंबर का आंसर आपका क्या होगा, राइट होगा। चले फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन का क्वेश्चन दे रखा आपको, which does not decolourise B R two bromine water, है ना। कि आप ये कह रहे हैं कि इनमें से कौन सा ब्रोमीन वाटर को रंगहीन नहीं करता, ठीक है। ब्रोमीन को रंगहीन करने के लिए, कलरलेस करने के लिए, डीकलराइज करने के लिए, ब्रोमीन का कलर जो उड़ा दे, ब्रोमीन आपके लगभग कैसे होती है बेटा, रेड कलर की, ठीक है, उसके कलर को कलरलेस कर दे, उसके लिए ध्यान रखना, अगर किसी अनसेचुरेटेड कंपाउंड की रिएक्शन अगर ब्रोमीन के साथ करवाते हो तो उसमें एडिशन रिएक्शन होगी, प्रेजेंस ऑफ द CCl4। तो जैसे ही आपने किसी अनसेचुरेटेड कंपाउंड, जैसे कोई डबल बॉन्ड वाला है, ट्रिपल बॉन्ड वाला है, तो ब्रोमीन के साथ रिएक्शन करेगा तो डाइब्रोमाइड बना ले। जैसे मान लीजिए ये आपने लिया C S two double bond C S two और इसकी ब्रोमीन के साथ रिएक्शन करवा रहे हो सी सी एल की, सी सी एल फोर की प्रेजेंस में, तो ब्रोमीन है तब तक तो उसका कलर है, बट जैसे ही अनसेचुरेटेड कंपाउंड के साथ रिएक्शन कराओगे तो प्रोडक्ट क्या बन जाएगा, C S two C S two B R B R. अब बी आर टू एक साथ, अब बी आर टू थोड़ी है, है ना, डाइब्रोमाइड बन चुका, तो यहां उसका कलर क्या हो जाएगा, डिकलराइज हो जाएगी ब्रोमीन। कब होती है, जब अनसेचुरेटेड कंपाउंड हो, ये कंडीशन है, ध्यान रखना। तो आप तो ब्रोमीन को डीकलराइज कौन करता है, ब्रोमीन को डीकलराइज आपको बेटा ध्यान रखना अनसेचुरेटेड कंपाउंड करते हैं। तो सीधा सा आंसर है, आपको क्या देखना है, पाई बॉन्ड वाला कंपाउंड देख लो, वो तो क्या करेगा, उसको डीकलराइज कर देगा, जिसमें पाई बॉन्ड नहीं है वो उसको डीकलराइज नहीं करेगा। तो आपको यहाँ पाई बॉन्ड वाला कंपाउंड है तो ये कर देगा, यहाँ पाई बॉन्ड है, इसमें पाई बॉन्ड है, बट सी टू एच सिक्स में पाई बॉन्ड नहीं है, ये ध्यान रखना। सी टू एच सिक्स में C S three bond C S three, इसमें पाई बॉन्ड नहीं है, तो यह डिकलराइज नहीं करे, तो आपका आंसर भी यही होगा। आपसे ये पूछा जो नहीं करता है, ध्यान रखना ये तीनों कंपाउंड आपके डीकलराइज कर देंगे, ये ध्यान रखना तीनों कंपाउंड, ओके, बट ये आपका डीकलराइज नहीं करेगा। कौन नहीं करेगा? एथेन नहीं करेगा। नेक्स्ट पे चलें। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिया है the reagent used for dehydration is, है ना, कि निर्जलीकरण के लिए प्रयुक्त अभिकर्मक कौन सा है। निर्जलीकरण जैसे आपको ये दिया C S three C S two O H, और डिहाइड्रेशन करवाना है तो अपन ने दे दिया कंसंट्रेट H two S O four. Dehydration का मतलब क्या होता है? एच टू ओ बाहर होना, तो यहाँ से अल्फा, यहाँ से क्या जाएगा ओ एच अल्फा से, तो बीटा से क्या जाता है बेटा, यहाँ से एच जाता है, ये एच ये ओ एच, क्या बाहर हो गया एच टू, तो प्रोडक्ट क्या बनेगा बेटा C S two double bond C S two, alkene बन जाएगी। तो ये डिहाइड्रेशन हो गया, और ये किसकी प्रेजेंस में हुआ बेटा? कंसंट्रेट एच टू एस ओ फोर की प्रेजेंस में। ये क्या करता है बेटा? एच आयन रिलीज करता है, और एच आयन का अटैक होगा कहाँ? यहाँ इस पे, तो ये क्या बन जाता है ओ एच टू, और ओ एच टू बनता है, फिर बाद में ये क्या है, ये बॉन्ड देगा तो एच टू ओ बाहर हो जाता है, और ये किसमें चेंज होता है? कार्बोकेटाइन। यही तो प्रोसेस है, मैकेनिज्म देखे तो। तो कंसंट्रेट एच टू एस ओ फोर है वो आपका डिहाइड्रेशन में यूज होता है, मतलब एच टू को बाहर निकालने में यूज होगा, ठीक है। पी टू ओ फाइव है वो भी आपके डिहाइड्रेशन में क्या आता है, काम आता है, ठीक है। डिहाइड्रेशन में आप दो अल्कोहल लेते हो, देखो C S three C S two O H, ठीक है, और दो मॉलिक्यूल की रिएक्शन कराओगे तो यहाँ से एच टू बाहर हो जाता है, डिहाइड्रेशन काम आएगा। ए एल टू ओ थ्री है वो भी आपके इथर इसमें काम आता है, दो मॉलिक्यूल में एलुमिना इथर बनाता है, क्या बनाता है? ईथर बनाता है। तो यह रिएजेंट भी काम आता है, ये भी काम आएगा, ये भी काम आएगा, तीनों ही अपन बात यह कह सकते हैं कि ये जो तीनों रिएजेंट है, ये वाला, ये वाला और ये वाला, तीनों रिएजेंट अल्कोहल का डिहाइड्रेशन करवाने में काम आते हैं, ठीक है। ये आपके कार्बोक्सिलिक एसिड में भी काम आता है, बी टू ओ फाइव एनहाइड्राइड बनाते हो ना, C S three C O O O H plus C S, क्या बनता है, एनहाइड्राइड बनाते हो, C S three C O O C O C S three, क्या बनाते हो, एनहाइड्राइड बनाते हो। तो तीनों आपके जो मॉलिक्यूल है, ये वाला, ये वाला और ए एल टू ओ थ्री वाला भी, ये तीनों आपके डिहाइड्रेटिंग एजेंट है, मतलब निर्जलीकारक का काम करते हैं, ठीक है। तो आंसर होगा आपका उपरोक्त सभी, ध्यान रखना आंसर क्या होगा बेटा, उपरोक्त सभी, आंसर होगा उपरोक्त सभी, ठीक है, all of these. Fourth answer आपका क्या होगा, राइट होगा। नेक्स्ट चलें, आ जाइए, which cannot be prepared by Kolbe electrolytic reaction using single salt, ठीक है, जिसे कोल्बे विद्युत अपघटनी अभिक्रिया द्वारा एकल लवण का उपयोग करके तैयार नहीं कर सकते, एकल लवण का, ठीक है। तो उसमें देखो आपको मैं बताऊं सी एच फोर नहीं बनेगा, कौन नहीं बनेगा, आंसर आपका सी एच फोर होगा। अब ट्राई कर लेते हैं। मैंने कोई कंपाउंड लिया आपका H C O O K, first ये बनेगा भाई, स्टार्टिंग का जो एसिड होता है वो कौन सा होता है बेटा, एच सी डब्ल्यू एच होता है, फॉर्मिक एसिड, और उसका सॉल्ट क्या बनेगा, ये है। और अगर इसका अपन कोल्बे करवाएं तो ये यहां से ब्रेक होगा, H C W minus plus K negative positive, और फिर इसका आगे करवाओगे तो ये किसमें चेंज हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन रिलीज करेगा तो एच सी ओ रेडिकल में चेंज होगा। फिर इसमें बॉन्ड ब्रेकिंग करवाओगे तो आपके एच रेडिकल बनेगा, और एच रेडिकल और एच रेडिकल दोनों आपस में रिएक्शन करेंगे तो क्या बनेगा, एच टू बनेगा, तो ये तो बनेगा, राइट। अगर आपके पास ये सी एच थ्री हो, एक कार्बन मैंने इंक्रीज कर दिया, आपके पास क्या हो, सी एच थ्री हो, तो सी एच थ्री है तो ये भी आपका क्या बनेगा, सी एच थ्री रेडिकल बनेगा, ठीक है। और ये भी क्या बनेगा, सी एच थ्री रेडिकल बनेगा, और सी एच थ्री रेडिकल बनेगा तो दूसरा क्या बनेगा बेटा, ये नहीं बन के आपकी बार बन जाएगा सी टू एच सिक्स, क्या बनेगा, सी टू एच सिक्स, तो आपका ये भी बनेगा। सिंगल सॉल्ट की बात कर रहा है, ठीक है। फिर कह रहा है सी फोर एच टेन, तो अगर मैंने यहाँ पे लिया ये कंपाउंड लिया C H three C H two, और C H three C H two लूंगा तो यहाँ रेडिकल बनेगा सी एच थ्री, और ये सी एच टू, ये सी एच टू, ये सी एच थ्री, मतलब यहाँ इथाइल रेडिकल बनता है, C two H five radical बनेगा, और C two H five radical C two H five radical से रिएक्शन करेगा, ठीक है। बोलो बेटा क्या बन जाएगा, सर सी फोर एच टेन बन जाएगा, क्या बनेगा, सी फोर एच टेन बनेगा, ये भी बन जाएगा, ठीक है। तो तीनों बनेंगे, तीनों क्या आपका सी टू एच सिक्स भी बन जाएगा, सी फोर एच टेन भी बन जाएगा, एच टू भी बन जाएगा। ये आपका बनेगा किससे, फॉर्मिक एसिड के सॉल्ट से, एसिडिक एसिड के सॉल्ट से, प्रोपेनोइक एसिड के सॉल्ट से, बट आप सी एच फोर नहीं बना सकते, ठीक है, क्योंकि वहां दोनों रेडिकल आपस में मिलते हैं, दो रेडिकल मिलते हैं। देखो यहाँ लास्ट में, लास्ट वाले प्रोसेस में क्या होते हैं, दो रेडिकल, तो यहाँ तो कार्बन एक ही है, ठीक है, तो कम से कम एक कार्बन वाला कंपाउंड है तो कम से कम आपके दो कार्बन वाला कंपाउंड बनेगा, तो सी एच फोर कभी भी सिंगल सॉल्ट से नहीं बनेगा, तो आंसर आपका हो जाएगा सी एच फोर, ठीक है। चले नेक्स्ट दिया आपको विच स्टेटमेंट इज करेक्ट, ठीक है। ये फिजिकल प्रॉपर्टी का क्वेश्चन है बेटा अल्केन का, अगर आपने एनसीईआरटी का स्टडी ढंग से कर रखा है तो उसमें बता दो। आपने लिखा है alkanes from C H four to C four H ten, यानी सी एच फोर से सी फोर एच टेन तक की जो अल्केन होती है वो क्या होती है, स्टार्टिंग की अल्केन बेटा क्या होती है, कलरलेस ओडरलेस गैसेज होती है, ठीक है। तो सी एच चार कार्बन तक की अल्केन, ध्यान रखना, तो चार कार्बन दे रखे आपको, एक से चार तक के दे रखे अल्केन क्या होती है, कलरलेस होती है, ओडरलेस होती है और गैसें होती है। तो स्टेटमेंट क्या है, सही है, ध्यान रखना।
सेकंड दिया alkanes from C five S twelve to C seventeen S thirty six तक की जो एल्केन होती है वो लिक्विड होती है, और सी सेवनटीन से जो अपर होती है वो आपकी क्या होती है, सॉलिड्स होती है, है ना। तो एल्केन है रंगहीन द्रव होती है, वही होगी ना, कलरलेस लिक्विड होती है। तो ये स्टेटमेंट भी आपका सही है। फिर दिया alkanes are insoluble in water, insoluble, insoluble है बेटा, इनसॉल्युबल अलग अलग नहीं एक साथ है, इनसॉल्युबल है। Alkanes are insoluble in water, insoluble तो अल्केन जल में अविलेय होती है, बात सही है। क्यों? क्योंकि अल्केन जो होती है, मान लीजिए C S three bond C S three, ये नॉन पोलर, कैसा नेचर बेटा इनका, नॉन पोलर नेचर है। वाटर का नेचर कैसा है बेटा, ये तो पोलर है, और आपको पता है सेम डिजोल्व सेम, ओके, समान समान में घोलता है, तो नॉन पोलर नॉन पोलर में ही घुलेगा, नॉन पोलर आपके पोलर में नहीं डिजोल्व होगा। तो जितने भी एल्केन है, एल्केन डिजोल्व होती है, ध्यान रखना, ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में। किसमें डिजोल्व होती है, ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में, ओके। तो एल्केन जल में अविलेय होती है, ये भी सही है। तो तीनों स्टेटमेंट क्या है, सही है। तो चौथा ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। तो आपका आंसर जो आएगा वो आंसर आएगा आपका ये, ठीक है। फोर्थ ऑप्शन आपका क्या होगा बेटा, राइट होगा, ठीक है। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, methane reacts with concentrate HNO3 at high temperature to yield. ये कह रहा है मीथेन की रिएक्शन CH4 की और कंसंट्रेट HNO3 के साथ करवाई जाए, टेम्परेचर हाई टेम्परेचर में करवाए, ठीक है, तो उत्पाद देता है। तो ध्यान रखना HNO3 को आप ब्रेक करते हो किस तरह बेटा, NO2 और OH, NO2 positive बनता है और OH नेगेटिव बनता है। इसके भी बॉन्ड ब्रेकिंग करवा लो, CH3 और H, तो H के साथ कौन चला जाएगा बेटा, OH बाहर, डिहाइड्रेशन हो जाएगा, H2O बाहर हो जाएगा, CH3 के साथ कौन आ जाएगा, NO2। तो आपका प्रोडक्ट बनेगा CH3 NO2 plus H2, nitromethane बनती है। क्या बनता है, नाइट्रोमीथेन। तो ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, आंसर होगा फोर्थ। फोर्थ आंसर आपका राइट होगा, नाइट्रोमीथेन बनेगी, CH3 NO2 बनेगा, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, which of the following alkenes is most stable. निम्न में से कौन सी अल्कीन अधिक स्थायी है? स्थायित्व तो पूछा आपसे, स्टेबिलिटी पूछी है।
अल्किनों की स्टेबिलिटी पूछी है, और अल्किनों की स्टेबिलिटी डायरेक्ट प्रोपोर्शनल होती है number of alpha hydrogen, number of alpha hydrogen, ठीक है। और ये आपको मैंने बताया था जो एक एच ओ एच वाला क्वेश्चन आया था, हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन, हाइड्रोजनीकरण उष्मा वाला क्वेश्चन आया था, वहां मैंने बताया था कि अल्फा हाइड्रोजन जितने ज्यादा होंगे स्टेबिलिटी उतनी ही ज्यादा होगी। ओके, तो आपको आर दिया है, आपको क्या दिया है, आर दिया है, और आर की वैल्यू रखें अप्रोक्स सी एस थ्री, ठीक है, आर की वैल्यू रखें तो आर की वैल्यू मान लीजिए मैंने रखा, क्या रखा बेटा, सी एस थ्री, तो आर की वैल्यू अगर सी एस थ्री रखें तो ये बन जाएगा आपका C S three C C S three double one C C S three C S three, ठीक है। तो टोटल इसमें कितने, बारह हाइड्रोजन अल्फा आते हैं। अगर यहां बात करूं तो यहां कितने अल्फा हाइड्रोजन आते हैं, सिक्स हाइड्रोजन अल्फा आते हैं। अगर यहां बात करें तो यहां थ्री हाइड्रोजन अल्फा आते हैं और यहां जीरो हाइड्रोजन अल्फा के हैं, जीरो, ठीक है। तो देखो ज्यादा कहाँ है, यहाँ बारह हाइड्रोजन है, यहाँ थ्री हाइड्रोजन है, यहाँ सिक्स हाइड्रोजन है, यहाँ जीरो। तो आपसे पूछा है, मैंने क्या कहा, नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन जितने ज्यादा होंगे स्टेबिलिटी उतनी ज्यादा होगी। तो आपकी स्टेबिलिटी कौन बढ़ा रहे हैं, इसमें कौन सा हो जाएगा, एच इफेक्ट हो जाएगा ना, हाइपर, हाइपर कॉन्जुगेशन हो जाएगा, ठीक है। तो आपके जो सबसे अधिक पूछा है, ऑर्डर नहीं पूछा, तो जहां अल्फा हाइड्रोजन ज्यादा है, अल्फा हाइड्रोजन ज्यादा कहाँ है, R two C double one C R two में, तो आंसर आपका क्या होगा, फर्स्ट राइट हो जाएगा, ठीक है। यहाँ resonance hyper conjugation, sorry hyper conjugation क्या होगा, ज्यादा होगा, तो इसकी स्टेबिलिटी क्या हो जाएगी, ज्यादा हो जाएगी, तो आंसर आपका होगा फर्स्ट, ठीक है, ओके। नेक्स्ट दिया, which of the following alkenes is most stable, निम्न में से कौन सी अल्कीन, सॉरी ये तो हो गया ना, ये तो क्वेश्चन हो गया आपका। नेक्स्ट ये है, निम्नलिखित में से जिस यौगिक को ई ए एस के सापेक्ष, इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन के सापेक्ष सबसे आसानी से सल्फोनीकृत किया जा सकता है, among the following the compound that can be most readily sulfonated, ठीक है। तो इसने कहा देखो अब सल्फोनीकृत बोला है, सल्फोनेटेड बोला है, और सल्फोनेशन करवाते हैं बेटा किससे, एच टू एस ओ फोर से, और H two S O four से जो इलेक्ट्रोफाइल आता है वो एस ओ थ्री आता है। एस ओ थ्री आपके एक इलेक्ट्रोफाइल है, क्या है, इलेक्ट्रोफाइल है। और पूछा क्या है, अब इनमें से दिया है तो बेंजीन दिया है, दूसरा क्या दिया है, नाइट्रोबेंजीन दिया है, तीसरा क्या दिया है, टोलुइन दिया है, चौथा क्या दिया है, क्लोरोबेंजीन दिया है।
तो आपको एक ध्यान है कि प्लस एम प्लस एच या प्लस आई वाले जो ग्रुप होते हैं ये तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को इंक्रीज करते हैं, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को इंक्रीज करते हैं, ठीक है। और माइनस एम माइनस एच और माइनस आई वाले जो ग्रुप होते हैं ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को डिक्रीज करते हैं। यहां आप इलेक्ट्रोफाइल का अटैक करवा रहे हो, तो इलेक्ट्रोफाइल का अटैक करवा रहे हो तो इनमें से कोई ऐसा ग्रुप है क्या जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को इंक्रीज कर रहा हो? तो बात करें NO2, NO2 का माइनस एम इफेक्ट है, कौन सा इफेक्ट है? Minus M. CH3 का कौन सा होगा बेटा? प्लस एच इफेक्ट भी हो जाएगा, प्लस एम भी हो जाएगा, एम नहीं होगा, प्लस आई भी हो जाएगा, दोनों इफेक्ट लग जाएंगे, ठीक है। Cl का, Cl का प्लस एम है, बट प्लस एम की अपेक्षा माइनस आई ग्रेटर है, तो ये क्या करता है? डीएक्टिवेट करता है, ध्यान रखना। ओके, ये भी क्या करता है? डीएक्टिवेट करता है। तो इनकी किसकी, नाइट्रोबेंजीन की और क्लोरोबेंजीन की रिएक्टिविटी बेंजीन से भी कम होगी, इससे भी कम होगी, तो ज्यादा कर ये आपका इंक्रीज कर रहा है, इसमें हाइपर कॉन्जुगेशन हो रहा है, ठीक है। तो आपका ध्यान रखना है इसमें हाइपर कॉन्जुगेशन हो रहा है तो ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को क्या कर रहा है? इंक्रीज कर रहा है। तो आंसर होगा आपका टोलुइन। क्या आंसर होगा बेटा? टोलुइन, क्योंकि इसमें हाइपर कॉन्जुगेशन है और तीन इससे जो भी इसका रेजोनेंस बनेगा, अति संयुग्मी संरचनाएं बनती है, रेजोनेंस स्ट्रक्चर बनती है, ज्यादा बनती है, ठीक है। और ये क्या करेगा? ऑर्थो पैरा पे, कहाँ पे? ऑर्थो और पैरा पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को इंक्रीज कर देगा। वो बात अलग है, अपने को तो अटैक करवाना है, जहां इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बेंजीन की ज्यादा होगी, इलेक्ट्रॉन सॉरी इलेक्ट्रोफाइल वहीं पे क्या करेगा? इजी वे अटैक करेगा, ठीक है। तो ये ध्यान रखना। तो आंसर क्या होगा? थर्ड आंसर होगा। नेक्स्ट चलो बेटा, आइसोमेराइजेशन टेक प्लेस विथ, ये कह रहा है समावयवीकरण के साथ, समावयवीकरण, समावयवीकरण के साथ होता है, किसके साथ होता है इनमें से? समावयवीकरण का मतलब ये है कि आपने कोई अल्केन ली है, राइट, ये अल्केन ली, और इनमें से कौन सा कंपाउंड आप डालें कि इसका आइसोमर बन जाए। जैसे ये आइसोमर बना देता हूं और ये आपको एल्केनों में रिएक्शन दे रखी है, तो वहां रिएजेंट याद होना चाहिए कि अगर किस रिएक्टेंट को और किस रिएजेंट के साथ हीट किया जाए, हीट करना पड़ेगा तो आपको ये मिल जाए। आपसे ये पूछा है ये आइसोमर है किसका, ये तो एन पेंटेन है, ठीक है, और ये आइसोपेंटेन है।
क्या बन गया इसका, ये कौन सा आइसोमर हो गया, चैन आइसोमर हो गया ना। नंबर ऑफ कार्बन क्या चैन में चेंज हो रहे हैं, यहाँ फाइव कार्बन की चैन है, यहाँ फोर कार्बन की चैन है। तो के एम एन ओ फोर से ऑक्सीडेशन होता है, नहीं होगा। K two C R two seven से नहीं होगा, ऑक्सीडेशन होता है। ए जी सी एल से नहीं होता। एनहाइड्रस A L C L three का यहाँ पे यूज करेंगे, किसका यूज करेंगे, एनहाइड्रस A L C L three का और एच सी एल का यूज अपन करेंगे। तो ये रिएजेंट अपने काम आएगा। तो सेकंड रिएजेंट आपका क्या होगा, सेकंड ऑप्शन क्या है, राइट आंसर है। ठीक है, नेक्स्ट चले बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिया है, ethyl iodide and propyl iodide are followed to undergoes Wurtz reaction. आपको क्या दी है बेटा, वुर्ट्ज़ रिएक्शन दी है। The alkane which will not be obtain. तो आपको दिया गया है ethyl iodide C S three C S two I plus दूसरा दिया है एन प्रोपिल आयोडाइड, तो एन प्रोपिल आयोडाइड, ठीक है, सोडियम की प्रेजेंस और ड्राई ईथर की प्रेजेंस में रिएक्शन करवाओगे। ओके, तो फ्री रेडिकल मैकेनिज्म होगी, तो यहाँ से आई ब्रेक होगा, आई ब्रेक होगा, ये फ्री रेडिकल बनेगा, ये भी फ्री रेडिकल बनेगा। अब आपसे क्वेश्चन क्या पूछा है, निम्न में से कौन सी अल्केन प्राप्त नहीं होती, the alkane which will not be obtain, कौन सी अल्केन नहीं बनती। अब देखो यहाँ फ्री रेडिकल, दो टाइप के फ्री रेडिकल बन रहे हैं, एक तो आपका ये बन रहा है C S three C S two, एक आपका ये बन रहा है, ठीक है। तो सॉल्यूशन में ये आपके क्या बनेंगे, खूब सारे रेडिकल बनेंगे। तो यह रेडिकल और अपने ही रेडिकल के साथ अगर रिएक्शन करें तो ब्यूटेन बन जाएगी, एक तो ब्यूटेन बन सकती है भाई, दो रेडिकल आपस में ये खुद के रिएक्शन करें, अगर ये दो खुद के अपन रिएक्शन करें तो हेक्सेन बन जाएगी, क्योंकि तीन कार्बन का और तीन तीन कितने हो जाएंगे, छह कार्बन, तो छह कार्बन का कंपाउंड बन जाएगा, एक हेक्सेन बन जाएगी। अगर खुद के दोनों रेडिकल रिएक्शन करें ब्यूटेन बन जाएगी, खुद के तीनों दोनों रेडिकल रिएक्शन करें तो हेक्सेन बन जाएगी, और ये दोनों आपस में रिएक्शन करें तो पेंटेन बन जाएगी। तो आपका ये बनता है C S three C S two C S two C S two C S three. तो तीन एल्केनों का क्या बनेगा, मिक्सचर बनेगा। अब ये बन रहे हैं, तो आपसे पूछ रहा है निम्न में से कौन सी एल्केन प्राप्त नहीं होती, ब्यूटेन बनती है, साफ बनती है, ये ब्यूटेन है, ये रही, ओके ब्यूटेन बन रही है। प्रोपेन बनती है, नहीं प्रोपेन कहीं नहीं बन रही, यही आपका आंसर होगा, प्रोपेन नहीं बन रही है। पेंटेन बन रही है, बिल्कुल बन रही है, ये देखो पेंटेन, ठीक है। हेक्सेन बन रही है, बिल्कुल, ये आपकी क्या है, हेक्सेन, ये क्या है, हेक्सेन है। तो प्रोपेन नहीं बनती, प्रोपेन आपका क्या होगा, आंसर होगा, ध्यान रखना प्रोपेन क्या होगा, आंसर होगा। आपसे नहीं बनती वो पूछा ना, तो ब्यूटेन बन रहा है, पेंटेन बन रहा है और हेक्सेन बन रहा है। नेक्स्ट चले, ओके, एक रिएक्शन दिया आपको P H C triple bond C C S three, ठीक है, आपको ये दिया है P H C triple bond C C S three और मरकरी आयन की प्रेजेंस में दिया है। किसके आयन की प्रेजेंस में दिया है? मरकरी, तो वाटर का एडिशन होगा। किसका होगा बेटा? वाटर का एडिशन होगा। तो इसमें बॉन्ड ट्रांसफर कराओगे, ये लीजिए बॉन्ड ट्रांसफर हो गया सर, नो एक मिनट लिख लेते हैं, ठीक है, ओके। तो इसमें क्या करना है आपको, वाटर एडिशन करवाना है, मरकरी आयन की प्रेजेंस में रिएक्शन है तो वाटर का एडिशन होगा, बॉन्ड ट्रांसफर कर दीजिए, माइनस आएगा, ये क्या बनेगा, प्लस बनेगा। तो इस पे तो किसका अटैक हो जाएगा, एच का, और यहाँ किसका अटैक हो जाएगा, ओ एच का, ठीक है। क्या बनेगा बेटा, क्यों आप कहोगे सर बॉन्ड आगे की ओर ट्रांसफर क्यों हुआ, क्योंकि यहाँ जो कार्बोटाइन बनेगा ये वाला P H C double bond C, इस पे किसका अटैक हो गया, एच का, और सी एस थ्री, ये क्या बना आपका, कार्बोकैटायन बना। ये कार्बोकैटायन क्या करेगा, रेजोनेंस में भाग ले लेगा, किसके साथ, फेनिल ग्रुप के साथ। जैसे रेजोनेंस में भाग लेगा स्टेबलाइज हो जाएगा बना हुआ कार्बोकैटायन इसके कंपेयर में, और ये कार्बोकैटायन क्या होगा, ज्यादा स्टेबल होगा, ध्यान रखना। अब इस पे किसका अटैक होगा, OH का, OH नेगेटिव का अटैक होगा तो P H C O H double bond C H bond C S three, right. और अब इसमें रीअरेंजमेंट करवा दो, तो OH को इधर ले जाओ, डबल बॉन्ड को इधर ले आओ, क्या बनेगा, P H C double bond O C S two C S three, ये कंपाउंड बनेगा। ये प्रोडक्ट देख लीजिए, ये प्रोडक्ट कौन सा बेटा, क्या आ रहा है, P H C O, P H C O, फिर क्या है C S two C S three, यही प्रोडक्ट आ रहा है। पी एच सी एस टू आगे वाले कार्बन पे नहीं, इसमें क्या पी एच सी ओ एच नहीं, और इसमें क्या आपका पी एच, इसका तो रीअरेंजमेंट हो जाता है ना, ये तो यहाँ बना रखा है इसने, ये इसको रीअरेंज करना पड़ेगा। लास्ट प्रोडक्ट मेजर पूछा आपसे है ना, तो ये नहीं बनेगा और यह भी नहीं बनेगा। तो आंसर क्या होगा बेटा आपका, फर्स्ट आंसर आपका क्या होगा, राइट होगा, ठीक है। नेक्स्ट चले, आपको दे रखा है बेयर रिएजेंट दिया है, और बेयर रिएजेंट का लेबोरेटरी में यूज पूछा है कि बेयर अभिकर्मक का लेबोरेटरी में क्या यूज होता है, प्रयोगशाला में किसके लिए, ठीक है। तो एक चीज ध्यान रखना, बेयर रिएजेंट, बेयर रिएजेंट होता क्या है वो भी आपको पता होना चाहिए। वन परसेंट बेसिक KMnO4 को अपन बोलते हैं, बेसिक KMnO4 solution को अपन क्या बोलते हैं, बेयर रिएजेंट बोलते हैं, ठीक है, बेयर रिएजेंट बोलते हैं, राइट। अब बेसिक KMnO4 क्या है, किस लिए काम आता है, आपको पता है, ध्यान है कि एल्कीन की अगर रिएक्शन करवाते हैं, ठीक है, तो बेसिक KMnO4 के साथ करवाओगे तो ये ग्लाइकोल बनाता है। क्या बनाता है बेटा? ग्लाइकोल। तो अपन इसको अनसेचुरेशन के सी डबल बॉन्ड सी का, अगर ये सी डबल बॉन्ड सी नहीं होता, कौन सा नहीं होता? सी डबल बॉन्ड सी नहीं होता तो शायद ये नहीं बनता। तो डिटेक्शन कर रहा है किसका? सी बॉन्ड सी द्विबंध का पता लगाना। जी सर डिटेक्शन कर रहा है, हाँ या ना? सी बॉन्ड सी बता रहा है या नहीं बता रहा? बता रहा है। अगर सी डबल बॉन्ड सी नहीं होता तो आपका ग्लाइकोल नहीं बनता, किसके साथ? बेसिक KMnO4 के साथ। तो सी डबल बॉन्ड सी द्विबंध का पता लगाना, ठीक है। निर्जलीकरण डिहाइड्रेशन करवाता है? नहीं सर, डिहाइड्रेशन तो concentrated H2SO4, P2O5, Al2O3 वगैरह करवाते हैं। रिडक्शन करवाता है? नहीं सर, हाइड्रोजन नहीं है, तो ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, रिडक्शन एजेंट नहीं है। डिटेक्शन ऑफ ग्लूकोज, ग्लूकोज का नहीं करता बेटा, ध्यान रखना यहाँ पे, डिटेक्शन ऑफ ग्लूकोज बोला मैंने। अब ग्लूकोज में कहते हो सर CH होता है, फर्दर ऑक्सीडेशन हो जाएगा, नहीं, ग्लूकोज का नहीं करता है पर्सनली, ये ग्लूकोज को आइडेंटिफाई नहीं करता, ग्लूकोज का जो खुद का टेस्ट है वो नहीं बताता, ठीक है, उसके लिए अदर टेस्ट अपन काम में लेते हैं। तो इसमें आंसर जो होगा वो आपका फर्स्ट होगा detection of C bond C double bond, ठीक है बेटा। नेक्स्ट चले, नेक्स्ट चले, लास्ट क्वेश्चन आपका दे रखा है, in a reaction involving ring substitution of C six H five Y, यानी C six H five Y के वलय प्रतिस्थापन की अभिक्रिया में प्रमुख उत्पाद एम समावेश मेटा दे रखा है, समूह वाई पूछा आपसे, ठीक है। इसने कहा है कि आपको मेटा आइसोमर दे रखा है, क्या दे रखा है? मेटा आइसोमर, ओके। ये बेंजीन दी है और बेंजीन के ऊपर आपको ये वाई दे रखा है और वाई का इफेक्ट बता रहा है कि इससे जो अपन रिएक्शन करते हैं वो मेटा आइसोमर बनाता है, ठीक है। फिर कहता है कि वाई को आइडेंटिफाई करना है, तो आपको वाई बताना है कि वाई कौन सा होगा। तो OH, OH आपको ध्यान है ऑर्थोपेरा डायरेक्टिंग है, ये आपका ऑर्थोपेरा डायरेक्टिंग है। CH3 plus H effect रहता है, ऑर्थोपेरा डायरेक्टिंग है। Cl आपका ऑर्थोपेरा डायरेक्टिंग है और COH जो आपका वो मेटा डायरेक्टिंग है, ध्यान रखना कौन सा है, मेटा डायरेक्टिंग। और आपसे यही पूछा है कि इनमें मेटा डायरेक्टिंग कौन सा है, तो आपका आंसर क्या होगा? ये जो होते हैं ना NO2, COOH, CHO, COOR, ये सब मेटा डायरेक्टिंग जिनमें पाई बॉन्ड होता है। अब एक चीज ध्यान रखना, ऑर्थोपेरा तो कौन से होते हैं सर? ऑर्थोपेरा वो होते हैं जिनके ऊपर लोन पेयर है, जैसे OH है, Cl है, Br है, ठीक है, NH2 है, ये सारे क्या है? ऑर्थोपेरा डायरेक्टिंग है। ये बेंजीन को इलेक्ट्रॉन देते हैं, बेंजीन क्या हो जाती है? एक्टिवेट हो जाती है। बट इनमें पाई बॉन्ड होता है तो ये बेंजीन के इलेक्ट्रॉन लेते हैं और बेंजीन के इलेक्ट्रॉन लेते हैं तो बेंजीन क्या हो जाती है बेटा? डीएक्टिवेट हो जाती है। तो डीएक्टिवेटिंग ग्रुप पूछा आपसे मेटा आइसोमर, क्योंकि ये ऑर्थोपेरा डायरेक्टिंग है तो ये आपका डीएक्टिवेटिंग वाला कौन सा था? मेटा आइसोमर बनाता है, मेटा डायरेक्टिंग होता है। तो आंसर आपका क्या होगा? सेकंड आंसर आपका सही होगा, ठीक है। ओके बेटा, thank you. आपका जो पेपर है वो टोटल सोल्व हो चुका है।